StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ में आज मैं आपको एक ऐसा टॉपिक पढ़ाऊंगा जो exam की दृष्टि से ही नहीं, आपकी पर्सनल नॉलेज के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो है bharat ki nadiyan। ये वीडियो लगभग साढ़े तीन घंटे में कवर किया जाएगा। इसके तीन भाग होंगे। भाग एक जिसमें मैं आपको नॉर्थ इंडिया की नदियाँ पढ़ाऊंगा, उत्तर भारत की नदियाँ, गंगा, यमुना, इंडस नदी, ये सब। भाग दो में मैं मध्य भारत की नदियाँ जैसे नर्मदा, तापी और नॉर्थ ईस्ट जैसे ब्रह्मपुत्रा, ये सब पढ़ाऊंगा। काफ़ी डिटेल में हम पढ़ेंगे। और भाग तीन में हम दक्षिण भारत की नदियाँ पढ़ेंगे, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, शरावती, पेरियार नदी, ये सब हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो इसमें exam ओरिएंटेड पढ़ाई होगी, वीडियो बहुत लंबा होगा, लेकिन एक मूवी की तरह, जैसे आप एक कोई मूवी देखते हैं उसकी तरह आप इसे देख पाएंगे, एंजॉय कर पाएंगे, क्योंकि इसको पूरा का पूरा जो वीडियो है एक कंसेप्चुअली डिज़ाइन किया गया है, कंसेप्चुअली तैयार किया गया है। ये वीडियो खास तौर पर UPSC और स्टेट PCS exam के लिए तैयार किया गया है, और जो पुराने पेपर्स हैं उनको दिमाग में रख के भी इसमें फैक्ट्स और कंसेप्ट्स ऐड किए गए हैं, सो that आपको एक होलिस्टिक कवरेज मिले rivers of india का। सो सिट बैक, एंजॉय। इस वीडियो को आपको पूरा एंजॉय करना है, और इस वीडियो के दौरान कुछ क्वेश्चंस भी मैं आपसे पूछूंगा जिनका जवाब फिर आपको नीचे कमेंट्स में लिख के बताना है। सो स्टार्ट करते हैं हम video rivers of india for UPSC and state PCS। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, StudyIQ UPSC की Live Classes के लिए सबसे विश्वसनीय प्लेटफॉर्म इंडिया का बन गया है। हमारे तेरह मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं इंडिया में, 1.3 करोड़ लोगों ने अपना विश्वास StudyIQ के साथ जोड़ा है। सो, हमारा UPSC का जो लाइव कोर्स है उसमें हम बहुत कुछ प्रोवाइड करते हैं, जैसे वन टू वन मेंटरशिप। इसमें आपको एक डेडिकेटेड मेंटर दिया जाता है जो हमेशा आपके साथ 24/7 आप उन्हें मैसेज कर सकते हैं, कोई भी डाउट है वो पूछ सकते हैं, जो आपका टाइम टेबल भी बनवाएगा और आपकी पढ़ाई सुनिश्चित करेगा। साथ ही साथ आंसर राइटिंग भी इसमें मिलती है, Prelims की Test Series और Current Affairs प्रोग्राम, ये सब इंक्लूडेड हैं। इतना ही नहीं, कंप्लीट जीएस Prelims और मेंस के लिए इसमें पढ़ाई जाती है। सारे सब्जेक्ट्स एक्सपर्ट्स के द्वारा पढ़ाए जाते हैं जिन्हें मिनिमम सिक्स इयर्स का एक्सपीरियंस है। सो, अगर आप हमारा UPSC लाइव कोर्स उसमें Enrol करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं, नीचे कमेंट्स में लिंक उसका दिया हुआ है, और आप अगर कोड यूज़ करेंगे जी जी लाइव तो आपको एक अच्छा खासा डिस्काउंट भी उस पर मिल सकता है और बहुत सारा एक्स्ट्रा मटेरियल भी आपको मिलेगा, जैसे पीडीएफ मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे। हमारे जो नोट्स होते हैं वो हैंड रिटन भी मिलते हैं और डिजिटल नोट्स भी मिलते हैं। इतना ही नहीं, हर चैप्टर के बाद एक क्रक्स भी मिलता है। तो ये सारी बहुत यूनिक चीज़ें हम प्रोवाइड करते हैं हमारे UPSC लाइव कोर्स में। मैं आपको कोड एक बार फिर से बता देता हूँ। ये कोड आपको यूज़ करना है जी जी लाइव, जी जी मतलब मेरा नाम है Dr Gaurav Garg और लाइव, तो बीच में कोई गैप नहीं है, पूरा कैपिटल में आपको यूज़ करना है। जब आप चेकआउट करेंगे कोर्स में, वहाँ पर आपको ये कोड यूज़ करना है, तो आपको डिस्काउंट भी मिलेगा और बहुत सारे दूसरे बेनिफिट्स भी मिलेंगे।
सो, अब मैं वीडियो स्टार्ट करता हूं rivers of india.
इंडस नदी। देखो, एक तो पहले ये समझो आप कि उत्तर भारत की नदियां जो हैं और दक्षिण भारत की नदियां हैं उनमें डिफरेंस क्या है। अगर मैं आपको यहाँ पे मैप में दिखाऊं, जैसे मान लेते हैं कि हम गंगा नदी की बात करते हैं या फिर हम यमुना नदी की बात करते हैं, तो नॉर्थ इंडिया की नदियों में और साउथ इंडिया की नदियों में क्या फ़र्क है। साउथ इंडिया मतलब महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, ठीक है, रफली। तो एक फ़र्क ये है कि नॉर्थ इंडिया की जो नदियां हैं ये पूरे साल बहती हैं, यानी कि आप ये बोल सकते हैं कि ये पेरेनियल रिवर हैं। और पूरे साल बहने का कारण क्या है? क्योंकि ये नदियां जो है ये हिमालय से निकलती हैं, नॉर्थ इंडिया की नदियां, चाहे वो गंगा हो चाहे वो यमुना हो, ठीक है, तो ये सब हिमालय से निकलती हैं। तो हिमालय की जब बर्फ़ पिघलती है, जब बर्फ़ पिघलती है तो ये नदियां बनती हैं और बर्फ़ पूरे साल पिघलती है, बर्फ़ पूरे साल पिघलती है। हाँ, पानी कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन, लेकिन पानी पूरे साल रहता है। ये सबसे बड़ी बात है। सबसे बड़ा डिफरेंस जो है नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया की नदियों में वो है ये। दक्षिण भारत की अगर बात करें, दक्षिण भारत में, पूरे दक्षिण भारत में सिर्फ एक नदी है जिसमें पानी पूरे साल रहता है। वो कौन सी है? वो है कावेरी। वो है कावेरी। सिर्फ कावेरी पूरे दक्षिण भारत में एक नदी है जिसमें पानी पूरे साल बहता है। उसके अलावा बाकी नदियों में या तो वो सूख जाती हैं, ठीक है, पूरे साल पानी नहीं रहता। इसका रीज़न क्या है? साउथ की नदियों में, साउथ की नदियों में पानी पूरे साल क्यों नहीं रहता? तो इसका रीज़न ये है कि साउथ की नदियां जो हैं वो डिपेंड करती हैं मॉनसून्स के ऊपर, मॉनसून्स के ऊपर डिपेंड करती हैं कई बार, ठीक है। और यहाँ पे बर्फ़ तो होती नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं साउथ के जो पहाड़ हैं उन पे बर्फ़ नहीं होती, उनकी ऊंचाई बहुत कम है, लेकिन हिमालय जो है उन पे तो हमेशा बर्फ़ रहती है। तो साउथ की बहुत सारी नदियाँ मॉनसून्स पे या जो दूसरे प्रेसिपिटेशन के सोर्सेज हैं उन पे निर्भर करती हैं। क्लियर? तो ये हो गया पहला डिफरेंस। दूसरा डिफरेंस ये है कि जो नॉर्थ इंडिया की नदियां हैं, खास तौर पे मैं गंगा, यमुना, इंडस, सतलुज, इन सब की बात कर रहा हूं, ये नॉर्थ इंडिया की जो या हिमालयन नदियां हैं जिन्हें बोलते हैं, ये हिमालय के बनने से पहले भी थी, ठीक है ना। यानी कि कहने का मतलब ये है, देखिए अब आ, अगर आपने मेरा माउंटेन्स वाला टॉपिक पढ़ा है तो आप जानते हैं हिमालय हैं, राइट, हिमालय, तो हिमालय और ऊपर ट्रांस हिमालयाज हैं, तो हिमालय बने उससे पहले से ये नदियां थी, क्लियर, उससे भी पहले से बन थी। उनका उस वक्त स्रोत अलग था, जब दुनिया ने, जब इंडो प्लेट थी और यूरेशियन प्लेट मिली तब हिमालयाज बने हैं, राइट। इंडिया की जो प्लेट थी पहले और जो यूरेशियन प्लेट थी और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट थी, जब वो प्लेट मिली तब हिमालयाज बने। उनसे पहले से नदियां बह रही हैं, बाद में बस इनका स्रोत बदल गया, लेकिन नदियां पहले से थी। तो ये जो नदियां हैं इनके ऊपर फिर हिमालयाज बने।
इसलिए आप देखेंगे ये नदियां पहाड़ों में से अपना रास्ता बना के बहती हैं, यानी कि गॉर्ज होते हैं। गॉर्ज मतलब होता है पहाड़ों के अंदर बहुत बड़े-बड़े छेद होते हैं, सुरंगें होती हैं प्राकृतिक, जिनमें से नदियां बहती हैं। तो चाहे वो इंडस नदी हो, चाहे वो सतलुज नदी हो, ये गॉर्ज बनाती हैं, इनके बहुत बड़े-बड़े गॉर्ज होते हैं, ठीक है, चाहे वो यमुना नदी हो, राइट। लेकिन साउथ की जो नदियां हैं ये सिर्फ ढलान के हिसाब से बहती हैं, जहां पे ढलान है उस तरफ ये बहती हैं। तो अगर मैं साउथ की नदियां देखूं, हालांकि हम इनको डिटेल में पढ़ेंगे साउथ इंडिया वाले उसमें, तो साउथ की नदियां जो हैं महानदी, गोदा गोदावरी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, ये बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, ठीक है, क्योंकि जो हमारा पेनिनसुलर टिल्ट है, टिल्ट मतलब ये हमारा पेनिनसुला है, जमीन का वो हिस्सा जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है, जमीन का वो हिस्सा जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है, हम उसे बोलते हैं पेनिनसुला, हम उसे बोलते हैं पेनिनसुला। तो पेनिनसुला हमारा जो टिल्ट है वो बंगाल की खाड़ी की तरफ है। अब अगर आप एक, एक बर्तन है उसे थोड़ा सा झुका दें तो जिस तरफ झुकाएंगे उस तरफ नदियां, उस तरफ पानी गिरेगा। आपने एक बर्तन में, मान लीजिए ये बर्तन है कोई, आपने इसमें पानी भर दिया पूरा। अब इस बर्तन को आप इस तरफ झुकाएंगे तो इस तरफ पानी गिरेगा, इस तरफ झुकाएंगे तो इस तरफ पानी गिरेगा। तो हमारा पेनिनसुलर इंडिया इस तरफ टिल्टेड है थोड़ा सा, ठीक है। इसीलिए आप देखेंगे सारी नदियां जो हैं उनका उद्गम, यानी वो जहां से ओरिजिनेट करती हैं, ज्यादातर वो ओरिजिनेट करती हैं इस एरिया से, यानी कि वेस्टर्न घाट्स वाले एरिया से। लेकिन वो यहां नहीं गिरती, वो गिरती हैं इतनी दूर जाके पूरा ऐसे यहां पे बंगाल की खाड़ी में, क्योंकि हमारा पेनिनसुलर टिल्ट बंगाल की खाड़ी की तरफ है। क्लियर? अब लेकिन आप कहेंगे कि फिर नर्मदा और तापी जो नदियां हैं वो इस तरफ क्यों गिरती हैं, यानी कि अरब सागर में क्यों गिरती हैं जब टिल्ट इस तरफ है? उसके अलग कारण है, वो एक एबरेशन है, वो रिफ्ट वैलीज में बहती हैं इसलिए इस तरफ गिरती हैं। घाट रिफ्ट वैली होती हैं, रिफ्ट वैली जैसे पहाड़ की घाटी होती हैं वो उनमें फ्लो करती हैं, इस वजह से वो फैल नहीं पाती। तो जिस तरफ रिफ्ट वैली की डायरेक्शन है वो उस तरफ बहती हैं और उसको हम आगे जाके डिटेल में कवर करेंगे। तो इस तरह से हम छोटे-छोटे जो कंसेप्ट्स हैं उनको हम कवर करेंगे कि ईस्ट फ्लोइंग रिवर कौन सी है, वेस्ट फ्लोइंग कौन सी है, नदी का लेफ्ट बैंक क्या होता है, नदी का राइट बैंक क्या होता है, राइट। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नॉर्थ इंडिया के रिवर्स की, और उसमें पहली है सिंधु नदी। देखो मैप से चीज़ें आसान हो जाएंगी। अब हिमालयाज आपको पता है कहाँ पे हैं, राइट। ये हिमाचल है, ये उत्तराखंड है, तो ये मैं हिमालयाज बना देता हूँ रफली।
हिमालयाज भी तीन तरह के होते हैं, ग्रेट हिमालयाज, मिडल हिमालयाज और आउटर हिमालयाज। मिडल वालों को हम लेसर हिमालयाज भी बोलते हैं और बाहर वालों को हम शिवालिक बोलते हैं। तो यहाँ हम उनमें नहीं जाएंगे क्योंकि वो हम माउंटेन्स ऑफ इंडिया में डिटेल में कवर कर चुके हैं। अब ये हिमालयाज हो गए रफली, और हिमालयाज के ऊपर जो पहाड़ बच गए उन्हें क्या बोलते हैं? ट्रांस हिमालयाज। ट्रांस हिमालयाज तीन तरह के होते हैं, ठीक है। तो उनमें एक बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जिन्हें बोलते हैं कैलाश। तो ये जो मैं अभी बना रहा हूं, मैं कलर चेंज कर देता हूं, ग्रीन कर देता हूं। चलिए, ये ग्रीन कलर के जो पहाड़ हैं ये हैं कैलाश, कैलाश के पहाड़ जो भगवान शिव का घर माने जाते हैं। और कैलाश के पहाड़ों में ही एक मानसरोवर है जिसे हम बोलते हैं कैलाश मानसरोवर, जो एक तालाब है। और यहीं तालाब के पास से तीन नदियां निकलती हैं। यहीं तालाब के पास से तीन नदियां निकलती हैं। एक है सिंधु नदी जो आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, यह सिंधु नदी है। दूसरी है सतलुज और तीसरी जो है वो है ब्रह्मपुत्रा। तो ब्रह्मपुत्रा, इसको हम एक बार कैलाश मानसरोवर मान लेते हैं। तो ये निकल गई सिंधु नदी जो ऊपर की तरफ जा रही है, यानी कि नॉर्थ की तरफ जा रही है और वेस्ट की तरफ जा रही है, ठीक है। नॉर्थ ऊपर होता है और वेस्ट हमारे लेफ्ट में होता है, ठीक है। तो ये नॉर्थ की तरफ जा रही है और वेस्ट की तरफ जा रही है। फिर ये भारत को क्रॉस कर रही है, यहाँ पे ये पूरा भारत को क्रॉस कर रही है और फिर ये आ, मतलब पूरा कश्मीर को क्रॉस कर रही है, ऊपर नॉर्थ कश्मीर। और अब अब क्योंकि लद्दाख हो गया तो हम बोलेंगे लद्दाख। तो लद्दाख पूरा क्रॉस करके फिर ये कश्मीर होते हुए पाकिस्तान चली जाती है और पूरा पाकिस्तान ट्रैवल करके ये गिर जाती है अरब सागर में। क्लियर? पूरी की पूरी जो है ये अरब सागर में गिर जाती है। तो हम एक एक करके देखते हैं, पहले सिंधु नदी पे बात करते हैं। तो सिंधु नदी पे मैंने ये एक कैलाश के पहाड़ बना दिए हैं, ये कैलाश मानसरोवर है। तो कैलाश मानसरोवर के पास से ये निकली सिंधु नदी। अब इसको ध्यान से देखिए सिंधु नदी को, ये तिब्बत है, राइट। ये जो एरिया है ये तिब्बत है। आजकल ये चाइना का पार्ट है तो हम बोलेंगे चाइना है, बट आप तिब्बत बोल सकते हैं। अब ये सिंधु नदी ऊपर की तरफ गई यानी कि नॉर्थ की तरफ जा रही है और ये वेस्ट की तरफ जा रही है, फिर ये भारत में एंटर करती है और फिर ये पूरा लद्दाख को क्रॉस करते हुए, कश्मीर को क्रॉस करते हुए पाकिस्तान चली जाती है। और आप देख सकते हैं ये नदी कितनी बड़ी है। अब ये नदी किसकी है? क्योंकि निकली तो ये तिब्बत से यानी चाइना से, फिर ये गई इंडिया में, फिर ये गई पाकिस्तान में। क्या हम ये बोल सकते हैं कि सिंधु नदी भारत की है? नहीं। देखिए जनरल कन्वेंशन ये है कि नदी का ज़्यादातर पार्ट जिस कंट्री में होता है हम कहते हैं उस देश की नदी है। यानी हम अगर आज की बात करें तो क्योंकि सिंधु नदी का मैक्सिमम पार्ट पाकिस्तान में है, आप देख सकते हैं इसका जो बेसिन एरिया है जहां ये ड्रेन करती है वो ज़्यादातर पाकिस्तान में है, तो हम कहेंगे ये पाकिस्तान की नदी है। ये नदी काफ़ी लंबी है, गंगा से भी लंबी है सिंधु नदी। तो अगर मैं पूछूं भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो आप क्या बोलेंगे? गंगा, सिंधु नहीं। गंगा से लंबी तो ब्रह्मपुत्रा भी है, लेकिन ब्रह्मपुत्रा भी भारत की नदी नहीं है क्योंकि ब्रह्मपुत्रा का ज़्यादातर पार्ट तिब्बत में है। अब ये कैलाश मानसरोवर ये रहा, कैलाश मानसरोवर से एक तो सिंधु नदी निकल गई, ठीक है, एक निकल गई यहां से सतलुज नदी जो फिर भारत आएगी, और एक ये पीछे की तरफ बहेगी चीन, चीन के अंदर ही यानी तिब्बत के अंदर ही, और फिर ये घूम के भारत आएगी, ये है ब्रह्मपुत्र। तो कैलाश मानसरोवर के पास से, हालांकि जगह अलग अलग है, लेकिन कैलाश मानसरोवर के पास से तीन नदियां निकलती हैं। एक जो ऊपर और पश्चिम की तरफ जाती है जो है सिंधु नदी, एक जो भारत आती है शिपकिला पास से निकल के सतलुज नदी, और एक है जो पीछे की तरफ यानी तिब्बत में ही फ्लो करती है भारत के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के पैरेलल, और फिर ये घुसती है अरुणाचल में, ये है ब्रह्मपुत्रा नदी। क्लियर? तो इंडस नदी आपको यहां तक क्लियर है कि इंडस नदी का जो रूट है वो क्या है। एक बार रूट क्लियर हो गया तो चीजें काफी आसान हो जाएंगी। और सिंधु नदी के किनारे आप जानते हैं सिंधु घाटी सभ्यता पनपी, क्योंकि पहले के लोग क्या थे, नदियों के पास ही बस जाते थे। तो सिंधु नदी के किनारे बहुत सारे हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, बहुत सारे ऐसे टाउन्स हैं जो सिंधु घाटी सभ्यता का हिस्सा रहे। नेक्स्ट, अब देखो सिंधु नदी जो है इसमें वैसे तो बहुत सारी नदियां मिलती हैं, क्योंकि सिंधु नदी इतनी लंबी है तो ऑब्वियसली छोटी बड़ी हर तरह की नदियां मिलती हैं। तो कुछ छोटी नदियां भी इंपॉर्टेंट हैं, कुछ बड़ी नदियां भी इंपॉर्टेंट हैं। अगर बड़ी नदियों की बात करें जो पांच सबसे इंपॉर्टेंट हैं वो यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं। अगर हम ऊपर से नीचे की तरफ देखें तो झेलम है, चेनाब है, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलुज। झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलुज। और ये सारी की सारी जो पांच नदियां हैं ये अल्टीमेटली जाके सिंधु में मिल जाती हैं, अल्टीमेटली जाके सिंधु नदी में मिल जाती हैं। और इनमें एक इंडस वाटर ट्रीटी हमने साइन करी थी पाकिस्तान के साथ, इंडस वाटर ट्रीटी। अब अगर आप इसको ध्यान से देखें तो ये सबसे ऊपर वाली जो नदी है ये है इंडस, क्लियर, ये है इंडस। फिर है झेलम, झेलम के नीचे है चेनाब। ऊपर वाली तीन नदियां जो हैं इनका जो पानी है वो इस्तेमाल करेगा पाकिस्तान। जो संधि हुई थी वो ये थी कि ये ऊपर वाली यानी कि ये हो गई सबसे ऊपर इंडस, फिर ये हो गई झेलम और ये हो गई चेनाब। तो इंडस, झेलम और चेनाब इनका पानी इस्तेमाल करेगा पाकिस्तान, और जो नीचे वाली तीन है यानी कि रावी, ब्यास और सतलुज, इनका पानी इस्तेमाल करेगा इंडिया। इसको बोलते हैं इंडस वाटर ट्रीटी। 1960 में साइन हुई थी। नदियों को लेकर लड़ाई थी तो वर्ल्ड बैंक बीच में आ गया, विश्व बैंक, उसने ये मध्यस्थता कराई, मॉडरेशन कराया, और फिर जवाहरलाल नेहरू और अयूब खान ने ये साइन करी थी। ऊपर वाली तीन नदियों का पानी पाकिस्तान का, नीचे वाली तीन नदियों का पानी भारत का।
यहाँ पे थोड़ा मैं जूम करके दिखा रहा हूँ इसे कि ये नदियाँ किस तरह से फ्लो करती हैं। इसमें बिल्कुल क्लियर है, आ, इंडस हो गई, राइट। फिर ये जो है ये, ये झेलम है। तो इनको एक एक करके हम पढ़ेंगे डिटेल में। फिर चेनाब है, रावी है, ब्यास है और फिर ये सतलुज है। तो सिंधु नदी के बारे में शुरू करते हैं। सिंधु नदी जो है इसके अराउंड इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी सिंधु घाटी सभ्यता पनपी, नंबर वन। कई बार यह भी बोला जाता है कि भारत को जो नाम मिला है इंडिया, वो इंडस नदी से मिला है। इंडिया को, भारत को जो नाम मिला है इंडिया, वो इंडस नदी से मिला है। ये नदी नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में बहती है, जैसा मैंने आपको मैप पे दिखाया था, राइट। ये नदी उत्तर और पश्चिम की तरफ बहती है। और फिर इसका सोर्स क्या है? ये कैलाश के जो कैलाश के पहाड़ हैं तिब्बत में, लेक मानसरोवर के नियर ग्लेशियर यानी कि जो हिमनद है, हिमनद ग्लेशियर क्या होते हैं? जमी हुई बर्फ को, जो पहाड़ों की जमी हुई बर्फ है जो बाद में पिघल जाती है और नदी बनाती है, उसे हम ग्लेशियर बोलते हैं, हिमनद बोलते हैं। तो इसका अगर एक वर्ड में पूछा जाए इंडस नदी का सोर्स क्या है, स्रोत क्या है, तो कैलाश के पहाड़ लेक मानसरोवर के पास। ये नदी लगभग उनतीस सौ किलोमीटर है, तो गंगा से ज़्यादा लंबी है। गंगा की लंबाई पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर, अ, मानी जाती है जनरली, ज़्यादातर बुक्स पच्चीस सौ पच्चीस कहती हैं। ज़्यादातर, आधे से ज़्यादा इस नदी का जो ड्रेनेज एरिया है वो पाकिस्तान में है, राइट। और जम्मू कश्मीर में जब ये घुसती है तो लद्दाख और ज़ंस्कार रेंजेस के बीच में फ्लो करती है। लद्दाख रेंज और ज़ंस्कार रेंज के बीच में फ्लो करती है। अच्छा, ये तो मैंने आपको बताया था कि इंडस नदी में पांच नदियां तो बहुत बड़ी मिलती हैं, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलुज, लेकिन कुछ छोटी नदियां भी मिलती हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। जैसे जब ये, आ, जब ये जम्मू कश्मीर में होती है, यानी लद्दाख में होती है, लद्दाख और जम्मू और कश्मीर में, तो इसमें एक नदी मिलती है श्योक, श्योक नदी, क्लियर। तो गिलगिट नदी, गरतंग, द्रास नदी, शिगार, हुंजा, ये सारी की सारी जो हैं ये हिमालयन ट्रिब्यूटरीज हैं इंडस की। हिमालयन ट्रिब्यूटरी मतलब हिमालय के पहाड़ों के अंदर, ठीक है, हिमालय या ट्रांस हिमालयाज के अंदर जो मिलती हैं ये वो नदियां हैं। और पांच बड़ी हैं, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलुज। तो कौन-कौन सी नदियां हैं जो इंडस में आपको याद रखनी है जो मिलती हैं? सबसे पहली है श्योक नदी, इनमें सबसे इंपॉर्टेंट बता देता हूं, गिलगिट नदी, श्योक नदी, गिलगिट नदी, श्योक नदी, शिगार, शिगार और द्रास नदी। द्रास नदी जो कारगिल में फ्लो करती है।
तो यहाँ तक आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा इंडस नदी के बारे में कंप्लीट। एक बार फटाफट रिपीट कर देते हैं। इंडस नदी जो है वो कैलाश मानसरोवर से निकली, ठीक है, उसके बाद उत्तर और पश्चिम की तरफ मुड़ी, फिर ये भारत में गई। भारत में इसमें आप देख, देख भी सकते हैं यहाँ पे ये नदी मिली श्योक नदी, ये श्योक नदी मिली है। फिर इसके अंदर यहाँ पे फिर ये फ्लो करती गई, करती गई, करती गई और इस तरह से ये इंडस नदी पूरा फ्लो करती है। अब इसमें यहाँ पे कुछ नदियाँ दिख भी रही हैं, जैसे ये ज़ंस्कार है और ऊपर लद्दाख है, तो ज़ंस्कार और लद्दाख के बीच में फ्लो कर रही है, राइट। ज़ंस्कार और लद्दाख जो है उसके बीच में ये फ्लो कर रही है। और ये श्योक नदी जो है, श्योक के अंदर एक ये छोटी सी नदी आके मिल रही है। ये कौन सी नदी है? ये है नुब्रा, नुब्रा नदी। आपने सियाचिन ग्लेशियर सुना होगा, तो सियाचिन ग्लेशियर जब पिघलता है, ग्लेशियर मतलब हिमनद, हिमनद है तो पिघलेगा और पिघलेगा तो नदी बनेगी। तो सियाचिन ग्लेशियर जब पिघलता है तो कौन सी नदी बनती है? नुब्रा नदी। और ये नुब्रा नदी सियाचिन ग्लेशियर के पिघलने से बनती है। ये अपने आप में एक अच्छा क्वेश्चन है। और फिर नुब्रा नदी मिल जाती है श्योक में, ये श्योक है, ये नदी श्योक है, और श्योक मिल जाती है फिर इंडस में, क्लियर। और साथ में शिगार, ये ऊपर से एक छोटी सी नदी आ रही है गिलगिट, ये भी इंडस में मिल रही है यहाँ पे, तो ये गिलगिट नदी भी मिल रही है इसमें, और शिगार, द्रास, श्योक, ये सारी नदियां इसमें मिल रही हैं। और अब हम बढ़ते हैं आगे, यानी अब हम सबसे पहले शुरू करते हैं झेलम के साथ। अब झेलम को ध्यान से देखिए। झेलम श्रीनगर के पास, ये कश्मीर वैली है, कश्मीर वैली बोलते हैं इसे। तो कश्मीर वैली में एक जगह है Verinag, V E R I N A G, Verinag. Verinag से ये नदी निकलेगी झेलम। मैं इसका रूट आपको दिखा देता हूं यहां पे, एकदम क्लियर हो जाएगा। ये है झेलम नदी। अगर मैं पूछूं ये श्रीनगर है, ये जो है ये श्रीनगर है, तो श्रीनगर कौन सी नदी के किनारे है? अब आप समझ गए, श्रीनगर झेलम नदी के किनारे है। तो झेलम नदी श्रीनगर के पास जो कश्मीर वैली है वहां पे वेरीनाग से निकलती है। फिर ये पश्चिम की तरफ मुड़ती है, ये पश्चिम है, ठीक है, ये जो है ये पश्चिम है, तो ये पश्चिम की तरफ मुड़ती है और पश्चिम की तरफ मुड़कर ये यहां पहुंचती है लगभग इस जगह। यहां से फिर ये एकदम शार्पली नीचे आती है, यानी साउथ टर्न ले लेती है, साउथ और वेस्ट, और फिर ये वेस्ट फ्लो करते करते ये जाके यहां पे चेनाब से मिल जाती है। ये चेनाब है, ठीक है, चेनाब से मिल जाती है। क्लियर हो गया एकदम। तो झेलम नदी के बारे में देखते हैं। झेलम नदी जो है इसको संस्कृत में वितस्ता बोला जाता है, संस्कृत में वितस्ता बोला जाता है। और झेलम नदी के अंदर एक नदी आकर मिलती है जो है नीलम नदी। नीलम नदी जिसको किशन गंगा नदी भी बोलते हैं। आपने किशन गंगा प्रोजेक्ट सुना होगा जो यहाँ पे बन रहा है, रनिंग वाटर प्रोजेक्ट है किशन गंगा प्रोजेक्ट, तो वो नीलम नदी पे बन रहा है या किशन गंगा नदी पे बन रहा है। और नीलम नदी जाके मिल जाती है झेलम में, झेलम जाके मिल जाती है चेनाब में, और झेलम और चेनाब रावी के साथ भी, फिर रावी भी चेनाब में मिल जाती है, और ये फिर तीनों मिल जाती है इंडस में। क्लियर? तो झेलम डायरेक्टली इंडस में नहीं मिलती, झेलम, झेलम जो है वो चेनाब में मिलती है। अच्छा, झेलम और चेनाब का मिलन कहां पे हो रहा है? यहां पे डायग्राम में देखिए, डायग्राम में ये झेलम आ गई और ये चेनाब आ गई। ये जगह कौन सी है जहां मिलन हो रहा है? इसको बोलते हैं ट्रिमू। ट्रिमू, ये अपने आप में एक क्वेश्चन है कि झेलम और चेनाब का मिलन कहां पे होता है? ट्रिमू में होता है। और झेलम की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? नीलम नदी या किशन गंगा नदी, वेरीनाग से निकली। अच्छा, झेलम का ही पानी वुलर लेक में जाता है। वुलर लेक, वुलर लेक भारत का मीठे पानी का सबसे बड़ा लेक है, याद रखिए। वुलर लेक मीठे पानी का सबसे बड़ा लेक है भारत में। तो वुलर लेक के पास से फिर ये नीचे की तरफ गई, यानी कि साउथवर्ड गई, और फिर ये बारामूला और पीर पंजाल के पहाड़ों को क्रॉस करते करते ये पहुंच गई पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर की कैपिटल है मुजफ्फराबाद। मुजफ्फराबाद के बाद से ये साउथ की तरफ आ गई। मैं यहां पे आपको दिखा देता हूं, यहां पे देखिए आप, इनफैक्ट मेरे पास एक डायग्राम और है, ये वाला ज्यादा अच्छा है। तो इसमें आप यहां पे देख सकते हैं झेलम नदी जब निकली, ये निकली, ये फिर पाकिस्तान की तरफ जा रही है। अब यहां से ये मुजफ्फराबाद है, ये जो मैंने सर्कल करा ये मुजफ्फराबाद है। मुजफ्फराबाद से फिर ये दक्षिण की तरफ आ गई और फिर ये पाकिस्तान घुस गई। क्लियर? मुजफ्फराबाद जो है ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर की राजधानी है। और उसके बाद ये चली गई पाकिस्तान, लेकिन डायरेक्टली नहीं गई। बीच में अगर आप इस डायग्राम में देखें तो ये पहले ही यहां कहीं ट्रिमू से ये पहले चेनाब में मिल जाती है और फिर ये इनमें रावी भी मिल जाती है, तो ये फिर आगे पाकिस्तान चली जाती है। यहां तक आई सपोज अब कोई डाउट नहीं होगा। अब हम बात करते हैं चेनाब पे। अच्छा, ये जो पांच नदी मिल रही है इंडस में, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलुज, इनमें सबसे बड़ी कौन सी है? सबसे बड़ी है Chenab. Chenab is the biggest. तो चेनाब का दूसरा नाम है असिकनी, इसे असिकनी बोलते हैं। चेनाब नदी ये निकलती कहां से है? ये निकलती है लाहौल स्पीति, जो हिमाचल प्रदेश है। हिमाचल प्रदेश में देखिए ऐसे है, हिमाचल प्रदेश में दो तालाब हैं, दो तालाब हैं। कौन कौन से तालाब हैं? एक तालाब है जिससे निकलती है चंद्र नदी, यानी आप उसको चंद्र ताल बोल सकते हैं, और एक भागा नदी, ये निकलती है सूर्यताल से। तो भागा नदी निकलती है सूर्यताल से और चंद्र नदी निकलती है चंद्रताल से। और ये चंद्रताल है या भाग, ये सूर्यताल है, एक का नाम चंद्रमा के नाम पे, एक का नाम सूर्य के नाम पे है, चंद्रताल सूर्यताल। चंद्रताल से कौन सी नदी निकली? चंद्र। सूर्यताल से कौन सी निकली? भागा, और दोनों मिल गई तो इन्होंने नदी बना दी चंद्रभागा। अब अगर मैं आपसे पूछूं भारत में किस नदी को हम चंद्रभागा बोलते हैं, तो आंसर है चेनाब को। क्योंकि चेनाब नदी कैसे बनी? चेनाब नदी दो नदियों के मिलने से बनी। एक तो नदी है चंद्रताल से निकलने वाली चंद्र नदी और दूसरी है भागा नदी। क्लियर? अच्छा, चंद्र और भागा का मिलन कहां पे होता है? ये केलोंग के पास एक जगह है लाहौल स्पीति। लाहौल स्पीति कहां है? लाहौल स्पीति है हिमाचल प्रदेश में।
हिमाचल प्रदेश में, तो यहाँ पे फिर चंद्रभाग बन गई, यानी चेनाब बन गई। क्लियर? अब मैप पे अगर हम चेनाब को देखेंगे, मैप पे बड़ा आसान है, ये देखिए, ये इसका जो अगर हम उद्गम ट्रेस करें, ये चेनाब नदी है यहाँ, तो ये हिमाचल प्रदेश है। हिमाचल प्रदेश में लाहौल स्पीति से दो नदियों के मिलने से चंद्र और भाग बनी चेनाब। फिर ये पश्चिम की तरफ आ रही है, पश्चिम की तरफ आ रही है, पश्चिम की तरफ आ रही है, और ये फिर ट्रिमू में झेलम से मिल जाती है, ट्रिमू में झेलम से मिल जाती है। और अगर आप देखें तो रावी नदी भी इसके दक्षिण में बह रही है और ये भी चेनाब में आके मिल जाती है। क्लियर? तो चेनाब के बारे में एकदम आपको क्लियर हो गया होगा। अब चेनाब पे बहुत, क्योंकि चेनाब इतनी बड़ी नदी है, सबसे बड़ी जो ट्रिब्यूटरी है पांचों में वो चेनाब है। तो चेनाब पे बहुत सारे डैम बने हुए हैं, देख सकते हैं आप कितने सारे हैं। बस नाम याद रखने हैं, इनको हम डिटेल में करेंगे जब हम रिवर्स हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट करेंगे। सलाल डैम, दुलहस्ती, पाकुल डैम, रटल, रेटले बोलते हैं, Ratle dam, Kiru hydroelectric power project और क्वार। कीरू, क्वार, रटले, पकल डुल और दुलहस्ती और सलाल, ये सारे के सारे ज्यादातर इनमें से किश्तवाड़ में है। इनमें से छह में से पांच तो किश्तवाड़ में है और एक है रईसी में। क्लियर? अब हम आते हैं तीसरी नदी पे जो है रावी। तो रावी नदी को पहले हम मैप पे देख लेते हैं। यहाँ पे ये देखिए, रावी नदी को मैं लोकेट कर देता हूँ, ये बहुत आसान है। ये रावी नदी है और अब तक हम झेलम कवर कर चुके हैं, तो भाई झेलम ये रही, चेनाब कवर कर चुके हैं, ये चेनाब रही, दोनों मिल गई ट्रिमू में, फिर ये रावी भी इनमें आके मिल गई। यानी ऊपर की ये जो पांच में से ऊपर वाली तीन हैं ये एक साथ मिलती हैं और फिर ये जाके इंडस में समा जाती हैं। क्लियर? अभी हमने ब्यास और सतलुज को नहीं छेड़ा है, यहां ये समझिए, अभी हम सिर्फ ऊपर वाली तीन की बात कर रहे हैं। अब इसमें देखिए रावी जो है, रावी नदी निकलती कहां से है? ये रोहतांग पास के नियर से निकलती है। जब आप मनाली से लेह जाते हैं, ये मनाली हिमाचल प्रदेश में है और लेह लद्दाख में है, तो आप हिमाचल प्रदेश जो है वहां से जब आप लद्दाख जाएंगे तो रास्ता है, उस रास्ते पे दो पास आते हैं, एक का नाम है रोहतांग पास और दूसरे का नाम है बारा लाचा ला पास, बारा लाचा ला पास। ठीक है, तो ये कहां से निकलती है? रोहतांग पास के नियर से निकलती है। इसका पुराना नाम है पुरुषनी या इरावती, पुरुषनी या इरावती। जब ये रोहतांग पास के पास से निकल जाती है, फिर ये हिमाचल प्रदेश में ही थोड़ा सा फ्लो करती है आगे, फिर ये पहुंचती है बाराबंग धौलाधार रेंज में। ये बाराबंग जो जगह है, ये आपने एक जगह का नाम सुना है, बीर बिलिंग।
ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट सुना होगा आपने, तो वहां पे है एडवेंचर स्पोर्ट्स यानी साहसी पर्यटन के लिए मशहूर है ये जगह। वहां पहुंचती है ये, फिर वहां से ये आगे फ्लो करती है पश्चिम की तरफ। अब तक कोई डाउट आपको मेरे को लगता नहीं होना चाहिए। हमने इंडस देख ली है, झेलम देख ली है, चेनाब देख ली है और हमने रावी भी देख ली है। अब हम आ जाते हैं ब्यास और सतलुज पे। तो नेक्स्ट नदी है ब्यास। बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं ब्यास से। ब्यास नदी के किनारे एक मशहूर आश्रम भी है, राइट, जो राधा स्वामी आश्रम जिसे बोलते हैं। आपने ब्यास आप गए होंगे या सुना होगा, राधा स्वामी जो फेथ है उनका जो आश्रम है वो यहीं पर है, ब्यास नदी के किनारे। अच्छा, ब्यास नदी का पुराना नाम क्या है? ब्यास नदी का पुराना नाम है विपस या अरिगिकिया, अर्गिकिया, विपस या अर्गिकिया। तो ब्यास नदी कहां से निकलती है? ये भी रोहतांग पास से निकलती है, ये भी रोहतांग पास से निकलती है और काफी ऊंचाई से निकलती है, ये 4000 मीटर की हाइट वहां से निकलती है। और फिर ये जो पीर पंजाल के पहाड़ हैं उनके अराउंड फ्लो करती है, बिल्कुल रावी नदी के पास से ही इसका उद्गम होता है। यहाँ पे आप मैप में भी अप्रिशिएट कर पाएंगे। ये देखिए, ये मैं रावी नदी को एक बार ट्रेस कर रहा हूं और ये मैं ब्यास नदी को ट्रेस कर रहा हूं। ये ब्यास आ गई, तो बहुत पास से निकल रही है, ये देखिए बहुत पास है इनका उद्गम, दोनों ही रोहतांग पास से निकलती हैं। तो ये, और फिर बस फर्क इतना है, ऊपर वाली यानी जो रावी है ये चेनाब में मिल जाती है और ब्यास है वो सतलुज में मिल जाती है। तो ब्यास नदी में एक खास तरह की डॉल्फिन पाई जाती है जो पूरे भारत में किसी और नदी में नहीं पाई जाती, उसको बोलते हैं इंडस डॉल्फिन, उसको बोलते हैं इंडस डॉल्फिन। याद रखिए, ये डॉल्फिन पूरे भारत में सिर्फ एक नदी में मिलती है, वो है ब्यास नदी। तो ये उसके बाद धौलाधार रेंज में फिर क्रॉस करती है उसे और ये साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन में चलती जाती है। फिर ये सतलुज नदी में मिलती है हरिके में। आपने हरिके वेटलैंड सुना होगा, हरिके लेक रामसर साइट है भाई पंजाब में। Harike lake, Ropar lake, Kanjli lake, ये सब आपको पता होना चाहिए, राइट। तो हरिके में मिलन किसका होता है? हरिके में मिलन होता है ब्यास और सतलुज का। इस पे एक डैम भी बना है ब्यास नदी पे जिसका नाम है पोंग डैम। पोंग डैम को ब्यास रिवर डैम भी बोलते हैं। अब हम इसको एक बार मैप पे दोबारा देखते हैं बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। ये ब्यास नदी रोहतांग से निकली, फिर ये नीचे से सतलुज आ रही है, ठीक है। सतलुज, सतलुज कहां से आती है? सतलुज तो भारत से आती भी नहीं, सतलुज तो तिब्बत से आती है। मैंने कहा था मानसरोवर के पास से, तो इसलिए ये नदी इतनी लंबी आपको यहां दिख रही है क्योंकि ये तिब्बत है। तो सतलुज नदी अभी हम देखेंगे, सतलुज नदी कैलाश मानसरोवर से भारत आ गई शिपकिला पास के अंदर से निकल के, और फिर ये आके ब्यास और सतलुज का मिलन हो गया। अच्छा, ब्यास और सतलुज का मिलन कहां पे हुआ? ब्यास और सतलुज का मिलन हुआ हरिके लेक में। हरिके लेक, ये अपने आप में एक अच्छा सवाल है।
चलिए, और आखिरी नदी सतलुज। सतलुज हम देख चुके हैं, ये तिब्बत में कैलाश मानसरोवर के झील के पास से निकली और मानसरोवर से दो नदियां और निकली हमारे काम की, इंडस और ब्रह्मपुत्रा। अब आप समझे मानसरोवर इतना इंपॉर्टेंट क्यों है हिंदू धर्म में। एक तो कैलाश के पहाड़ों पे भगवान शिव का घर है, दूसरा मानसरोवर से नदियों का उद्गम होता है, ब्रह्मपुत्रा, सिंधु और सतलुज। अब ये नदी ने क्या किया, फिर पश्चिम, नॉर्थ और वेस्ट सेम, उत्तर की तरफ थोड़ा सा और पश्चिम की तरफ आएगी और फिर ये शिपकिला पास के अंदर से निकल के ये भारत आ जाएगी। और सतलुज भी बहुत बड़ी नदी है, सतलुज पे भी कई सारे डैम हैं। इनमें जो तीन सबसे इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है भाखड़ा, भाखड़ा, करचम वांगटू, करचम वांगटू और नाथपा झाकड़ी, नाथपा झाकड़ी। फिर ब्यास से मिली कहां पे, हरिके पे। अच्छा, ये फिर काफी आगे तक जाती है, पाकिस्तान बॉर्डर तक जाती है। तो फजिल्का जो है पंजाब में, ये पाकिस्तान बॉर्डर पे वहां तक लगभग ये जाती है। भारत पाकिस्तान के बॉर्डर पे ये भी फ्लो करती है। क्लियर? तो मेरे को लगता है अब हमने इंडस नदी पूरी अच्छे से कवर कर ली है, कोई भी डाउट अब आपको नहीं होना चाहिए। अगर मैं 30 सेकंड के अंदर ओवरव्यू दे दूं, ये कैलाश मानसरोवर के पहाड़, ठीक है, इंडस निकली, नॉर्थ और वेस्ट में फ्लो करी, फिर इंडस में कई नदियां मिल गई, जैसे कि श्योक नदी। श्योक नदी के अंदर एक नदी मिलती है नुब्रा नदी, सियाचिन ग्लेशियर के पिघलने से। तो श्योक नदी, गिलगिट नदी, शिगार नदी, ये सब इंडस में मिल गई और इंडस आराम से पाकिस्तान पहुंच गई। ठीक है, फिर बात करते हैं झेलम। झेलम निकली श्रीनगर के पास से, जो कश्मीर वैली है, वेरी नाग से निकली और झेलम अपने आके चेनाब में समा गई। चेनाब नदी फिर चंद्र और भाग दो नदियों के मिलने से बनी चेनाब नदी, ये जो है आके झेलम में समा गई, ट्रिमू नाम की जगह पे मिल गई। फिर रावी रोहतांग पास के पास से निकली, फिर ये रावी भी इनमें समा गई और ये तीनों मिलके फिर ये इंडस में समा गई। ब्यास, ब्यास भी रोहतांग पास के पास से निकली, फिर ये पश्चिम की तरफ गई और सतलुज में समा गई। इनका सतलुज नदी कैलाश मानसरोवर के पास से निकली, भारत आई शिपकिला पास को क्रॉस करके और फिर ये आके ब्यास में समा गई हरिके में, और फाइनली फिर ये इंडस में मिल गई। ठीक है, अच्छा आप अगर ध्यान से देखें यहां पे एक चीज, वो जगह कौन सी है जहां पे ये पांचों नदियां झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलुज, ये पांचों इंडस में समा गई, ये जगह कौन सी है? इसको बोलते हैं मिथानकोट। क्या बोलते हैं इसे? मिथानकोट। यानी सिंधु नदी में पांच पांच नदियां समा गई, उस जगह को क्या बोलते हैं? वो पॉइंट क्या है जहां पे पांचों मिल चुकी हैं? वो है पाकिस्तान का मिथानकोट। और फिर ये इंडस नदी गिरी कहां? इंडस नदी कराची के नीचे। तो कराची में आपने एक बीच सुना है, क्लिफ्टन बीच।
ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि भैया क्लिफ्टन बीच कहाँ पे है? क्लिफ्टन बीच पर्यटन के लिए बहुत मशहूर है, कराची में है। कराची कोस्टल सिटी है, कोस्टल मतलब समुद्र के किनारे। तो अब ये पूरा पाकिस्तान को क्रॉस करके पहुंच गई कराची, और कराची अरब सागर के किनारे है। तो सिंधु नदी गिर कहां पे गई? यानी सिंधु नदी का मुहाना कहां पे है? सिंधु नदी का मुंह, मुंह सिंधु नदी जाके मिल गई अरब सागर में, अरेबियन सी में। तो I hope यहां पे आपका एकदम क्लियर हो गया होगा सारी चीजें। मेरे को नहीं लगता इसमें कोई भी क्वेश्चन अब ऐसा है जो आप नहीं कर पाएंगे। अब हम आते हैं मां गंगा। मां गंगा ने बुलाया है तो मैं अब मां गंगा को आपको पढ़ाना शुरू करता हूं। बहुत ही इंटरेस्टिंग नदी है, बहुत ही ज्यादा क्वेश्चन इस पे आते हैं और एक एक क्वेश्चन कवर कराऊंगा। लेकिन सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि गंगा नदी कैसे बहती है। अगर इतना पता चल गया तो फिर मेरे को लगता है मैप अगर दिमाग में एक बार बस गया तो एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अब देखिए गंगा नदी, देखो ये राज्य पता है कौन सा है? ये राज्य ये उत्तराखंड राज्य है, ये ऊपर हिमाचल है, पर अभी हम उत्तराखंड पे नजर डालेंगे। क्या हिमाचल में गंगा नदी बहती है? बिल्कुल नहीं, टच छूती भी नहीं, क्योंकि ये तो निकलती यहां से। ये क्या है, कौन सी जगह है ये? ये उत्तराखंड का जिला है जिसे हम उत्तरकाशी बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम उसे? उत्तरकाशी। पर क्या जब उत्तरकाशी से निकलती है तभी हम उसे गंगा बोल देते हैं? जी नहीं, तब हम उसे बोलते हैं भागीरथी। एक्चुअली हमारे आ, हमारी जो कहानियां हैं, हमारी जो पौराणिक कहानियां या माइथोलॉजी है, उसमें ऐसा माना जाता है कि एक व्यक्ति था भागीरथ। भागीरथ तो भागीरथ फिर गया भगवान शंकर के पास और उन्होंने कहा आप अपनी जटाएं खोल दीजिए, यानी कि आप अपना जो बाल हैं, अपने केश हैं, उनको खोल दीजिए। तो भगवान शंकर ने अपने बाल खोल दिए और जब बाल खोले तो फिर वो गंगा नदी धरती पे आ गई। तो भागीरथ लेकर आया तो भागीरथी हो गई। क्या क्या नाम हो गया उसका? भागीरथी। अभी हम उसे गंगा नहीं बोलेंगे, यानी कि यहां से जब नदी निकली तो हम उसे भागीरथी बोलेंगे, अभी मैं गंगा उसे नहीं कहूंगा। तो भागीरथी निकल गई। अब उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद एक नदी अलकनंदा, उसके बाद एक नदी अलकनंदा जो कि बद्रीनाथ से आती है, वो इसमें आके मिल गई। तो भागीरथी और अलकनंदा जब मिल गई तो बनी गंगा। यानी गंगा नदी कौन सी दो नदियों के मिलने से बनती है? जैसे चंद्र और भाग के मिलने से बनी चेनाब, वैसे ही भागीरथी और अलकनंदा के मिलने से बनी गंगा। अब भागीरथी और अलकनंदा दोनों मिल गई, कहां पे मिली? देवप्रयाग। जिस जगह पे मिली वो है देवप्रयाग। अब यहां पे आ जाओ, ये उत्तराखंड में बह रही है, बह रही है, बह रही है, बह रही है। ये तो पहाड़ों में ही बह रही है। उत्तराखंड आप जानते हैं पहाड़ी है, लेकिन गंगा नदी जमीन पे पहली बार कहां पे आई? हरिद्वार। तो एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन ये होता है कि गंगा नदी जमीन पे यानी प्लेन्स में, मैदानी इलाके में पहली बार कहां पे आती है पहाड़ से उतर के? तो आंसर होगा हरिद्वार। हरिद्वार आ गई। अब उत्तराखंड किससे कटा था? उत्तर प्रदेश से कटा था, सन 2000 में कटा था। यूपी, जो यूपी से अलग होकर राज्य बना था उत्तराखंड। तो अगला ये स्टेट कौन सा है? ये इतना बड़ा विशाल ये है, ये पूरा, ये है यूपी, ठीक है। ये बुंदेलखंड वाले इलाके पे हम नहीं जाएंगे, हम अभी ऊपर से देखते हैं यहां से, ठीक है। अब ये यूपी में एंटर करी। जब गंगा नदी यूपी में घुसती है तो कहां घुसेगी? ये तो पश्चिम यूपी है, नॉर्थ और वेस्ट, ठीक है, वेस्ट, तो ये बिजनौर। जब गंगा नदी, ये तो उत्तराखंड है, जब गंगा नदी उत्तराखंड से यूपी में आई तो गंगा नदी को हम ट्रेस कर रहे हैं मैप से, पहले उत्तराखंड में थी, उत्तराखंड में हमने क्या देखा कि गंगा नदी उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट से निकली। जब निकली तब हमने उसे भागीरथी कहा। भागीरथी में फिर एक नदी आके मिली अलकनंदा, और अलकनंदा जो है और भागीरथी देवप्रयाग में मिली, तो देवप्रयाग में बनी गंगा। फिर देवप्रयाग से वो नदी नीचे आई। नीचे मतलब क्या है यहां पे? दक्षिण और पूर्व की तरफ, यानी गंगा नदी ईस्ट फ्लोइंग रिवर है कि वेस्ट फ्लोइंग रिवर है? हमारे लेफ्ट हैंड में क्या होता है? वेस्ट होता है, तो ये वेस्ट है। हमारे राइट हैंड में क्या होता है? ईस्ट होता है, तो ये ईस्ट है। तो गंगा तो ईस्ट फ्लोइंग रिवर है, क्योंकि ईस्ट की तरफ बह रही है तो ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। इसी तरह से महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, जो मैंने आपको बताया था, ये हमारा साउथ इंडिया है, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। अब ये कौन सी नदियां हैं? ईस्ट फ्लोइंग है कि वेस्ट फ्लोइंग है? ये भी तो ईस्ट है, बंगाल की खाड़ी ईस्ट में तो है, तो ये भी ईस्टर्न फ्लोइंग रिवर है, राइट। लेकिन नर्मदा, तापी, राइट, ये कौन सी नदियां हैं? ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, पश्चिम की तरफ बह रही हैं, वेस्ट की तरफ बह रही हैं। तो नर्मदा और तापी वेस्ट फ्लोइंग है, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, गंगा, ये सारी की सारी जो है, यमुना, ये सारी की सारी ये ईस्ट फ्लोइंग है। तो गंगा में हम कहां पहुंच गए? हम यूपी में आ गए। उत्तर प्रदेश में जब घुसती है उत्तराखंड से, तो कहां, कौन से डिस्ट्रिक्ट में घुसती है? बिजनौर। बिजनौर, ये बिजनौर है। अब यूपी में तो बहुत लंबा जो है गंगा नदी का पूरा वो है एकदम, और बहुत सारे शहर इसके किनारे हैं, बहुत सारे। लेकिन जो एग्जाम में सबसे रेलेवेंट हैं जैसे कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी, राइट, ये सारे। तो अब ये यहाँ पे, ये मिर्ज़ापुर, वाराणसी, ये यानी कि हम बुंदेलखंड पहुंच चुके हैं अब। अब यहाँ पे ये आ जाइए, अब यूपी, यूपी से बाहर निकलेगी। तो जब यूपी से बाहर निकलेगी तो कहां से निकलेगी? बलिया, बलिया, ठीक है, और घुस जाएगी बिहार में। फिर बिहार में बहुत सारे शहर हैं जो इसके किनारे हैं, भागलपुर है, पटना है, और बहुत सारे हैं। तो ये अब आगे बिहार में आ गई, ठीक है। लेकिन अब ध्यान से देखिए, बिहार में आ गई तो ये फिर बंगाल में आ गई। अब ये लेकिन बिहार और बंगाल में आई तो लेकिन इसने झारखंड को भी टच किया, झारखंड को सिर्फ टच किया। तो झारखंड में किस जिले को टच किया? झारखंड में सिर्फ एक ही डिस्ट्रिक्ट है जिसको गंगा छूती है, वो है साहिबगंज। ये एक अपने आप में अच्छा सवाल है कि क्या गंगा नदी झारखंड में भी फ्लो करती है? तो आंसर है हाँ, करती है। झारखंड में भी फ्लो करती है, लेकिन सिर्फ एक ही जिले में फ्लो करती है, और वो कौन सा है? वो है साहिबगंज। तो झारखंड है कहां पे?
ये बिहार है, ये नेपाल से लगता हुआ ये पूरा बिहार है, और ये नीचे झारखंड है, ये नीचे झारखंड है। क्लियर? ये झारखंड है और ये बंगाल है। मैं थोड़ा सा जगह बना देता हूं, ये देखिए, तो ये साहेबगंज को टच करती हुई बंगाल में आ गई। अब ये जो है ये बंगाल है, ये जो है ये बंगाल है। क्लियर? तो ये बंगाल में आ गई, साहेबगंज को छूते हुए बंगाल में, और बंगाल में फिर ये आई और उसके बाद डेल्टा बनाकर गिर गई बे ऑफ बंगाल में। यहां तक क्लियर है? अब हम इसको थोड़ा और डिटेल में देखते हैं। यूपी में बिजनौर में आई, यूपी में ट्रेवल करी, बिहार में गई, झारखंड को छू के बंगाल में आई और बंगाल में डेल्टा बनाकर ये गिर गई बे ऑफ बंगाल में। लेकिन कहानी इतनी सिंपल नहीं है। क्यों? यहां पे देखिए कुछ हो रहा है, ये गंगा नदी में इसकी दो धाराएं बन रही हैं। तो यहां पे फरक्का बैरेज है, एक जगह है जिसको बोलते हैं फरक्का बैरेज बंगाल में, फरक्का बैरेज। तो मान लीजिए ये कोई नदी बह रही है, आपने उसका पानी अगर मोड़ना है या दो धाराओं में तोड़ना है तो यहां पे बैरेज लगा दिया जाता है। गंग, जो गंगा का पानी है वो थोड़ा सा इस तरफ आता है और थोड़ा सीधा चला जाता है। तो ये सीधा जा रहा है, ये गंगा नदी आई, एक तो इस तरफ मुड़ गई और एक सीधी चली गई। और ये जो कंट्री है ये है, ये कौन सा कंट्री है? ये है बांग्लादेश। तो गंगा बांग्लादेश में भी तो जा रही है। तो जब गंगा बांग्लादेश में घुस जाती है तो उसे कहा जाता है पद्मा। क्या कहा जाता है उसे? पद्मा। और जब गंगा नदी इस तरफ आ गई बंगाल में तो उसका पानी जो है वो चला गया हुगली नदी में। हुगली, कई लोग इसे भागीरथी हुगली भी बोलते हैं, लेकिन सिर्फ हुगली कहो, कहो तो भी ठीक है, गलत नहीं है। हुगली जिसके किनारे कोलकाता है। तो क्या हुगली कोई अलग नदी है या हुगली नदी गंगा की ही एक डिस्ट्रीब्यूटरी है? ये डिस्ट्रीब्यूटरी क्या होता है? देखो गंगा नदी में अभी हम ट्रिब्यूटरी हमने देखी नहीं है गंगा की, गंगा में कौन कौन सी नदियां आके मिल रही हैं, लेकिन गंगा से जो पानी है, गंगा से जो पानी है वो हुगली नदी में जा रहा है, यानी गंगा का पानी कम हो रहा है ना, क्योंकि गंगा का काफी सारा, गंगा तो सीधी चली गई बांग्लादेश, गंगा तो बांग्लादेश चली गई, लेकिन थोड़ा पानी इस हुगली नदी में भी तो आ रहा है, तो गंगा का पानी कम कर रही है ये, यानी हम इसको बोलेंगे डिस्ट्रीब्यूटरी। एक होती है ट्रिब्यूटरी यानी सहायक नदी, जो गंगा का पानी जोड़ेगी, गंगा में पानी ज्यादा होगा तो एक ट्रिब्यूटरी जो है वो किसी भी नदी में पानी ज्यादा करती है, डिस्ट्रीब्यूटरी नदी का पानी कम करती है। अब अगर मैं कहूं, अब अगर आपको कोई कहे Hooghly is a tributary of Ganga, क्या ये सेंटेंस ठीक है? क्या हुगली ट्रिब्यूटरी है गंगा की? जी नहीं, ट्रिब्यूटरी तो पानी बढ़ाती है, हुगली तो निकाल ले जा रही है, यानी ये डिस्ट्रीब्यूटरी है। क्लियर? अब देखिए गंगा में ये तो सीधा सीधा रूट हो गया, ये तो मैंने मेन नदी की बात करी, लेकिन कहानी इतनी सिंपल तो हो नहीं सकती, तो इसमें बहुत सारी नदियां मिलती हैं गंगा में आके, तो वो हैं ये। तो असली गंगा तो ये है। अब इसको आपको देख के डर लग रहा होगा, लेकिन कोई डरने वाली बात नहीं है, मैं आपको बड़े ही सिंपल तरीके से समझा देता हूं। सबसे पहले तो मैं गंगा नदी को एक बार जो मेन धारा है जो हमने देखी है, तो ये तो है मेन धारा। मेन धारा मतलब भागीरथी के रूप में निकली, अलकनंदा मिल गई, बन गई गंगा देवप्रयाग में, उत्तराखंड में गई, यूपी में बिजनौर में घुसी, यूपी में ट्रैवल करा, यूपी में ट्रैवल करके यूपी में बलिया से निकल के बिहार पहुंच गई, झारखंड को छू के बंगाल में आ गई, कुछ हुगली नदी में आ गई और कुछ सीधी चली गई बांग्लादेश, जिसको बोलते हैं पद्मा। ये कहानी बड़ी सिंपल है, लेकिन इसमें जो बाकी नदियां आके मिलती हैं, अब ध्यान से देखो, एक होता है लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी और एक होता है राइट बैंक ट्रिब्यूटरी। अब ये सब क्या है? दाहिना और बाहिना। नदी का डायरेक्शन क्या है? नदी का डायरेक्शन ये है, ये एरो बना के दिखा रहा हूं, नदी का डायरेक्शन ये है। तो चलिए इमेजिन करते हैं कि आप गंगा नदी में चला रहे हैं नाव, आप गंगा नदी में नाव चला रहे हैं और आपने यहां से शुरू करी कि भाई यहां से शुरू करके मैं पूरा यहां तक आऊंगा नाव चला के, ठीक है चलाइए। इमेजिन करिए बहाव इस तरफ है, इमेजिन करिए आप नाव में बैठे हैं और आप गंगा नदी में जा रहे हैं। कुछ नदियां ऐसी हैं, अब आप इस तरफ जा रहे हैं, यानी ये आपकी लेफ्ट साइड हो गई और ये आपकी राइट साइड हो गई, ठीक है। तो जो इस तरफ से नदियां आके मिलेंगी वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं, और जो इस तरफ से आके मिलेंगी गंगा में नीचे से, वो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। क्लियर? आप ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी या राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, ये डिपेंड करेगा आप नदी की, नदी का बहाव किस तरफ है। मैं आपको एक सेकंड के लिए सिंधु नदी पे वापस ले जाता हूं। ये लो जी, सिंधु नदी पे वापस ले गया, ठीक है। अब सिंधु नदी की डायरेक्शन तो ये है, यानी सिंधु नदी गंगा नदी के उल्टी डायरेक्शन में बह रही है, मैं ऐसा बोल सकता हूं। तो सिंधु नदी की डायरेक्शन ये है। अब नाव कैसे चला रहे हो? ऐसे चला रहे हो, यानी कि ये जो पांच नदियां मैंने आपको बताई थी, ये इंडस नदी की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है कि राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है? अब उल्टा हो गया, अब आप नाव इस तरफ चला रहे हो तो ये आपका लेफ्ट है और जो ऊपर से मिलेगी वो आपका राइट है, सिंपल। तो अगर मैं आपको कहूं कि जो गिलगिट नदी है, गिलगिट नदी ये इंडस नदी की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है कि राइट, तो अब ये ऊपर से आ रही है तो ये राइट हो गई, क्योंकि नदी इस तरफ बह रही है तो आप नाव इस तरफ चला रहे हैं तो आपके राइट हैंड साइड पे होगी ये, तो ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी हो गई। और चेनाब और ये सब, ये आपकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हो गई, राइट। तो वो डिपेंड करता है नदी की डायरेक्शन पे डिपेंड करता है। तो अब मैं आपको अगर बोलूं ये नेपाल, ये, ये कंट्री कौन सा है, ये जानते हैं? ये नेपाल है। अब ये गंगा है, तो नेपाल से तीन नदियां गंगा में आके मिल जाती हैं, ठीक है। अभी आप, आ, तीनों बिहार में आती हैं, तो ये मैं सिर्फ आपको रिप्रेजेंटेटिव इमेज बना रहा हूं। नेपाल से तीन नदी आके गंगा में मिल गई। ये तीन नदी कौन सी हैं? घाघरा, कोसी और गंडक।
घाघरा, कोसी और गंडक कहां से आई तीनों? नेपाल से आई, ठीक है। घाघरा, कोसी और गंडक तीनों वैसे बिहार में मिलती हैं, तो कहीं मेरे को यहां पे बनाना चाहिए ऐसे, बट ठीक है आपको समझाने के लिए बता रहा हूं। तो तीन नदियां, अच्छा अब ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है कि राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है? ये बाएं छोर से आती हैं, क्योंकि आप इस तरफ जा रहे हो तो ये ऊपर आपका लेफ्ट हो गया, नीचे आपका राइट हो गया। तो गंगा की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी है? घाघरा, कोसी और गंडक। घाघरा, कोसी और गंडक। और ये भी आ रही है नदी, ये कौन सी है? गोमती। तो गोमती लेफ्ट बैंक से आ रही है, ये भी गोमती भी। रामगंगा, रामगंगा भी जो है वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, गोमती भी। लेकिन कुछ नदियां गंगा में नीचे से मिल रही हैं, यहां पे देखते हैं, ये देखो, अब ये यमुना, यमुना ये गंगा के पास से ही एकदम आ रही है पैरेलल, ये गंगा है। मैं कलर एक्चुअली अलग कर देता हूं दोनों का, पहले मैं यमुना आपको दिखा देता हूं। ये यमुना है और ग्रीन कलर में जो है ये गंगा है। तो आप एक चीज नोटिस करेंगे कि यमुना एकदम गंगा के पैरेलल चल रही है, और फिर जो लाल रंग में यमुना है ये इस पॉइंट पे, यानी कि जो मिलन होता है त्रिवेणी संगम, राइट, इलाहाबाद यानी प्रयागराज में संगम होता है, तो ये यमुना आके मिल गई यहां पे, ठीक है। लेकिन यमुना में भी बहुत सारी नदियां मिल रही हैं नीचे, उन पे हम बाद में जाएंगे। लेकिन यमुना मिल किस तरफ रही है गंगा से? नीचे से मिल रही है ना, यानी Yamuna is a right bank tributary of Ganga. यहां कोई डाउट? राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। और ये जो नदी है जो ये मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकल के आ रही है, नीचे से मिल रही है गंगा से, ये जो नदी है सोन नदी, तो सोन नदी भी तो गंगा में मिल रही है, लेकिन कहां से मिल रही है? राइट बैंक से मिल रही है, तो ये भी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, राइट। तो यमुना और सोन ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं, लेकिन रामगंगा, गोमती, घाघरा, कोसी, गंडक, ये सारी जो नदियां हैं ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं गंगा नदी की। तो I hope ये डायग्राम अब एकदम क्लियर होगा आपको, ठीक है। गंगा में कौन कौन सी नदियां मिल रही हैं? गंगा में एक तो इसके पैरेलल आती है यमुना, जो मिल जाती है इलाहाबाद में, ठीक है। फिर अब मैं ट्रिब्यूटरी दिखा रहा हूं सिर्फ इस कलर में, ब्लू कलर में, और यहां पे आप देख सकते हैं ये गंडक है, ये कोसी है, ये घाघरा नदी है, ये वाली, ये बाकी गोमती और रामगंगा भी हैं, ये नीचे से सोन हो गई एक। तो ये नदियां बस आपको पढ़नी है गंगा में, ठीक है। यमुना को हम अलग से कवर करेंगे क्योंकि यमुना में फिर बहुत सारी नदियां आके मिलती हैं, चंबल, बेतवा और ये सारी, तो इनको हम अलग से कवर करेंगे। ये यूपी है, यूपी उत्तर प्रदेश, तो ये उत्तर प्रदेश में ये है गंगा नदी, ये जो मेन धारा है वो ये है, आप देख सकते हैं ये निकल गई गंगा, ये बिजनौर से घुसी, बिजनौर से घुसी और बलिया से बाहर निकल गई।
और मैंने, क्योंकि नदियां एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो हिंदी में भी लिखा है, याद रखिए। ये जो टॉपिक है मैंने आज जो मेन मेन है वो मैंने गंग, मैंने हिंदी में भी लिखा है और इंग्लिश में तो है ही। तो आपको जो पीडीएफ मिलेगा उसमें दोनों रहेंगे। तो गंगा नदी का उद्गम हुआ भागीरथी के रूप में गंगोत्री हिमनद से, जो उत्तरकाशी से निकली है, तो उत्तरकाशी में गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड। ठीक है, अब हम समझ चुके हैं, अब हम बस जो समझा है उसको शब्द देंगे। फिर अलकनंदा नदी इसमें आके मिल गई भागीरथी में, देवप्रयाग में मिलन हुआ और बन गई गंगा। फिर गंगा पहाड़ों से नीचे उतरी और सबसे पहली बार मैदान एरिया में घुसी हरिद्वार में। ठीक है, उसके बाद ये यमुना से मिलन हुआ, जो त्रिवेणी संगम जिसे कहते हैं या संगम कहते हैं। त्रि त्रि मतलब तीसरी नदी कौन सी है? सरस्वती। हालांकि सरस्वती नदी एक ऐसी है जिसे आप आंखों से देख नहीं सकते। ठीक है, सरस्वती नदी को कहते हैं ना गंगा जमुना सरस्वती, तो गंगा यमुना सरस्वती में सरस्वती को आंखों से देख देखा नहीं जा सकता, ये आपको याद रखना है, हमारे वेद ऐसा बोलते हैं। उसके बाद फरक्का नाम की जगह पे फरक्का बैरेज लगा दिया, तो उससे इसका पानी हुगली में आ गया और जो सीधी वाली धारा थी वो चली गई बांग्लादेश, जहां पे इसे बोलते हैं पद्मा, जहां पे इसे बोलते हैं पद्मा। और फिर ये ब्रह्मपुत्र से मिलके जो मेघना के रूप में डेल्टा बना के गिर जाएगी बे ऑफ बंगाल में। ये बड़ा आसान हो गया। ये फरक्का बैरेज है, ये फोटो है फरक्का बैरेज का, जहां पानी हम मोड़ देते हैं किसकी तरफ? हुगली की तरफ। यहां तक कोई भी डाउट? अब हम आगे बढ़ते हैं। तो गंगा की लंबाई है 2525 किलोमीटर पूरी, उत्तरकाशी से लेके और बंगाल की खाड़ी तक पूरी जो लंबाई है वो है 2525 किलोमीटर। और इसकी पूजा भी की जाती है, गंगा की बहुत पवित्र नदी मानी जाती है। Ganga mission, national mission for clean Ganga चल रहा है, नमामि गंगे जिसे बोलते हैं, गंगा की सफाई के लिए सरकार ने अभियान भी चला रखा है। और गंगा नदी पे प्रयागराज और हल्दिया के बीच में एक रास्ता बनाया हुआ है जहां पे नाव वगैरह आसानी से नेविगेट कर सकती हैं, उसे बोलते हैं नेशनल वाटरवे वन, राष्ट्रीय जलमार्ग एक। कहां से कहां तक है? प्रयागराज से हल्दिया। यह भारत का सबसे बड़ा वाटरवे है, सबसे बड़ा जलमार्ग है, बहुत सारा सामान जो है यहां से उसकी आवाजाही होती है, याद रखिए। और गंगा के किनारे बहुत सारे शहर भी हैं। तो गंगा नदी कौन कौन से राज्यों से फ्लो करती है? उत्तराखंड, फिर यूपी आ गई, फिर बिहार आ गई, फिर झारखंड आ गई, फिर वेस्ट बंगाल आ गई, बस पांच राज्य हैं। तो वही जो समझाया है वो अब हिंदी में भी है यहाँ पे। अच्छा, अब ये आते हैं बड़ी इंपॉर्टेंट चीज पे। देखो, मैंने तो आपसे सिर्फ देव प्रयाग की बात करी थी जहां पे भागीरथी और अलकनंदा मिल जाती है, लेकिन और भी बहुत सारे प्रयाग हैं और ये सारे के सारे जो हैं ये अलकनंदा नदी बनाती है। एक्चुअली प्रयाग जगह का नाम है, ठीक है, प्रयाग वो जगह है जहां पे मिलन होता है। तो अलकनंदा नदी, अलकनंदा नदी जब निकलती है तो सबसे पहले मिलती है धौली गंगा से।
मैं रिपीट करता हूं, अलकनंदा नदी जब निकलती है सबसे पहले मिलती है धौली गंगा से। ये मिलन होता है विष्णु प्रयाग में, यानी सबसे पहले कौन सा प्रयाग आएगा? विष्णु प्रयाग। फिर अलकनंदा नदी नीचे आएगी और फिर ये मिलेगी नंदाकिनी से। ध्यान रखिए, नंदाकिनी है, मंदाकिनी नहीं है, मंदाकिनी आगे आएगी। ये मिलेगी नंदाकिनी से, तो ये मिलन होएगा नंद प्रयाग में। तो उसके बाद अगला प्रयाग आता है नंद प्रयाग। फिर अलकनंदा नदी और नीचे आई, फिर ये मिली एक और नदी से जिसका नाम है पिंडर नदी, ये मिलन होता है कर्ण प्रयाग में। फिर अलकनंदा नदी एक और नदी से मिली जो है मंदाकिनी, ये मिलन होता है रुद्र प्रयाग में, और ये सारे प्रयाग उत्तराखंड में हैं। फिर अलकनंदा नदी और नीचे आई और फाइनली मिली भागीरथी से, और ये मिलन होता है देव प्रयाग में, और यानी कि देव प्रयाग सबसे एंड में आता है। क्लियर? ये सारे जो जगह हैं उत्तराखंड में, सारे इनका हमारे धर्मों में बहुत महत्व है, क्योंकि अलग अलग नदियां यहां पे मिल रही हैं। अलकनंदा धौली गंगा से मिलेगी पहले, फिर नंदाकिनी, फिर पिंडर, फिर मंदाकिनी और फिर भागीरथ। तो आखिर में अलकनंदा भागीरथ भागीरथी में मिलती है, भागीरथी जो कि उत्तरकाशी से आ रही है, और फिर देवप्रयाग में मिलन होता है, फिर बनती है गंगा। हरिद्वार में प्रवेश करती है, वहां से आ, फिर ये आ, दिशा। अच्छा, गंगा की दिशा क्या है? अगर मैं दिशा की बात करूं, एक बार मैप देख लेते हैं, बहुत ईजी है। गंगा की दिशा पहले तो ये दक्षिण की तरफ है, ठीक है, दक्षिण की तरफ है, फिर ये फिर से दक्षिण और थोड़ी सी फिर ये आ, ईस्ट की तरफ जाएगी, साउथ और ईस्ट, फिर ये यहां से दक्षिण की तरफ है, दक्षिण और ईस्ट, फिर यहां से ये सिर्फ ईस्ट है क्योंकि ये तो अब साउथ नहीं है, सिर्फ ईस्ट हो गया, फिर ये फिर साउथ और ईस्ट हो गया, राइट। तो ये जगह बदलती रहती है, डायरेक्शन बदलती रहती है, उसमें हम ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, वो कॉमन सेंस की बात है। तो अब हम बात करते हैं, गंगा यहाँ पे खत्म है, खत्म मतलब सारी जो इसकी ट्रिब्यूटरी है सबको एक एक करके डिटेल में पढ़ेंगे। तो गंगा की सबसे पहली ट्रिब्यूटरी है यमुना। अब हम शुरू करते हैं यमुना। यमुना नदी जो है ये निकली कहां से? ये उत्तराखंड है, तो ये भी उत्तराखंड से ही निकली। कहां से? ये यमुनोत्री ग्लेशियर है। जब गंगा निकली गंगोत्री ग्लेशियर से, यमुना निकलेगी यमुनोत्री हिमनद से। फिर ये आई यूपी में एंटर करी, सेम गंगा की तरह ही हो रहा है सब काम, ठीक है। यूपी, ये यूपी में एंटर करी। यूपी में यमुना नदी कहां घुसती है, किस डिस्ट्रिक्ट में घुसती है? सहारनपुर। अगर आपसे पूछ लें कि भाई जब उत्तराखंड से निकल के यूपी में यमुना आती है तो कौन से डिस्ट्रिक्ट में एंटर करती है, तो आंसर है सहारनपुर में घुसती है सबसे पहले। अच्छा, यमुना जो यमुनोत्री से ये उद्गम होता है हिमालय से, जिस जगह से होता है उसको बोलते हैं बंदर पूंछ, बंदर पूंछ का पहाड़। एक्चुअली हमारे धर्मों में कहानियां हैं कि वहां पे एक बंदर की पूंछ के निशान मिलते हैं, तो उसमें कुछ कहानियां हैं कि अलग अलग कहानियां हैं कि यहाँ पे भगवान थे, वो आए थे और वानर रूप में, और उन वहाँ से अलग अलग कहानियां हमारे वेदों में हैं, उन पे हम नहीं जाएंगे, बस उसको बोलते हैं बंदर पूंछ।
तो बंदरपूंछ का जो पहाड़ है, यमुनोत्री ग्लेशियर से निकली यमुना, यूपी में एंटर करी सहारनपुर, और फिर ये आप देख सकते हैं कि यमुना जो है वो दिल्ली और हरियाणा का भी थोड़ा सा हिस्सा ड्रेन करती है, और फिर ये आ जाती है यूपी में, सहारनपुर में, फिर ये यूपी में ट्रैवल करती है काफ़ी, और फिर ये फाइनली मिल जाती है गंगा में इलाहाबाद में। अब इसको ध्यान से देखो, जब ये यहाँ आती है वेस्टर्न यूपी में, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, मेरठ, ये वाला जो एरिया है, तो यहाँ पे कुछ छोटी सी नदियां यमुना में मिल जाती हैं, जैसे हिंडौन नदी है, छोटी छोटी नदियां आपने नाम भी नहीं सुना होंगे, काली नदी, हिंडौन नदी, ये सब, ठीक है। अब ये किस तरफ से मिल रही है, मान लो हिंडौन नदी है तो वो कहां मिल रही है, ये लेफ्ट बैंक पे मिल रही है, लेकिन नीचे से ये राइट बैंक हो गया, गंग, गंगा की तरह यमुना का सेम, नीचे से मिलेगी तो राइट बैंक है। तो नीचे से कौन कौन सी नदियां यमुना में मिल रही हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है ये जिसको बोलते हैं चंबल नदी, फिर है सिंध, काली सिंध नहीं सिंध, सिर्फ सिंध, ठीक है। फिर है ये जिसको बोलते हैं बेतवा, और ये है केन। चंबल, सिंध, बेतवा और केन, ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं यमुना की। फिर चंबल नदी को भी अगर आप ध्यान से देखें तो चंबल में भी बहुत सारी नदियां मिल रही हैं, जैसे जैसे यहां पे देखिए बनास, काली सिंध, ठीक है, काली सिंध, और ये पार्वती, पार्वती, पार्वती नहीं पार्वती, पार्वती तो हिमाचल में बहती है, आपने पार्वती सुना है हिमाचल में पार्वती वैली, तो वो पार्वती है, मैं पार्वती की बात कर रहा हूं। फिर यहां पे ये आ, ये हो गई चंबल के अंदर नदियां मिल रही हैं, यानी चंबल काफी बड़ी नदी है जो हमें डिटेल में पढ़नी है, और चंबल के अंदर बहुत सारी मिल रही हैं, बनास, काली सिंध और पार्वती। और यमुना में फिर सिंध मिलती है, बेतवा मिलती है और केन मिलती है, सिंध, बेतवा और केन। तो यहां तक एकदम क्लियर हो जाना चाहिए सब। तो यमुना नदी जो है वो कहां से निकलती है, पहले तो यह याद रखो कि गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है यमुना, सबसे लंबी गंगा की सहायक नदी है यमुना। और हम ये नहीं कह सकते कि गंगा नदी के अंदर सबसे ज्यादा पानी यमुना का है, वो वॉल्यूम हो जाएगा, क्योंकि नदी छोटी हो सकती है लेकिन फिर भी ज्यादा पानी लेके आ सकती है, ठीक है। तो कई बार ऐसा भी माना जाता है कि जो नेपाल से नदी आती है गंगा में, घाघरा, वो घाघरा जो नदी है उसका पानी सबसे ज्यादा है, यमुना से भी ज्यादा पानी घाघरा नदी जोड़ती है गंगा के अंदर, ऐसा माना जाता है। तो लेकिन सबसे लंबाई की अगर बात करें तो यमुना सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी है, सहायक नदी है गंगा की, ठीक है, बिगेस्ट ट्रिब्यूटरी। तो गंगा के साथ साथ ही बंदरपूंछ का जो रेंज है, बंदरपूंछ का जो पहाड़ है, वहां से यमुनोत्री हिमनद, यमुनोत्री ग्लेशियर से निकली यमुना, और यमुना में फिर कई सारी नदियां आके मिलती हैं, जैसे चंबल, सिंध, बेतवा, केन इत्यादि। और फिर हिंडौन, सेंगर, वरुण वगैरह, ये सारी भी छोटी छोटी नदियां आके यमुना में मिलती हैं। यमुना सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है गंगा की, सबसे इंपॉर्टेंट भी है। और वही चीज़ जो मैंने वहां हिंदी में लिखी थी या इंग्लिश में लिखी है, Bandarpunch peak, Garhwal region of Uttarakhand, और फिर ये आगे पहुंचती है। एक टॉन्स नदी भी मिलती है यमुना में, टॉन्स।
ये इसमें यमुना एकदम क्लियर हो जाएगा आपको देख के। मैं पहले इसमें गंगा मार्क कर दूं तो ये गंगा हो गई और ये यमुना हो गई। अब यमुना में आप देखिए एक यमुना का कितना बड़ा जाल है। जाल कैसे है, ट्रिब्यूटरी देख लेते हैं। ये चंबल, ये चंबल, फिर ये सिंध, ये बेतवा और ये केन। तो अगर मैं आपसे पूछूं, मान लो कि केन नदी में और सोन नदी में क्या फर्क है, केन नदी में और सोन नदी में क्या फर्क है? केन मिलती है यमुना में, सोन मिलती है गंगा में। सोन अमरकंटक से निकलती है, सीधी गंगा में मिलती है, राइट। ये, ये सोन ऐसे जाके सीधी गंगा में मिलती है, और ये केन है और ये केन है तो ये जाके यमुना में मिल रही है, ये फर्क है, ठीक है। ये क्लियर है ये डायग्राम? तो एक एक करके पढ़ें। चंबल नदी, चंबल नदी निकलती कहां से है? चंबल नदी मध्य प्रदेश के मालवा पठार के पास से निकलती है, मालवा प्लेट्यू, और यह उत्तर की ओर फिर कोटा राजस्थान की ओर बहती है। कोटा से फिर यह बूंदी, सवाई माधोपुर और धौलपुर की ओर बहती है। फिर नीमच, मंदसौर वगैरह यहाँ भी ये जाती है। ये सब नीमच, मंदसौर ये सब मध्य प्रदेश में है। तो चंबल नदी भारत के तीन राज्यों में बहती है, याद रखिए। मैक्सिमम तो मध्य प्रदेश और राजस्थान, परंतु यूपी में भी बहती है। बस इन्हीं तीन राज्यों में चंबल नदी बहती है, यूपी, मध्य प्रदेश और राजस्थान। इसके ऊपर डैम भी बने हुए हैं, जैसे राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर इत्यादि, ठीक है। गांधी सागर भी है, गांधी सागर, राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर, ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट डैम हैं चंबल नदी के ऊपर। चंबल नदी का पानी भी काफी साफ है। और फिर ये चंबल नदी किसमें मिल जाती है? यमुना में मिल जाती है, यमुना में मिल जाती है। इसके अलावा चंबल नदी यमुना में मिलती किस किस लोकेशन पे है? यूपी में इटावा में मिलती है। ये सब वैसे आपको याद नहीं रखना, सिर्फ आपकी एक अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूं, ठीक है। यानी मैं पूछना ये चाह रहा हूं, ये देखो, ये, ये चंबल नदी आई, फिर ये राजस्थान में गई, ये राज, ये फिर यहाँ पे आके ये यमुना में मिल गई। ये स्थान कौन सा है जहां पे वो यमुना में मिली? ये है यूपी का इटावा, ठीक है, इटावा। तो चंबल नदी के ऊपर गांधी सागर, राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर है। जवाहर सागर है कोटा में, राणा प्रताप सागर है रावत भाटा राजस्थान में, और गांधी सागर है नीमच मंदसौर मध्य प्रदेश में। और यमुना में एक नदी और आके मिलती है, सिंध नदी। यहां पे ध्यान से देखिए, चंबल तो हो गई, चंबल तो हमने कर ली, ठीक है। अब चंबल के इधर आ जाओ, थोड़ा सा और पूर्व में आ जाओ। ये देखो, ये एक और नदी है, सिंध में आके मिल रही है यमुना में। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ज़्यादा ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है। जैसे ये चंबल यहाँ कहीं मिल रही है आके, और सिंध यहाँ मिल रही है आके, ये चंबल यहाँ मिल रही है और सिंध यहाँ मिल रही है, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, ठीक है। तो चंबल नदी यमुना से मिल, मिलती है कहाँ पे? इटावा में।
और ये जो सिंध नदी है ये कहाँ मिलती है आके यमुना में? ये मिलती है जलौं, यूपी में एक जगह है जलौं, वहां पे मिलती है। तो सिंध नदी मिलती है यमुना से जलौं डिस्ट्रिक्ट यूपी, या जहां चंबल मिलती है उसी के थोड़ा सा पास, लेकिन चंबल मिलती है इटावा में। क्लियर? चंबल एकदम क्लियर हो जानी चाहिए। अब आपको चंबल में मेरे को नहीं लगता कोई भी आपको प्रॉब्लम होनी चाहिए। तो ये हमने जो चंबल है ये कवर कर ली, सिंध हमने कवर कर ली, बेतवा और केन पे भी हम नजर जरूर डालेंगे। चंबल नदी में एक सेंचुरी भी है बहुत important, national Chambal sanctuary, wild life sanctuary है नेशनल चंबल सेंचुरी, ये ढोलपुर में है। ढोलपुर, ढोलपुर मतलब राजस्थान। फिर घड़ियाल कंजर्वेशन के लिए फेमस है। वैसे आपको एक चीज बता दूं, ये नेशनल चंबल सेंचुरी इतनी बड़ी है कि ये यूपी में भी है, एमपी में भी है और राजस्थान में भी है, तीनों में इसका हिस्सा है। तो कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं जब क्वेश्चन आता है नेशनल चंबल सेंचुरी कहाँ है, क्योंकि कई बार ऑप्शन में हाँ, लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा कि आपको यूपी भी ऑप्शन में मिलेगा और एमपी भी मिलेगा, क्योंकि दोनों में है। लेकिन यूपी, एमपी और राजस्थान तीनों में है नेशनल चंबल सेंचुरी। तो ये ढोलपुर में वैसे इसका काफी बड़ा हिस्सा है। घड़ियाल के लिए फेमस है। घड़ियाल एक तरह का मगरमच्छ होता है, एक तरह का मगरमच्छ होता है घड़ियाल। तो घड़ियाल बाकी मगरमच्छ से अलग कैसे होता है? घड़ी जैसे नॉर्मल मगरमच्छ है अगर, तो घड़ियाल के एक आगे लंबी चोंच निकली होती है, ठीक है। घड़ियाल जो होता है उसके आगे चोंच निकली होती है जिससे ये मछली खाता है, इसलिए घड़ियाल बिल्कुल अलग होता है। तो घड़ियाल एक तरह का मगरमच्छ होता है जो, आ, जो मिलता है भारत में। भारत में तीन तरह के मगरमच्छ मिलते हैं, एक का नाम है मगर, एक का नाम ही है मगर, एक है घड़ियाल और तीसरा है जो साल्ट वाटर क्रोकोडाइल बोलते हैं, जो बहुत बड़ा होता है, जो भीतरकनिका नेशनल पार्क में मिलता है, बहुत बड़ा विशाल, ठीक है। घड़ियाल छोटा होता है, घड़ियाल छोटा होता है। तो चंबल नदी में कौन कौन सी नदी आके मिलती हैं? काली सिंध, बनास, पार्वती और शिप्रा। शिप्रा ये उज्जैन से आती, उज्जैन शिप्रा नदी के किनारे है। महाकालेश्वर मंदिर आपने सुना होगा, जय महाकाल, तो वो शिप्रा नदी जो है ये भी आके मिल जाती है चंबल में। तो चंबल पे हम थोड़ा सा एक बार फोकस दोबारा करते हैं आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए। अब हम सिर्फ चंबल पे फोकस करेंगे, ठीक है। ये रही चंबल। चंबल में ये मिल गई बनास, ये मिल गई काली सिंध, ये मिल गई पार्वती, और एक और मिलती है जिसकी हमने बात करी, वो है शिप्रा नदी। चंबल एकदम क्लियर हो जानी चाहिए अब। और बनास, काली सिंध और पार्वती मैं और जूम कर रहा हूं, तो ये हो गई पार्वती, ये हो गई बनास और ये हो गई काली सिंध। अब काली सिंध में और सिंध में क्या फर्क है? काली सिंध चंबल में मिलती है और सिंध सीधी जाके यमुना में मिल जाती है, ये फर्क है। तो अब हम गंगा की हमने दो तीन ट्रिब्यूटरी थी, यमुना खत्म है, यमुना में इससे ज्यादा और कुछ नहीं है, लेकिन आ, कुछ छोटी छोटी नदियां हैं जिन पे हम एक बार नजर डाल लेते हैं। तो मैंने आपको बताया था गंगा नदी में ऊपर से तीन नदियां नेपाल से आके मिलती हैं, घाघरा, कोसी और गंडक। तो गंडक जो नदी है ये निकलती कहां से है? ये नेपाल और तिब्बत के बॉर्डर से निकलती है, फिर ये नीचे की तरफ आती है, दक्षिण की तरफ भारत में आती है, धौलागिरी और अन्नपूर्णा पहाड़ों के बीच में बहती है। ये एक एमसीक्यू में आ चुका है कि कौन सी नदी है जो धौलागिरी और अन्नपूर्णा, अन्नपूर्णा बहुत ऊंचा पर्वत है नेपाल में, तो धौलागिरी और अन्नपूर्णा के बीच में कौन सा नदी बहती है? तो आंसर है गंडक नदी। और ये गंगा में मिल जाती है। अच्छा, ये गंगा में तो मिलती है, घाघरा, कोसी और गंडक तीनों मिलती हैं, तो गंडक किस जगह पे मिलती है? ये बिहार के सोनपुर में मिलती है। क्लियर? गंडक हो गया। अब कोसी देख लेते हैं और घाघरा देख लेते हैं। घाघरा नदी को हम करनाली भी बोलते हैं, करनाली भी बोलते हैं। ये तिब्बत के हिमालय से निकलती है, नेपाल, नेपाल तिब्बत बॉर्डर जो है, तो ये नेपाल से भारत आ रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि नेपाल से ही निकल रही हैं, ये तिब्बत से ही निकलती हैं, तिब्बत के पहाड़ों से ही निकलती हैं। तो तिब्बत से बहुत सारी नदियां निकलती हैं। गंडक और घाघरा भी इनका उद्गम तिब्बत से होता है, फिर ये तिब्बत से भारत डायरेक्टली नहीं आती, ठीक है, सतलुज की तरह सीधी तिब्बत से भारत नहीं आती, ये पहले नेपाल जाती है, वहां से फिर बिहार आती हैं। तो फिर है घाघरा नदी, ये मापचुंगो नाम का एक ग्लेशियर आता है, मापचुंगो का हिमनद वहां से निकलती है तिब्बत से, फिर ये नेपाल जाती है। हाँ, घाघरा नदी की एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि घाघरा नदी की एक सहायक नदी है सरयू नदी। आपने सुना है अयोध्या सरयू नदी के किनारे है, तो वो सरयू नदी घाघरा में जाके मिलती है। तो घाघरा नदी की एक उपनदी या सहायक नदी है सरयू नदी, और अयोध्या जो है वो इसी के किनारे है। और याद रखिए, अगर हम लेंथ की बात करें, लेंथ लंबाई, तो गंगा की सबसे बड़ी उपनदी कौन सी है? यमुना, और दूसरे नंबर पे है घाघरा। और अगर पानी की बात करूं तो मैं आपको कह सकता हूं घाघरा में यमुना से ज्यादा पानी है। अब कोसी की बात करते हैं। देखो कोसी तो बिहार में, बिहार का अतिशोक बोलते हैं, सौरो ऑफ बिहार बोलते हैं इसे, ठीक है, बिहार का अतिशोक, क्योंकि वैसे तो ये सारी नदियां जो नेपाल से आ रही हैं ये दक्षिण में आ रही हैं भारत में, तो काफी तबाही मचाती हैं, क्योंकि पानी एकदम से बहुत इनमें बढ़ जाता है और फिर ये बिहार में आती हैं तो पूरी फसल बर्बाद कर देती हैं। तो कोसी नदी जो है वो उसको सप्तकोशी भी बोलते हैं, क्योंकि कोसी में सात नदियां मिलती हैं, इनके नाम आपको याद नहीं रखने, ये, ये सात नदियां हैं जो कोसी में मिलती हैं, तो इसे सप्तकोशी भी बोलते हैं। और फिर ये गंगा में मिल जाती है बिहार के कटिहार डिस्ट्रिक्ट में। एक छोटी सी नदी है, छोटी मतलब उतनी छोटी भी नहीं है, रामगंगा। तो गंगा नदी जब बहती है, गंगा का हमने मैप याद करी है, उत्तराखंड से आ रही है यूपी में, तो वहां एक नदी मिलती है कन्नौज में, कन्नौज एक जगह है यूपी में, वहां पे गंगा में एक नदी मिल जाती है जिसका नाम है रामगंगा। इनफैक्ट अगर क्वेश्चन आए कि बड़ी नदियों में, जो बड़ी नदियां गंगा में मिल रही हैं, वैसे तो हजारों नदियां हैं जो गंगा में मिलती हैं, लेकिन बड़ी नदियों में सबसे पहली नदी कौन सी है जो गंगा में मिलती है? क्या गोमती है? नहीं, वो है रामगंगा। तो रामगंगा पहली बड़ी नदी है जो गंगा में मिलती है।
फिर ये कुछ और नदियां हैं, दामोदर, दामोदर आ, मैंने आपको बताया था, दामोदर आपको बता देता हूं, दामोदर इंपॉर्टेंट हो सकती है। देखिए गंगा की बात करते हैं तो ये गंगा आ गई, गंगा आ गई, बिहार में गई, झारखंड को छुआ और बंगाल में आ गई, और ये फिर दो पार्ट्स में बट गई। ये गंगा है। अब इस, इस जगह पे फोकस करते हैं, ये जगह कौन सी है जहां से ये गंगा दो पार्ट में बट गई? ये है फरक्का बैरेज, फरक्का। और ये नीचे जो है नदी, ये कौन सी हो गई? हुगली। और ये हो गई पद्मा, पद्मा बांग्लादेश में गंगा को पद्मा बोलते हैं। अब यहां पे ये हुगली है जिसके किनारे कोलकाता है, हुगली में आके एक नदी मिलती है, इसे बोलते हैं दामोदर। तो दामोदर नदी गंगा में नहीं मिल रही, दामोदर हुगली में मिल रही है, दामोदर हुगली में मिल रही है। तो दामोदर नदी जो है बंगाल में भारी तबाही मचाती है, इसलिए इसे बोलते हैं सौरो ऑफ बंगाल, यानी बंगाल का अतिशोक कौन सी है? बंगाल का अतिशोक है दामोदर नदी। तो ये है दामोदर नदी। और इसके बाद सरयू हमने देख लिया है, सरयू जो है वो घाघरा से, घाघरा में जाकर मिल जाती है, घाघरा की ट्रिब्यूटरी है, उसको हम देख चुके हैं। फिर महानंदा, हाँ महानंदा भी एक नदी है, बंगाल के लिए बहुत जरूरी है महानंदा। आपने, आप कभी बंगाल का मैप देखिए, बंगाल का अगर आप मैप देखेंगे, यहां पे मैं आपको दिखाता हूं बंगाल की शेप कैसी है। ये बंगाल है, यानी रफली मैं अगर बंगाल देखूं तो बंगाल कुछ ऐसा है, ऊपर एक छोटा सा पार्ट है, ठीक है, फिर एक ये ऐसे है और फिर ये नीचे एक बड़ा पार्ट है, ठीक है। ये इसको बोलते हैं महानंदा कॉरिडोर। और ये जो एरिया है पूरा, ये जो अलीपुरद्वार और दार्जिलिंग और सिलीगुड़ी वगैरह, ये ये वाला एरिया है, ये चिकन नेक ऑफ इंडिया समझते हैं आप। ये जो एरिया है ये दार्जिलिंग कलिम्पोंग वगैरह हो गए, ठीक है, फिर ये अलीपुरद्वार और ये सब हो गए, यहाँ पे कूच बिहार वगैरह। फिर ये यहाँ पे नीचे ये जो एरिया है जो बड़े वाले एरिया को जोड़ता है, तो ये जो है इसको बोलते हैं, मैं इसको शेड कर रहा हूं, ये है महानंदा कॉरिडोर। तो महानंदा नदी भी गंगा में आके मिल जाती है, महानंदा नदी भी गंगा में आके मिल जाती है। और सोन नदी, सोन अमरकंटक से निकल के नीचे से आके गंगा में मिल जाती है। कई बुक्स लिखती हैं कि सोनपुर में ही मिलती है, इसलिए उसे सोनपुर बोलते हैं बिहार में। अब गोमती की बात करते हैं, बहुत आसान है। तो ये मेन गंगा है, मेन गंगा की धारा, ठीक है। गोमती अब बना देता हूं, ये गोमती है, ये एकदम नेपाल बॉर्डर से आ रही है, ये नेपाल है, नेपाल बॉर्डर पे पीलीभीत है, यूपी का पीलीभीत आप जानते हैं, तो पीलीभीत से आ रही है गोमती। वैसे गोमती नदी को ऋषि वशिष्ठ की बेटी बोलते हैं, एक ऋषि हुआ करते थे ऋषि वशिष्ठ, तो ऋषि वशिष्ठ की बेटी है गोमती। और ये फिर पीलीभीत से आती है, फिर ये पीलीभीत में निकलती कहां से है? फुलर झील। तो ये पीलीभीत के पास, पीलीभीत से लगभग 30 किलोमीटर दूर है फुलर झील। फुलर झील से निकलती है गोमती नदी। फिर गोमती नदी दक्षिण की तरफ आती है, दक्षिण और पूर्व की तरफ बहती है और गंगा में जाके मिल जाती है गाजीपुर में, गंगा में जाके मिल जाती है गाजीपुर में। तो उसके बाद हिंडौन नदी बहुत ही छोटी सी नदी है, हिंडौन नदी, काली नदी, ये सब वेस्टर्न यूपी में बहती हैं और ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं यमुना की। यमुना में मिलती है हिंडौन नदी, ये जो मुजफ्फरनगर को क्रॉस करती है, ठीक है, मुजफ्फरनगर को क्रॉस करके ये बेसिकली सीजनल है, आधे टाइम तो ये सूखी रहती है, बट ठीक है कई बार पानी ज़्यादा हो जाता है, बारिश आ जाती है तो ये बहने लग जाती है। फिर ये गंगा और यमुना के बीच में बहती है लगभग 400 किलोमीटर, फिर ये मुजफ्फरनगर में जाती है, मेरठ, बागपत, गाजियाबाद, नोएडा, ग्रेटर नोएडा होते हुए दिल्ली जाके यमुना में मिल जाती है हिंडौन नदी। फिर एक और छोटी सी नदी है जिसके किनारे मुजफ्फरनगर है, मुजफ्फरनगर यूपी में काली नदी के किनारे है। ये भी बस बहुत छोटी सी नदी है, ये भी बस यमुना में जाके मिल जाती है। सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, गाजियाबाद वगैरह में क्रॉस करके ये यमुना में मिल जाती है। फिर केन और बेतवा, केन और बेतवा यमुना की ट्रिब्यूटरी हैं, हम देख चुके हैं इन्हें। केन नदी जो है ये पन्ना नेशनल पार्क से भी क्रॉस करती है, और बेतवा जो नदी है ये आ, ये मध्य प्रदेश में होशंगाबाद के पास से निकलती है, फिर ये ओरछा वगैरह जाती है और उसके बाद ये पूरा जो मालवा प्लेट्यू एरिया है वहाँ पे जाती है। और केन नदी के ऊपर केन नदी माल पन्ना नेशनल पार्क को क्रॉस करती है, और जो बेतवा नदी है वो एक डैम बनाती है जिसका नाम है माता तिला डैम, माता तिला डैम। फिर एक छोटी सी नदी और है टॉन्स नदी। आप भूल ना जाएं तो मैं एक बार आपको मैप में दोबारा दिखा देता हूं, ये कहीं आप कहें ये बेतवा वगैरह कहाँ है, तो पहले मैं मेन यमुना बना देता हूं। अब ये मेन यमुना है, तो यमुना में चंबल हम देख चुके हैं डिटेल में, बेतवा, और ये यहाँ पे एक केन नदी है, तो बेतवा और केन ये वाली है, ठीक है, तो बेतवा और केन की हम बात कर रहे थे। फिर एक दो तीन और छोटी छोटी नदियां हैं, नाम बस याद रख लो। साई नदी, साई नदी जो है ये गोमती में मिल जाती है जाके। एक नदी और है रेत नदी, आर ई टी एच, रेत, रेत भी गोमती में मिल जाती है जाके, ठीक है। फिर एक नदी है राप्ती, राप्ती तो ये घाघरा में मिल जाती है राप्ती नदी, ये यूपी में है। फिर रिहांड नदी है एक छोटी सी, रिहांड नदी, रिहांड नदी पे रिहांड डैम भी है। रिहांड नदी जाके सोन में मिल जाती है, सोन जाके गंगा में मिल जाती है, ठीक है। तो बस नाम याद रख लो। रिहांड, आपने रिहांड में गोविंद वल्लभ पंत सागर सुना होगा, रिहांड डैम सुना है सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में, ये बुंदेलखंड वाला इलाका आ गया फिर से, सोनभद्र वगैरह। फिर करमनासा नदी है एक छोटी सी, ये सीधी गंगा में आके मिल जाती है, छोटी सी नदी है करमनासा, बस कभी एमसीक्यू में ना पकड़ लें कि करमनासा नदी किस में जाके मिलती है, तो ये गंगा में जाके मिल जाती है। टॉन्स यमुना में मिल जाती है, हिंडौन काली यमुना में मिल जाती है, तो उस तरह से भी आप याद कर सकते हैं। चलो अब कुछ एमसीक्यूज कर लेते हैं। कौन सी नदी को सिंगी खंबन बोलते हैं तिब्बती भाषा में, या शेर का मुंह? सिंगी खंबन बोलते हैं सिंधु नदी को, इंडस नदी को, ठीक है, इंडस नदी को बोलते हैं। और फिर इनमें से कौन से राज्य में चंबल नदी फ्लो नहीं करती? ठीक है, चंबल नदी तीन राज्यों में फ्लो करती है, मैंने बताया था, यूपी में, एमपी में और राजस्थान में। तो यूपी, एमपी, राजस्थान, गुजरात में नहीं करती, तो आंसर हो गया गुजरात।
फिर यह है कि इनमें से कौन सी नदी है सबसे लंबी नदी जो अरब सागर में गिरती है, ठीक है। इंडस, इंडस अरब सागर में गिरती है, बिल्कुल। नर्मदा, तापी ये भी अरब सागर में गिरती है। लूनी, लूनी कहीं नहीं गिरती, लूनी तो जमीन पे ही खत्म हो जाती है, अरब सागर से मिल ही नहीं पाती। इनलैंड रिवर बोलते हैं ऐसी नदियों को जो जमीन पे ही खत्म हो जाती हैं। तो कौन सी सबसे लंबी नदी है जो अरब सागर में मिलती है? इंडस। इंडस नर्मदा और तापी से लंबी है, तो आंसर हो गया इंडस। फिर इन, इनमें से कौन सी इंडस की ट्रिब्यूटरी नहीं है? इंडस की उपनदी या सहायक नदी नहीं है, ठीक है। श्योक है, गिलगिट है, जंस्कार है, लूनी, लूनी नहीं है, तो आंसर हो गया लूनी। झेलम नदी और चेनाब नदी आपस में कहां पे मिलती हैं, किस जगह पे मिलती हैं? वुलर लेक, रोपड़, हरिके या ट्रिमू। तो झेलम और चेनाब मिलती हैं ट्रिमू में, तो आंसर है डी ट्रिमू। किस नदी को चंद्रभाग नदी बोलते हैं? चंद्र और भाग, सूर्यताल और चंद्रताल से निकल के जो नदियां मिलती हैं, तो यह है चेनाब नदी, तो आंसर है चेनाब। फिर इनमें से सही क्रम में लगाइए, ये पांचों प्रयाग दे दिए, जो रुद्र प्रयाग, विष्णु प्रयाग, देव प्रयाग, कर्ण प्रयाग, ये सब दे दिए, तो ये क्रम में आप लगा ही सकते हैं। तो सबसे पहले जो अलकनंदा नदी है वो मिलती है धौली गंगा से, ये मिलन होता है विष्णु प्रयाग में, ठीक है। तो विष्णु प्रयाग सबसे पहले होगा, तो इसी में आंसर आ गया ऑप्शन ए। पहले विष्णु प्रयाग, फिर नंद प्रयाग, फिर कर्ण प्रयाग, फिर रुद्र प्रयाग और आखिर में आता है देव प्रयाग। फिर मठ भांगा नदी, ये बॉर्डर बनाती है कौन से कंट्री के साथ? भारत का। मठ भांगा नदी जो है ये भारत और बांग्लादेश का बॉर्डर वहां पे फ्लो करती है। फिर इनमें से कौन सी नदी ऐसी है जो जिसका उद्गम, जिसका स्रोत भारत के बाहर है, ठीक है। रावी, ब्यास, सतलुज या चेनाब, तो आंसर आसान है सतलुज। सतलुज नदी कैलाश मानसरोवर के पास से निकलती है, फिर शिपकिला पास में से घुस के भारत आती है। इनमें से कौन सी गंगा की सहायक नदी नहीं है? ओके, गोमती, गोमती तो है, गंडक है नेपाल से आती है, कोसी, कोसी भी है, चंबल, चंबल नहीं है, चंबल यमुना में मिलती है। फिर इनमें से कौन सी नदी है जो ट्रांस हिमालयन नदी है? ट्रांस हिमालयन समझते हैं, हिमालय के ऊपर, यानी या तो लद्दाख के पहाड़ या काराकोरम के पहाड़ या, या कैलाश के पहाड़, इनमें से अगर कोई निकलेगी तो वो ट्रांस हिमालयन रिवर हो गई। तो कैलाश मानसरोवर के पहाड़ों से निकलती है सतलुज, तो आंसर हो गया सतलुज। फिर फ्रेश वाटर डॉल्फिन कहां मिलेगी? ये देखो, ये अलग तरह की डॉल्फिन होती है जिसे बोलते हैं फ्रेश वाटर डॉल्फिन। मैं इंडस डॉल्फिन की बात नहीं कर रहा जो ब्यास नदी में मिलती है, मैं फ्रेश वाटर डॉल्फिन की बात कर रहा हूं। आगे स्नाउट होता है जिसमें दांत लगे होते हैं, जिससे मछली खाते हैं ये भी, ठीक है। तो फ्रेश वाटर डॉल्फिन मिलेगी गंगा में। आपने एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सुनी है, विक्रमशिला? विक्रमशिला जो डॉल्फिन सेंचुरी है, गैंगेटिक डॉल्फिन बोलते हैं इसे, क्योंकि ये सिर्फ फ्रेश वाटर में मिलती है गंगा के। गैंगेटिक डॉल्फिन विक्रमशिला भागलपुर में है, बिहार में। तो आ, आंसर हो गया गंगा नदी। गंगा नदी में मिलती है फ्रेश वाटर डॉल्फिन। सियाचिन नदी का जब आ, सियाचिन ग्लेशियर जब पिघलता है तो कौन सी नदी बनती है? तो नदी है नुब्रा। फिर ये नुब्रा जाके मिल जाती है श्योक में, और ये श्योक फिर जाके मिल जाती है इंडस में।
तो ये था हमारा rivers of india का भाग एक। बहुत जल्दी लेकर आऊंगा भाग दो और भाग तीन। इसको अच्छे से पढ़िए, एकदम पूरी आप दिल लगा के इसे पढ़िए। और मैं आपको एक बार सबसे पहले जो मैंने आपको फोटो दिखाई थी, एक बार मैं उसको दिखाना चाहूँगा, जिससे आपका भय अब कम काफ़ी हो जाएगा। तो ये जो अंडरस्टैंडिंग है ये नहीं मिलती कहीं भी, जो इस वीडियो मैंने आपको दी है। देखिए अब ये जो इतना डरावना लग रहा था, सडनली आपको उतना डरावना नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि हमने अब कवर कर लिया है। मैं उस एरिया को कलर कवर कर दूंगा जो हमने कवर कर लिया है। तो ये देखिए, ये इंडस है, हमने इसे कवर कर लिया है। ये पांचों झेलम, चेनाब और ये हमने इनको कवर कर लिया है। तो मैं इसे शेड कर रहा हूँ, ठीक है, शेड कर रहा हूँ, ठीक है। फिर ये गंगा, यमुना, ये सब मैंने इनको कर लिया है। चंबल, बनास, बेतवा सब हो गया है। घाघरा, गोमती, गंडक, कोसी सब हो गया है। ये गंगा नदी का पूरा गंगा बेसिन हमने गंगा रिवर सिस्टम कवर जो है वो कर लिया है। यमुना भी कवर कर लिया है। यानी कि आप देख सकते हैं लगभग एक चौथाई कह सकता हूं, रफली एक चौथाई भारत मैंने कवर कर लिया है। अभी जो बची हैं तो भाग दो में हम क्या पढ़ेंगे? भाग दो में हम पढ़ेंगे ब्रह्मपुत्रा, ईस्ट नॉर्थ ईस्ट की नदियां पढ़ेंगे, लोहित नदी और ये क्या नाम जो सिक्किम से निकलती है, तीस्ता नदी, तीस्ता, ते तीस्ता भी पढ़ेंगे, ब्रह्मपुत्रा की, ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम पढ़ेंगे पूरा। फिर ये छोटी छोटी नदियां पढ़ेंगे, लूनी, साबरमती, माही, और फिर हम पढ़ेंगे नर्मदा और तापी, सेंट्रल इंडिया की नदियां।
क्योंकि हम इसमें ब्रह्मपुत्रा की बात कर रहे करेंगे तो मैं चाहता हूं कि आप एक बार नॉर्थ ईस्ट को अच्छे से देख लो, क्योंकि अगर आपको नॉर्थ ईस्ट पता नहीं होगा तो फिर ब्रह्मपुत्रा उतनी अच्छी समझ में नहीं आएगी। और मैं आपको बड़े आराम से समझा देता हूँ कि नॉर्थ ईस्ट को याद कैसे करना है, नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य हैं उन्हें याद कैसे करना है। नॉर्थ ईस्ट में आठ राज्य हैं, ये सारे अलग अलग रंगों में हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। अच्छा, अरुणाचल सबको पता होता है क्योंकि आप जानते हैं अरुणाचल सबसे पूरे भारत में सबसे पहले सूरज कहाँ निकलता है, जो भारत के सबसे पूर्व में है, तो अरुणाचल सबको पता होता है कि अरुणाचल ये है, राइट। और सिक्किम सबको पता होता है क्योंकि ये बिल्कुल अलग है, सिक्किम पश्चिम बंगाल के ऊपर है, तो सिक्किम का बॉर्डर भारत में सिर्फ पश्चिम बंगाल से लगता है और किसी से नहीं लगता। बाकी सिक्किम का बॉर्डर यहाँ पे नेपाल से लगता है और यहाँ पे भूटान से लगता है, ठीक है। ये भूटान है, ये जो कंट्री आप देख रहे हैं बीच में, ये ये कंट्री भूटान है। अब ये असम है, अरुणाचल प्रदेश के एकदम नीचे ये जो मैं कलर कर रहा हूं ये असम है। तो असम का बॉर्डर यहाँ पे लगता है भूटान से, यहाँ लगता है बांग्लादेश, ये बांग्लादेश है, बांग्लादेश से लगता है दो जगह, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। फिर असम का बॉर्डर जितने भी नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं सिक्किम छोड़ के सबसे लगता है। अरुणाचल, यहाँ पे नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, और ये नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम को याद रखने का तरीका है नमामि। एक योजना है गंगा की सफाई के लिए नमामि गंगे, तो ना मा मी, ना से नागालैंड, एम ए से मणिपुर और फिर मिजोरम एम आई। फिर ये जो बादल जैसा दिख रहा है आपको, ये मेघालय है। जब याद है बचपन में हम बादल की शेप बनाया करते थे, कोई कहता था बादल बनाओ तो हम ऐसे बनाते थे बादल, राइट, ऐसे। तो ये बिल्कुल बादल जैसा ही है ये शेप ऑलमोस्ट। ये जो है ये है मेघालय, मेघ मतलब ही होता है बादल, मेघालय। फिर बचा एक और वो है त्रिपुरा, वो ये है बांग्लादेश से बॉर्डर लगता है इसका, सिर्फ अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर एक, एक कंट्री से लगता है त्रिपुरा का, और वो लगता है
बांग्लादेश से, तो ये है त्रिपुरा। तो ऐसे नॉर्थ ईस्ट आप याद रख सकते हैं, कोई उतना मुश्किल नहीं है। कोई भी डाउट है तो आप यहीं पे वीडियो को रोक दीजिए और इसको अच्छे से पहले प्रैक्टिस कर लो, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। अब आते हैं ब्रह्मपुत्रा पे, आज का वीडियो शुरू करते हैं। और पहले मैं आपको कंसेप्ट क्लियर कर दूं कि भाई ब्रह्मपुत्रा जो है उसका वो कहाँ से कहाँ फ्लो करती है। तो ये बहुत ही सिंपल रिप्रेजेंटेशन है ब्रह्मपुत्रा नदी का, और इसको हम डिटेल में स्टडी करेंगे, लेकिन पहले एक सिंपल रिप्रेजेंटेशन जरूरी होता है। देखिए ये है तिब्बत, तिब्बत, ठीक है, तिब्बत में ये है कैलाश मानसरोवर के पहाड़, कैलाश पहाड़ मानसरोवर हो गया। मानसरोवर के पास से ब्रह्मपुत्रा निकली, मानसरोवर से नहीं निकली, मानसरोवर के पास से निकली। मानसरोवर के पास से तीन नदियां निकलती हैं, सिंधु, फिर जो शिपकिला पास ट्रैवल करके इंडिया आती है, यानी कि आ, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे सतलुज नदी की, सतलुज नदी शिपकिला पास से निकल के, और तीसरी ब्रह्मपुत्रा। अब ये जो ब्रह्मपुत्रा है, देखिए ध्यान से देखिए, अब इसका रूट क्या है, बड़ा आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। ये इसका रूट है सबसे पहले, अच्छा आपके राइट हैंड साइड में ईस्ट होता है, लेफ्ट हैंड साइड में वेस्ट होता है। कोई कभी डाउट आए वेस्ट ईस्ट में तो समझ जाइए, क्योंकि ये नॉर्थ ईस्ट है, राइट, ये जो भारत का एरिया है नॉर्थ ईस्ट है, तो हम ईस्ट की, ईस्ट मतलब आपके राइट में। तो यहां से ये पूर्व की तरफ, पहले दक्षिण की तरफ गई थोड़ा सा, फिर ये पूर्व यानी ईस्ट की तरफ बह रही है, बह रही है, बह रही है, उसके बाद थोड़ा सा नॉर्थ की तरफ, और फिर ये घूम गई और भारत में आ गई। यानी अभी तक तो गंग, जो ब्रह्मपुत्रा है वो यहां से लेके इस पॉइंट से लेके और इस पॉइंट तक तिब्बत में ही बह रही है, चाइना में ही बह रही है, लेकिन उसके बाद वो इंडिया एंटर कर गई। अच्छा, इंडिया जब एंटर करी, यहां से घूम गई, तो कहां से घूमी? तो यहां पे एक पहाड़ है, इस पहाड़ को बोलते हैं नमचा बरवा। ये पहाड़ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत आता है। नमचा बरवा का जो पहाड़ है, इसके यहां से गॉर्ज में, गॉर्ज मतलब पहाड़ के अंदर जो छेद होता है उसे गॉर्ज बोलते हैं, G O R G E। तो अगर ये पहाड़ है तो इसके ही अंदर से गॉर्ज बना के वो भारत की तरफ घूम जाती है, इसके अंदर से ही एक छेद है, वहां से भारत की तरफ घूम जाती है। तो ये नमचा बरवा का पहाड़ है, यहां से वो घूम गई और भारत आ गई। अब भारत कहाँ आएगी? ऑब्वियसली भारत अरुणाचल में आएगी सबसे पहले, तो ये ऊपर अरुणाचल है, फिर ये अरुणाचल को क्रॉस करी करी करी, फिर आ गई असम में, फिर असम को पूरा ट्रेवल करके यहां से, अब ध्यान से देखिए ये मेघालय है, ये जो देख रहे हैं बादल जैसा, ये मेघालय है, ये मेघालय में नहीं जा रही है, ये ऊपर ही थोड़ा सा मेघालय से दूर है, तो ये असम को क्रॉस करके और फिर ये घुस गई बांग्लादेश, और फिर ये, ये यहां से गंगा आती है, तो ये गंगा से मिली और फिर ये दोनों मिलके गिर गई पश्चिम बंगाल की खाड़ी में।
वेरी वेरी इजी, ठीक है। ब्रह्मपुत्रा जो है पहले यहाँ से दक्षिण की तरफ, फिर पूर्व की तरफ गई, पूर्व की तरफ चलती रही, हल्का सा नॉर्थ की तरफ गई, फिर पहाड़ में गॉर्ज बना के घूम गई इंडिया की तरफ, अरुणाचल गई, अरुणाचल से गई असम में, असम को ट्रैवल करा, फिर बांग्लादेश घुस गई, फिर गंगा के साथ मिल गई, मेघना, मेघना बना दिया और फिर गिर गई पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल में। कोई डाउट यहां तक? तो ये आई अरुणाचल में, ठीक है, रफली बना रहा हूं ये, एकदम एग्जैक्ट नहीं बना रहा हूं। अरुणाचल में आई, यहां से ये नमचा बरवा का पहाड़ है, यहां से आई अरुणाचल में आई, फिर ये असम को ऐसे क्रॉस करी, फिर ये बांग्लादेश में घुस गई, फिर ये नीचे आके बे ऑफ बंगाल में गिर गई। ये है ब्रह्मपुत्रा, इतना सिंपल है, ठीक है। अब यहां पे इसकी दो तीन ट्रिब्यूटरी दिखाई है मैंने, जैसे मनास, तीस्ता, बराक। ये बराक नदी देखिए, ये बराक नदी मणिपुर, नागालैंड, असम, मिजोरम यहाँ पे बह रही है, ये अरुणाचल में नहीं बह रही, ठीक है, ये नीचे से आ रही है, ये इस तरफ से आ रही है। अब एक बात देखिए, ये ब्रह्मपुत्रा नदी जो है, मैं इस एरिया को जूम कर रहा हूं, तो ये ब्रह्मपुत्रा नदी ऐसे बह रही है। ब्रह्मपुत्रा नदी की दिशा क्या है? इस तरफ, यानी वेस्ट की तरफ, इस, इस एरिया में सिर्फ, ठीक है, इस एरिया में इस तरफ बह रही है। यानी कि अगर मैं नाव में बैठा हूं और मैं ब्रह्मपुत्रा नदी जैसे जैसे वो जा रही है वैसे वैसे ही जा रहा हूं, क्योंकि ऑब्वियसली मैं नदी के साथ ही तैर सकता हूं, नदी के उल्टा तो तैर नहीं सकता, नदी के उल्टा तो मैं नाव को चला नहीं सकता। तो अब मेरे लेफ्ट साइड में यानी ये एरिया है, ठीक है, यानी कि जो ब्रह्मपुत्रा, ब्रह्मपुत्रा का जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, जो जो नदियां आके मिल रही हैं यहां से नीचे से, वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हो गई, और मेरा राइट हैंड इस तरफ पड़ेगा, तो जो यहां से आके मिलेंगी, ठीक है, इस एरिया से आके, जैसे कि ये मनास है, तीस्ता है, ये सब क्या है, ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। तो लेफ्ट बैंक हो जाएंगी जो नीचे से आके मिल रही हैं, ठीक है, और राइट हो जाएंगी जो ऊपर से आके मिल रही हैं। यहां पे एक और बड़े अच्छे से दिखाया हुआ है ये, इसमें, यहां से ये देखिए, ये आई यहां से, और ये, ये वो एरिया है जहां पे वो बांग्लादेश में एंटर कर रही है, ठीक है। ये मेघालय है तो मेघालय में बिल्कुल भी नहीं एंटर करती, मेघालय के ऊपर से चली जाती है, और ये बांग्लादेश में आ गई। फिर ये गंगा वाली धारा है, फिर ये मिल गई, और गंगा को क्या बोलते हैं, गंगा को क्या बोलते हैं बांग्लादेश में, पद्मा। और ये ब्रह्मपुत्रा को क्या बोलते हैं बांग्लादेश में, जमुना। तो पद्मा मिल गई और जमुना मिल गई और बना ली मेघना। पद्मा और जमुना मिल गई, बना ली मेघना, और फिर ये मेघना के रूप में गिर गई बंगाल की खाड़ी में। ये सैटेलाइट है, सैटेलाइट फोटो भी दिखा देता हूं, हर तरह से आप अपनी तसल्ली कर लो, ठीक है। ये आई असम क्रॉस करके और ये आके ब्रह्मपुत्रा यहां से गंगा में मिल गई और फिर ये मेघना बनके बंगाल की खाड़ी में गिर गई। कोई डाउट? अब ये हमारा सबसे अच्छा फोटो है, सबसे अच्छा हमारा ये वो है डायग्राम।
इसमें क्योंकि ट्रिब्यूटरीज भी हैं, ठीक है, तो इससे आपको यह पता चल जाएगा कि गंगा की लेफ्ट बैंक, उसकी ब्रह्मपुत्रा की लेफ्ट बैंक और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है। अब मैं सबसे पहले यहाँ पे ब्रह्मपुत्रा बनाऊंगा, तो ब्रह्मपुत्रा मैं बना रहा हूँ, ठीक है, ब्रह्मपुत्रा मैं बना रहा हूँ, ये ब्रह्मपुत्रा है। और अब आप इसमें खुद देख के बता सकते हो कि भाई लेफ्ट बैंक से कौन मिल रहा है और राइट बैंक से कौन मिल रहा है। तो पहले लेफ्ट बैंक से बात करता हूं, तो सुबानसिरी सुपर इंपॉर्टेंट, सुबानसिरी नदी मिलती है कहां से, लेफ्ट बैंक से या राइट बैंक से? ये राइट बैंक के ऊपर, क्योंकि बहाव इस तरफ है, आप इस तरफ जा रहे हो ना, तो आपके लेफ्ट में ये पड़ेगा, तो मैं राइट बैंक ट्रिब्यूटरी बता रहा हूं, ठीक है। तो राइट बैंक में सबसे पहले ये है सुबानसिरी, फिर है भराली, ये भराली नदी को कामेंग नदी भी बोलते हैं, K A M E N G, Kameng, ठीक है। फिर उसके बाद जो, जो इंपॉर्टेंट है सबसे वही, वैसे तो हजारों नदियां होंगी छोटी छोटी जो मिलती हैं, उनके नाम भी हैं, लेकिन आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वो कराऊंगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है मनास। मनास आपने सुना होगा, मनास नेशनल पार्क सुना होगा, जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट है असम में, और भूटान में भी है मनास नेशनल पार्क, दो कंट्रीज में है। बस फर्क इतना है, भूटान में बोलते हैं royal Manas national park, India में बोलते हैं मनास नेशनल पार्क। तो मनास नेशनल पार्क असम में है और भूटान में है। फिर ये संकोश नदी बहुत इंपॉर्टेंट है, तीस्ता नदी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये सबसे important right bank tributaries Brahmaputra की कौन सी हैं? सुबानसिरी, फिर भराली यानी कामेंग, फिर मनास, फिर संकोश और तीस्ता, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। फिर अब आ जाते हैं राइट बैंक के बाद लेफ्ट बैंक पे। लेफ्ट बैंक वाली कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है? लेफ्ट बैंक से कौन कौन सी? तो लोहित बहुत इंपॉर्टेंट है, लोहित नदी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ पे दिखो इंपॉर्टेंट है, फिर यहाँ पे धानसिरी इंपॉर्टेंट है, कोपिली इंपॉर्टेंट है, बस यही है, ज्यादा नहीं है। तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी जो है उनमें लोहित, दिखो, धानसिरी और कोपिली। ब्रह्मपुत्रा अब आपको एकदम क्लियर हो जानी चाहिए। तो स्टडी करते हैं इसको। वैसे ब्रह्मपुत्रा नदी के दूसरे नाम क्या हैं? ब्रह्मपुत्रा नदी को हम बांग्लादेश में बोलते हैं जमुना, ठीक है, और तिब्बती भाषा में सांगपो बोलते हैं। कई जगह आप देखोगे तोसांगपो, बात एक ही है, स्वांगपो तोसांगपो, आपको जैसे प्रोनाउंस करना है आप कर लो। तोसांगपो का मतलब होता है द प्योरीफायर, यानी शुद्ध कर देने वाली नदी। तो इस नदी को तिब्बत में द प्योरीफायर बोला जाता है। ब्रह्मपुत्रा के नामों को लेके कई बार कंफ्यूजन होती है, तो वो मैं आपकी हमेशा के लिए क्लियर कर देता हूं। कैसे? अभी तो तिब्बत में बह रही है, पहले तिब्बत में बहने दो इसे। तो तिब्बत में इसका क्या नाम है? तिब्बत में इसका नाम है तोसांगपो, यानी शुद्ध कर देने वाली नदी, द प्योरीफायर. अब ये घुस गई यहां से नमचा परवा के यहां से घूम के अरुणाचल में। तो अरुणाचल में इसका क्या नाम है? ये अरुणाचल में आ गई।
अरुणाचल में इसको बोलते हैं, दो नाम है इसके, एक तो है दिहांग और एक है सियांग। ध्यान से सुनिए, दिहांग और सियांग, दिबांग नहीं, दिहांग, इनमें भी फर्क है। एक है दिबांग, दिबांग नहीं, दिबांग तो इसमें मिल रही है, ये नदी दिबांग है जो इसमें ब्रह्मपुत्रा में आके मिल रही है, ये तो सहायक नदी है दिबांग। मैं दिबांग की बात नहीं कर रहा, मैं दिहांग की बात कर रहा हूं। तो दिहांग और सियांग ये इसके नाम है अरुणाचल प्रदेश में। अब ब्रह्मपुत्रा जो है वो आ गई असम में, तो असम में इसको ब्रह्मपुत्रा बोलते हैं। यानी ब्रह्मपुत्रा को पहली बार मैंने ब्रह्मपुत्रा कहां बोला? ब्रह्मपुत्रा को मैंने असम में एंटर करने के बाद ब्रह्मपुत्रा बोला, उससे पहले तो इसके अलग-अलग नाम है। तिब्बत में इसका नाम है तो सांगपो, अरुणाचल में इसका नाम है दिहांग और सियांग। कोई डाउट? और असम में फिर ब्रह्मपुत्रा, फिर असम में ब्रह्मपुत्रा ही नाम है और कोई दूसरा नाम नहीं है। और फिर बांग्लादेश में जमुना। तो 2900 किलोमीटर लंबी ये नदी है, कैलाश के पहाड़ों के पास से निकलती है। अरुणाचल प्रदेश में इसको सियांग या दिहांग बोलते हैं। और उसके बाद फिर ये जब असम में आ जाती है तो फिर हम इसको ब्रह्मपुत्रा कहते हैं, राइट। अच्छा, अब अगर आपसे पूछें कि ये निकलती एग्जैक्ट कहां से है, तो भाई नदी इतनी बड़ी है तो यानी कोई ग्लेशियर होगा, कोई हिमनद होगा, राइट। हिमनद है। पहले ऐसा माना जाता था, पहले पुराना कंसेप्ट, कि भाई एक ग्लेशियर है जिसे बोलते हैं चेमादुंग युंग ग्लेशियर। जो ग्लेशियर था उसका नाम था चेमा युंगदुंग ग्लेशियर, वहां से निकलती है। लेकिन लेटेस्ट जो वो है, जो टेक्स्ट बुक्स कहती हैं, वो ये है कि आंगसी ग्लेशियर से निकलती है। कैलाश के पहाड़ों में कैलाश मानसरोवर के पास एक ग्लेशियर है जिसको बोलते हैं आंगसी, तो ये आंगसी से निकलती है, चेमा युंगदुंग से नहीं निकलती है, आंगसी ग्लेशियर से निकलती है। फिर ये फ्लो करती है तिब्बत में और फिर ये अरुणाचल प्रदेश में गॉर्ज के थ्रू आ जाती है। फिर ये फ्लो करती है असम वैली में एज ब्रह्मपुत्रा, ठीक है, एज ब्रह्मपुत्रा, और फिर ये बांग्लादेश में फ्लो करती है एज जमुना। फिर ये गंगा डेल्टा जो है उसमें मिल जाती है, गंगा नदी में पद्मा, पद्मा के साथ मिल जाती है, जो गंगा नदी का बांग्लादेश में नाम है। और फिर ये पद्मा से मिलने के बाद मेघना जो है उसके रूप में फिर ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो जो मैंने आपको समझाया है वही लिख दिया है, ठीक है। अच्छा, जब अरुणाचल में घुस रही थी तो इसका नाम था तोसांगपो। फिर अरुणाचल में, अच्छा मैंने आपको बताया था अरुणाचल में इसके दो नाम हैं, एक तो सियांग और एक दिहांग। दोनों में फर्क क्या है? फर्क है, फर्क ये है, अरुणाचल में जब ये पहाड़ों में रहती है तो हम इसे सियांग बोलते हैं, अरुणाचल में जब ये पहाड़ों में होती है तो सियांग बोलते हैं, जब ये जमीन पर उतर आती है तो इसे दिहांग बोलते हैं। बस इतना सा फर्क है।
पहाड़ों में सियांग, जमीन पे दिहांग। उसके बाद फिर ये इसमें सबसे पहली नदी जो मिलती है वो है दिबांग। तो दिहांग और दिबांग में कंफ्यूज मत होना। वैसे आपको बता दूं, ये दिबांग नदी जब मिलती है, क्योंकि वहां पे तो दिहांग बोलते हैं, तो यहीं पे इसका एक बायोस्फीयर रिजर्व है जिसका नाम है Dihang Dibang biosphere reserve. Biosphere reserve समझते हैं आप? नहीं तो मेरा लेक्चर देखिए जो Static gk में लेक्चर नंबर पाँच या छः, जिसमें बायोस्फीयर रिजर्व पढ़ाया हुआ है डिटेल में, ठीक है। सारे बायोस्फीयर रिजर्व एकदम अच्छे से डिटेल में पढ़ाए हैं, वो जाके देखिए कि बायोस्फीयर रिजर्व क्या होता है। तो दिबांग दिहा, दिहांग दिबांग बायोस्फीयर रिजर्व, अब इसमें आपको समझ में आ गया कि दिबांग क्या है और दिहांग क्या है। दिहांग तो ब्रह्मपुत्रा का ही नाम है और दिबांग एक नदी है जो उसमें आके मिल जाती है। फिर यहाँ पे लोहित नदी भी इसमें मिलती है, हम डायग्राम में देख चुके हैं इन सब नदियों को। लोहित नदी जो है वो मिलती है इसे। और Assam, after entering Assam it is called Brahmaputra. Assam में जब ये एंटर करती है तो एक बहुत बड़ा परिवर्तन होता है इसमें, ये नदी बहुत फैल जाती है, काफ़ी चौड़ी हो जाती है, ठीक है ना। ब्रह्मपुत्रा नदी बहुत चौड़ी हो जाती है जब ये असम में घुसती है। उसके बाद इसमें बहुत सारी नदियां आके मिलती हैं, सुबानसिरी, भराली, धानसिरी, मानास, ये बहुत सारे नाम है, संकोश वगैरह नदियां मिलती हैं इसमें। और जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं और राइट बैंक दोनों हम मैप में देख चुके हैं। क्लियर? तो एक बार फटाफट देख लेते हैं ब्रह्मपुत्रा को फाइनली लास्ट बार। ये ब्रह्मपुत्रा है जी, ये ब्रह्मपुत्रा है। कौन कौन सी नदियां मिल रही हैं? पहले राइट बैंक से शुरू करते हैं, ऊपर वाले से। तो सुबानसिरी, भराली, बार नदी, मनास, संकोश और तीस्ता। और लेफ्ट बैंक धानसिरी, कोपिली, दिखोऊ, बूढ़ी दिहिंग, लोहित और दिबांग। कोई डाउट? अब यहां पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज होती है जब वो असम में घुसती है। मैंने आपको बताया ये असम है, ठीक है, ये असम है, ये असम की बाउंड्री है अरुणाचल के साथ। तो जब वो असम में घुसती है तो थोड़ी बड़ी हो जाती है। अब ये जो डिस्ट्रिक्ट है ये डिब्रूगढ़ है, ये जो डिस्ट्रिक्ट है ये डिब्रूगढ़ है, और ये वाला डिस्ट्रिक्ट है लखीमपुर। तो जब डिब्रूगढ़ और लखीमपुर के बीच में, डिब्रूगढ़ और लखीमपुर के बीच में नदी दो हिस्सों में बट जाती है। तो नदी दो हिस्सों में बट जाती है, कैसे? एक ऐसे और एक ऐसे, यानी एक नॉर्थ वाली धारा और एक साउथ वाली धारा, एक नॉर्थ वाली धारा, एक साउथ वाली धारा। तो कैसे इसको वो करें, मैं थोड़ा इसको बड़ा करके दिखाता हूं। इधर ध्यान दीजिए, ये नदी आई, ये ऐसे बट गई, ऐसे ऐसे, और फिर ये दोबारा मिल गई। अब ये जो नॉर्थ वाली धारा है इसको बोलते हैं खेरकुटिया, जो ये नॉर्थ वाली है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आइलैंड बन गया ना। ये नदी आई, ऐसे गई और ऐसे गई, तो बीच में जो जमीन है ये टापू बन गया, चारों तरफ से जमीन से घिरा है, इसे बोलते हैं माजुली।
क्या बोलते हैं इसे? माजुली। और ये एशिया का एशिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है, पूरे एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा रिवर रिवर आइलैंड क्यों? क्योंकि चारों तरफ से समुद्र से नहीं घिरा, ये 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 नदी से घिरा है। तो यानी कि ये आई, ठीक है, दो हिस्सों में बटी और फिर मिल गई दोबारा। तो ये बीच में जो आइलैंड क्रिएट हुआ, अब तो ये आइलैंड इतना बड़ा है कि इसे अलग से डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया है, और ये है माजुली। ये देखिए, ये पूरा डिस्ट्रिक्ट है, माजुली डिस्ट्रिक्ट। तो ये नॉर्थ वाले को बोलते हैं खेरकुटिया और साउथ वाले को बोलते हैं मेन ब्रह्मपुत्रा चैनल, ठीक है। और फिर ये 100 किलोमीटर के बाद दोबारा मिल जाती हैं, कोई दिक्कत नहीं है, दोबारा मिल जाती हैं, लेकिन आइलैंड बना दिया और उसका नाम है माजुली। अब आगे बढ़ते हैं। फिर ये बांग्लादेश में जब जाती है तो बांग्लादेश में ये तीस्ता नदी से मिलती है, और ये तीस्ता नदी जो है ये भारत में सिक्किम से निकलती है, ठीक है। तीस्ता नदी जो है ये बांग्लादेश में इससे मिलती है और फाइनली फिर ये गंगा में मिल जाती है, और गंगा को वहाँ पद्मा बोलते हैं, और मेन बॉडी ऑफ पद्मा उससे फिर ये मिलती है और फिर बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है एज मेघना रिवर। कोई डाउट नहीं होना चाहिए अब तक। और ब्रह्मपुत्रा नदी यहीं पे खत्म होती है और उसमें दो आइलैंड बने हुए हैं, दो, एक आइलैंड है और दो ब्रिज हैं। आइलैंड तो माजुली देख लिया, तो जो ब्रिज हैं वो दो हैं बहुत फेमस। एक तो है बोगीबील। बोगीबील जो ब्रिज है ये बेसिकली धेमाजी और डिब्रूगढ़ को जोड़ता है, ठीक है, धेमाजी और डिब्रूगढ़ को जोड़ता है असम में। और बोगीबील ब्रिज जो है ये भारत का सबसे लंबा रेल और रोड ब्रिज है, यानी रेल भी चल सक चलती है यहाँ पे, रोड भी चलती है, तो रेल कम रोड ब्रिज है, रोड जो है तो मतलब व्हीकल भी चलती हैं। 4.494 किलोमीटर है ये। और दूसरा है ढोला सादिया ब्रिज। ढोला सादिया जो ब्रिज है इसे भूपेन हजारिका सेतु बोलते हैं। असम के एक सिंगर थे जिन्हें भारत रत्न मिला था अभी, भूपेन हजारिका, उनके नाम पे ये ब्रिज रखा हुआ है, ढोला सादिया ब्रिज। और ये जो ब्रिज है एग्जैक्टली ब्रह्मपुत्रा पे नहीं है, ये लोहित नदी पे है, लेकिन लोहित फिर आके ब्रह्मपुत्रा में मिल रही है, तो हम ये बोल देते हैं कि ढोला सादिया भी जो है वो, आ, वो ब्रह्मपुत्रा पे ही है। टेक्निकली ये लोहित पे है और लोहित एक काफ़ी बड़ी ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्रा की। तो यहाँ पे ब्रह्मपुत्रा खत्म होती है। अब हम ब्रह्मपुत्रा में मिलने वाली जो मेन मेन नदियां हैं सबसे इंपॉर्टेंट, उनको स्टडी करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं लोहित की। तो डायग्राम में देखते हैं, डायग्राम अगर आपको याद हो गया तो फिर बहुत ईजी हो जाएगा। लोहित कहाँ है? लोहित यहाँ है। तो लोहित जो है, अब ध्यान से देखिए, लोहित कहीं यहां से आ रही है, इंडिया तो खत्म हो गया, तो ये क्या है पीछे? तिब्बत, तिब्बत से आ रही है। तो लोहित नदी तिब्बत से आई, फिर ये इंडिया में एंटर कर गई अरुणाचल में, और ये फिर ये जाके जो ब्रह्मपुत्रा है उसमें मिल गई, ठीक है। लोहित कहां से मिली? नीचे से मिली, यानी कि ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है।
तो लोहित नदी जो है इसको जायु नदी भी बोलते हैं, क्योंकि चाइना में इसका नाम जायु है। यहाँ चाइना मतलब तिब्बत है, जहां भी मैं चाइना बोलूं मतलब तिब्बत, तो जायु नदी बोलते हैं। ये ट्रिब्यूटरी है और ये तिब्बत में जन्म लेती है, तिब्बत में इसका उद्गम स्थल है और वहां इसे जायु बोलते हैं। फिर ये नीचे आती है, डिसेंड मतलब नीचे आना, और फिर ये आके जो है अरुणाचल प्रदेश में 200 किलोमीटर ट्रेवल करने के बाद ये असम में कहीं जाके ये, आ, ये मिल जाती है ब्रह्मपुत्रा में, ठीक है। ये नदी काफ़ी टेम्पेस्टुअस एंड टर्बुलेंट है, यानी बहुत ज़्यादा एक टर्बुलेंट, टर्बुलेंट समझते हैं, बहुत तेज़ है पानी का बहाव इस नदी में, बहुत ज़्यादा बाढ़ वाढ़ बहुत आती हैं और बहुत ज़्यादा टर्बुलेंट है, पानी का बहाव बहुत तेज़ है। तो इसे कई बार रिवर ऑफ ब्लड भी बोलते हैं। रिवर ऑफ ब्लड बोलने के पीछे एक कारण ये भी है कि इसमें लेटराइट सॉइल भी पाई जाती है, जिसका कलर यही होता है, ब्लड कलर, कलर होता है, लेटराइट सॉइल, वो भी इसमें मिलती है, लेटराइट मिट्टी। तो ये ब्रह्मपुत्रा वैली के आसपास, ब्रह्मपुत्रा वैली के आसपास ये ब्रह्मपुत्रा में मिल जाती है, ठीक है। तो ये है लोहित नदी के बारे में। अब हम बात करते हैं धानसिरी। तो धानसिरी को हम डायग्राम में देखते हैं। धानसिरी कहाँ है? धानसिरी ये रही, यहाँ पे देखिए धानसिरी। तो अब ये कहाँ से निकलेगी, ये क्या है? ये असम चल रहा है, तो धानसिरी जो है वो धानसिरी रिवर जो है ये मेन रिवर है गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट की असम के, और दीमापुर नागालैंड। तो ये नागालैंड से निकलती है, यानी आप असम के भी अगर इधर आ जाएंगे तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था न मा मी, तो ये नागालैंड, ये मणिपुर और ये मिजोरम। तो ये नागालैंड से निकलती है और उसके बाद ये असम में ट्रेवल करती है गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट, और उसके बाद फाइनली, उसके बाद फाइनली आके ये ब्रह्मपुत्रा में मिल जाती है, राइट। ब्रह्मपुत्रा पे ये साउथ बैंक या जो लेफ्ट बैंक है वहां पे मिलती है, लेफ्ट बैंक से आती है। और एक और इंपॉर्टेंट बात, जब ये कार्बी आंगलोंग और नागालैंड के बीच बाउंड्री बनाती है, कार्बी आंगलोंग और नागालैंड यानी असम और नागालैंड की बाउंड्री बनाती है ये नदी, ठीक है। तो यहाँ पे इंटांकी नेशनल पार्क भी है नागालैंड में, जो इंटांकी नेशनल पार्क है वो इसी के किनारे है, धनसिरी रिवर के किनारे है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं कामेंग की, जिसको भराली रिवर भी बोलते हैं। तो ये बहुत आ-, आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ये, ये जो नदी है इसकी बात हो रही है, ये नदी जो ब्रह्मपुत्रा में मिल रही है, ये ब्रह्मपुत्रा है, तो इसमें ये जो मिल रही है इसको बोलते हैं कामेंग रिवर। और अरुणाचल में डिस्ट्रिक्ट भी है इस नाम से, वेस्ट कामेंग वगैरह। तो कामेंग रिवर को पहले भराली रिवर बोलते थे। ये तवांग से निकलती है, वेरी इंपॉर्टेंट, तवांग जो एकदम भूटान बॉर्डर पे है, भूटान और तिब्बत से बॉर्डर लगता है जिसका तवांग, तो तवांग से निकलती है ये, और उसके बाद ये ब्रह्मपुत्रा से मिलती है तेजपुर में। ये तेजपुर है सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट असम में। यहाँ की जो, यहाँ की जो लीची है वो बहुत फेमस है तेजपुर की।
तो कामेंग नदी लगभग दो किलोमीटर लंबी है और ये वेस्ट कामेंग और ईस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट की बाउंड्री बनाती है कामेंग रिवर। ठीक है, यहाँ पे eagle nest wild life sanctuary और पक्के टाइगर रिजर्व भी है। पक्के टाइगर रिजर्व अरुणाचल में और eagle nest wild life sanctuary Kameng river के किनारे है। अब हम आते हैं सुबानसिरी नदी पे, सुपर इंपॉर्टेंट। सुबानसिरी को गोल्ड रिवर भी बोलते हैं। ये सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्रा की, लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी ऑफ ब्रह्मपुत्रा। ठीक है, लार्जेस्ट, इस शब्द पे ध्यान दीजिए, लार्जेस्ट। ये तिब्बत पठार से निकलती है, तिब्बत से निकलती है सुबानसिरी। और मैं आपको मैं आपको मैप दिखाता हूं, मैप से वंचित नहीं रखूंगा। ये देखो, ये सुबानसिरी आई, ये सुबानसिरी आई। तो इंडिया की बाउंड्री तो यहीं पे खत्म हो गई। इसका मतलब ये कहीं इंडिया के बाहर से आ रही है और ये बाहर क्या है, ये तिब्बत, तिब्बत से आ रही है, फिर ये अरुणाचल क्रॉस करके ब्रह्मपुत्रा में मिल रही है। तो सुबानसिरी नदी तिब्बत के पठार से निकलती है, फिर ये इंडिया आती है और अरुणाचल प्रदेश में आती है, फिर ये असम के लखीमपुर डिस्ट्रिक्ट में ब्रह्मपुत्रा से मिल जाती है। इस पे एक ब्रिज भी बना हुआ है जिसको बोलते हैं हंगपन दादा ब्रिज, और हंगपन दादा एक मार्टर हैं, उनके नाम पे इस ब्रिज का नाम रखा हुआ है हंगपन दादा ब्रिज। अब बात करते हैं मनास रिवर की, सुपर इंपॉर्टेंट। देखो मनास रिवर जो है ना, ये भूटान से भूटान से आती है, ठीक है। और मैं आपको पहले मेन वाला मैप दिखाता हूं जिस पे हम रिलाई कर रहे हैं। ये देखिए, ये ये जो बाउंड्री है अरुणाचल की, ये जो कंट्री है ये कौन सा है, ये भूटान है, राइट, ये भूटान है। तो ये नदी आ रही है यहां से, ये नदी यहां से आ रही है और ये मिल रही है ऐसे, और ये मनास का बेसिन है यानी अपवाह तंत्र है यहाँ पे, और ये मनास नेशनल पार्क है भूटान वाला, और ये इंडिया वाला है। तो मनास नदी जो है, मनास नदी ये भूटान की सबसे लंबी नदी है, लॉन्गेस्ट नदी है ये आ, मनास रिवर। और यहाँ पे डायग्राम में बड़ा अच्छा दिख रहा है कि ये जो नदी है ये कैसे, ये ऊपर तिब्बत है, तो ये जो नदी है ये ऐसे आती है और ये यहाँ ब्रह्मपुत्रा में मिलती है। तो ये ट्रांस बाउंड्री रिवर है। ट्रांस बाउंड्री मतलब जो एक कंट्री से दूसरे कंट्री में फ्लो करती है, हिमालय के फुटहिल्स जो हैं वहां से निकलती है भूटान और इंडिया के बीच में। ये भूटान की सबसे लंबी नदी है और ये नदी लगभग 400 किलोमीटर है और ये थोड़ी बहुत तिब्बत में भी बहती है 24 किलोमीटर, फिर ये भूटान में फ्लो करती है दो सौ बहत्तर किलोमीटर और फिर ये असम में फ्लो करती है लगभग 104 किलोमीटर। यानी ये नदी जो है ये तिब्बत में भी थोड़ा सा फ्लो करती है। वैसे इसको भूटान की नदी बोलते हैं क्योंकि इस नदी का ज़्यादातर जो हिस्सा है वो आ, वो भूटान में है। और ये भूटान और तिब्बत के बॉर्डर पे जो पहाड़ है वहां से निकलती है, हिमालयन फुटहिल से निकलती है, ठीक है। फिर ब्रह्मपुत्रा में ये मिलती है बोनगई गांव में, बोनगई गांव में ये ब्रह्मपुत्रा में मिल जाती है। मनास नेशनल पार्क जो है टाइगर रिजर्व भी है और वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है यूनेस्को के द्वारा। तो एलिफेंट रिजर्व भी है, बायोस्फीयर रिजर्व भी है, मतलब मनास जो है वो सब कुछ है असम में। कोई डाउट? अब आते हैं दो और इंपॉर्टेंट नदियां हैं छोटी छोटी, संकोश और तीस्ता। तीस्ता उतनी छोटी नहीं है, संकोश थोड़ी छोटी है। संकोश भी भूटान की नदी है, तो संकोश नदी भी भूटान से निकलती है और फिर वो ब्रह्मपुत्रा में मिल जाती है असम में। ये मैं आपको एक बार डायग्राम पे ले चलता हूं दोबारा। अब हम बात कर रहे हैं इस नदी की, संकोश की, ठीक है। संकोश नदी भी आप देख सकते हैं कि इंडिया की बाउंड्री तो यहीं तक है, तो ये और ये भूटान है, तो ये भूटान से निकली, ये भूटान से निकली, इंडिया आई और मिल गई ब्रह्मपुत्रा में, वेरी सिंपल, असम में। और ये तीस्ता है, लेकिन तीस्ता इंडिया में नहीं मिलेगी, तीस्ता यहां जाके मिल रही है और ये बांग्लादेश स्टार्ट हो गया है यहां से। तो तीस्ता नदी ब्रह्मपुत्रा में बांग्लादेश में मिल रही है। तो तीस्ता नदी जो है ये जमुना की ट्रिब्यूटरी है, क्योंकि बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्रा को जमुना बोलते हैं। और आ, ये जो नदी है काफ़ी बड़ी है एक्चुअली, 320 किलोमीटर तक लंबा लगभग इसका जो है कोर्स है। और ये रंगपुर के पास बांग्लादेश में ये जमुना से यानी ब्रह्मपुत्रा से मिल जाती है, ठीक है। ब्रह्मपुत्रा में कोई डाउट मेरे को नहीं लगता अब आपको होना चाहिए। हमने काफ़ी डिटेल में जो है पूरी की पूरी जो ब्रह्मपुत्रा रिवर है उसको अच्छे से पढ़ लिया है। तो अब हम आते हैं अपने अगले नदी पे, और वो है नर्मदा, तापी, साबरमती, लूनी, माही और तवा और ये सब नदियाँ। West flowing rivers of peninsular India. देखो, हम generally central India word use करते नहीं है। वैसे सब जानते हैं कि भाई नर्मदा तो सेंट्रल इंडिया में बहती है, क्योंकि सेंट्रल इंडिया की कोई डेफिनेशन नहीं है, तो हम पेनिनसुलर ही बोलते हैं उसे भी, ठीक है। तो अब पेनिनसुलर इंडिया मतलब क्या? पेनिनसुलर इंडिया मतलब ये, ये है पेनिनसुलर इंडिया, क्योंकि पेनिनसुला बोलते हैं जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है, और ये तीन तरफ से पानी से घिरा है। यहाँ अरब सागर, नीचे इंडियन ओशियन और यहाँ से बे ऑफ बंगाल। अब पेनिनसुलर इंडिया में अगर आप देखें तो आपके लेफ्ट में वेस्ट होता है, राइट में ईस्ट होता है, ठीक है। तो महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी ये किस तरफ बह रही हैं? ईस्ट में बह रही हैं, ठीक है। तो इसलिए इनके नाम नहीं लिखे क्योंकि ये ईस्टर्न फ्लोइंग रिवर है। लेकिन कुछ नदियां हैं जो इस तरफ बह रही हैं, नर्मदा, तापी, ये सारी जो नदियां हैं तो ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, पश्चिम की तरफ बह रही हैं। तो अगर पश्चिम की तरफ बह रही हैं तो कहां गिरेंगी? अरब सागर में गिरेंगी, अरेबियन सी में गिरेंगी। और अगर ईस्ट में बह रही हैं तो कहां गिरेंगी? बंगाल की खाड़ी में गिरेंगी। कोई डाउट यहां पे? तो हमारी वेस्ट फ्लोइंग रिवर कौन सी है? नर्मदा, तापी, साबरमती, लूनी और माही। इनके नाम एकदम ऐसे याद रख लो जैसे बिल्कुल आप भूलोगे ही नहीं कभी। नर्मदा, तापी, साबरमती, लूनी और माही। तो अब हम यहाँ पे एक एक करके सारी नदियां देखते हैं। पहले मैं आपको कंसेप्ट समझाता हूं किसका, नर्मदा का। ये नर्मदा नदी यहां से निकली अमरकंटक से, जो एकदम छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे है अमरकंटक। उसके बाद ये जो नदी है ये किस तरफ बह रही है, ये कौन सी डायरेक्शन है? वेस्ट, तो वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर है। फिर ये आगे पूरा मध्य प्रदेश क्रॉस करके लगभग यहाँ गई। अब ये जो स्टेट है ये महाराष्ट्र है, ये जो स्टेट है ये महाराष्ट्र है, यानी कि मैं बोल सकता हूं कि नर्मदा नदी सबसे पहले तो, अच्छा थोड़ा सा इसका पानी छत्तीसगढ़ में भी आता है, इसमें कोई शक नहीं है, छत्तीसगढ़ में भी इसका बेसिन आता है, लेकिन ये मध्य प्रदेश में अमरकंटक से निकली और अमरकंटक छत्तीसगढ़ बॉर्डर पे है, तो इस नदी का जो पानी है, अब यहाँ पे पानी का मतलब क्या है, कई ट्रिब्यूटरीज वगैरह हैं, एक बेसिन होता है नदी का। जैसे मान लो कोई नदी है, उसमें बहुत सारी नदियां आके मिल रही हैं, तो वो पूरा उसका एक बेसिन होता है, जितना वो एरिया ड्रेन करती है। तो उस सेंस में मैं बोल रहा हूँ, वरना क्योंकि वेस्टर्न फ्लोइंग है तो ऐसा नहीं है कि नदी यहाँ जा रही है, नदी छत्तीसगढ़ में नहीं आ रही, नदी तो वेस्ट में जा रही है, लेकिन इसका जो बेसिन है वो छत्तीसगढ़ में भी एक्सटेंड करता है थोड़ा सा, ये मैं कह रहा हूँ। तो नदी जो है ये यहाँ से निकली, मध्य प्रदेश को क्रॉस करा, फिर महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है महाराष्ट्र, और फिर ये चली गई गुजरात। अब गुजरात में कहाँ पे गई है? गुजरात में ये कौन सा एरिया है, इसे बोलते हैं साउथ गुजरात, ये साउथ गुजरात है, ठीक है, और वो यहाँ पे गिर गई। ये क्या है, अब इसके लिए आपको थोड़ा सा गुजरात स्टडी करना पड़ेगा। देखो गुजरात जो है ना, ये गुजरात है, ये आप देख रहे हो ऊपर, ये कच्छ है, ये मैं इसको अलग रंग दे रहा हूं, ये कच्छ है, कच्छ डिस्ट्रिक्ट जो भारत का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, कच्छ। ये जो एरिया है ये वाला पूरा, इसे, इसके दो नाम है, या तो आप इसे काठियावाड़ बोल सकते हो या आप इसे सौराष्ट्र बोल सकते हो, ठीक है, तो आपकी मर्जी है, या तो आप इसे काठियावाड़ बोल लो या सौराष्ट्र बोल लो। तो ये काठियावाड़ हो गया और ये कच्छ हो गया, के यू. कच्छ और काठियावाड़ के बीच में ये गल्फ है, गल्फ ऑफ कच्छ, इसे बोलते हैं गल्फ ऑफ कच्छ। और यहां पे देखिए ये, ये, ये जो गल्फ है इसे बोलते हैं gulf of Cambay, gulf of Cambay. पहले इसे गल्फ ऑफ खंबत भी बोलते थे, गल्फ ऑफ खंबात, अब इसे गल्फ ऑफ कैम्बे बोलते हैं। तो जो भी हमारी इस तरफ नदियां बह रही हैं वेस्ट की तरफ, वो सारी की सारी, नर्मदा हो, तापी हो, माही हो, माही जिसे माही सागर भी बोलते हैं, साबरमती हो, ये सारी की सारी नदियां कहाँ गिरती हैं? ये गल्फ ऑफ खंबात में गिरती हैं, यहां पे गिरती हैं, ठीक है। जैसे माही रिवर का मैं बताऊं, माही रिवर ऐसे जाती है, फिर वापस आती है, फिर यहां गिर जाती है, तो माही भी यहां पे गिरती है। नर्मदा आप देख ही रहे हैं यहां पे गिर गई, ठीक है। तापी जो है वो भी यहां गिर जाती है। उसके बाद एक और बची साबरमती, तो साबरमती भी ऐसे गिर जाती है यहाँ पे। तो चारों की चारों जो नदियां हैं वो यहीं पे गिरती हैं, गल्फ ऑफ खंबात में। तो नर्मदा नदी क्लियर है। नर्मदा नदी ने मध्य प्रदेश क्रॉस करा, महाराष्ट्र को छुआ और गुजरात में फिर काफी बड़ी नदी है और फिर ये जो है गिर गई गल्फ ऑफ खंबात में। तो नर्मदा नदी का ओरिजिन अमरकंटक से होता है। क्या कोई और नदी है जो अमरकंटक से निकलती है? हाँ, सोन नदी है। सोन नदी जो है यहां से फिर साउथ से नॉर्थ की तरफ बहती है और गंगा में जाके मिल जाती है। सोन नदी याद आया कुछ? लेक्चर नंबर वन देखिए पहले, अगर आपने लेक्चर नंबर टू नहीं, टू से पहले लेक्चर नंबर वन देखिए, सब आपको क्लियर हो जाएगा।
तो इस नदी को हम मध्य प्रदेश और गुजरात की लाइफ लाइन बोलते हैं, जीवन रेखा। मध्य प्रदेश और गुजरात की लाइफ लाइन है नर्मदा। और इसका जो बेसिन है गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में है, लेकिन थोड़ा बहुत, ठीक है, चाहे वो ना के बराबर क्यों ना हो, छत्तीसगढ़ को भी ये अपना पानी देती है, ठीक है। ये नदी विंध्या और सतपुरा के पहाड़ों के बीच में बहती है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए कि कौन सी नदी है। ये हैं आपके विंध्या के पहाड़ और ये हैं आपके सतपुरा के पहाड़। तो विंध्या और सतपुरा के पहाड़ों के बीच में से बहती है नर्मदा नदी। ये भारत की पांचवी सबसे बड़ी नदी है और गुजरात की सबसे बड़ी नदी है नर्मदा। तो नर्मदा में कौन कौन सी नदियां आके मिलती हैं, इनके बस आपको नाम याद रखने हैं, इनमें आपको डिटेल में नहीं जाना है। अगर कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड हुई इनकी तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। जैसे तावा नदी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी वेस्टर्न फ्लोइंग है, तो ये मैं अलग से पढ़ाऊंगा, लेकिन बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है। कोलार, शक्कार, दूधी, तावा, हिरण, बरना और हथनी, ये सारी नदियां जो हैं ये मेन ट्रिब्यूटरीज हैं नर्मदा की। इनके अलावा भी और भी बहुत ट्रिब्यूटरीज हैं, लेकिन हम एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाई कर रहे हैं तो आप बस इतना याद रख लें, वही काफ़ी है। आप ये छः सात नाम जो मैं बता रहा हूँ इसको अच्छे से रिवाइज करिए। कोलार, शक्कार, दूधी, तावा, हिरण, बरना और हथनी। ये एक और मैप है जो मैंने आ, सरकारी वेबसाइट से लिया है, जो हमारी सरकारी वेबसाइट है मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज, जैसे आज की तारीख में हम जल शक्ति बोलते हैं। तो वहां पे आप ये देख सकते हैं नर्मदा का पूरा दिखाया हुआ है कि कैसे नर्मदा जो है वो जारी है। तो यहाँ पे ये अमरकंटक है एकदम बॉर्डर पे, फिर ये पूरा इन्होंने ये इसका मैप वो किया हुआ है नर्मदा का पूरा बेसिन। ये यहाँ पे महाराष्ट्र है, ये गुजरात है। तो ये वही मैप है, बस इसको जूम करके दिखाया हुआ है। तो जो शहर हैं इसके किनारे वो सब दिखाए हैं, जबलपुर है, जो भी शहर नर्मदा नदी के किनारे, होशंगाबाद वगैरह सब यहाँ पे दिखाए हुए हैं। तो नर्मदा नदी के ऊपर कौन कौन से हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट हैं, ये सारे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट हैं नर्मदा नदी के ऊपर। और नर्मदा नदी पे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट सारे इंपॉर्टेंट हैं। जैसे महेश्वर डैम है मध्य प्रदेश में, महेश्वर डिस्ट्रिक्ट में आता है महेश्वर डैम। फिर सरदार सरोवर डैम है गुजरात में, सरदार सरोवर डैम। फिर इंदिरा सागर, इंदिरा गांधी सागर डैम है, इंदिरा गांधी सागर डैम जो है ये खंडवा में है मध्य प्रदेश में। फिर बरगी डैम है जबलपुर में, और ओमकारेश्वर डैम है खंडवा मध्य प्रदेश में। तो ये पांच डैम बड़े जल विद्युत परियोजनाएं नर्मदा नदी के ऊपर हैं। अच्छा, अब अगर आपसे पूछा जाए कि भाई कहाँ पे कितना क्षेत्र, क्षेत्रफल मतलब एरिया, कितना एरिया जो है वो सींच रही है नर्मदा, तो सबसे ज्यादा एरिया सींचती है मध्य प्रदेश में पिचासी हजार स्क्वायर किलोमीटर। फिर दूसरे नंबर पे गुजरात, गुजरात में ग्यारह हजार तीन सौ निन्यानवे स्क्वायर किलोमीटर का एरिया सींचती है नर्मदा, और महाराष्ट्र में बहुत ही थोड़ा पंद्रह सौ अड़तीस, और छत्तीसगढ़ में तो ना के बराबर। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये मैं एरिया की बात कर रहा हूं कि सबसे ज्यादा नर्मदा एरिया सींचती है यानी ड्रेन करती है किस राज्य में। अब बात करते हैं लंबाई की कि भाई नर्मदा की सबसे ज्यादा लंबाई कहां है।
तो देखो नर्मदा नदी जो है वो 1312 किलोमीटर लंबी है, उसमें एक हजार, एक हजार उनासी किलोमीटर मध्य प्रदेश में, यानी बड़ा क्लियर है। और आपको यहाँ पे ये डायग्राम देख के भी एकदम क्लियर हो गया होगा। ये डायग्राम देखिए, ये आपको कोई इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि भाई नर्मदा की सबसे ज़्यादा लंबाई किसमें है। तो ये 1312 किलोमीटर जो लंबी है पूरी, इसमें से 1000 किलोमीटर से ज़्यादा तो मध्य प्रदेश में ही है। ठीक है, तो मध्य प्रदेश में जो है इसकी लंबाई सबसे ज़्यादा है, कितनी? एक हज़ार उनासी किलोमीटर मध्य प्रदेश में है। और बस इतना याद रख लो, इतना काफ़ी है। उसके बाद जो, अ, 159 किलोमीटर है वो गुजरात में है, 159 किलोमीटर जो है वो गुजरात में है। उसके बाद गुजरात में, और महाराष्ट्र को तो सिर्फ छूती है तो तीसरे नंबर पे आती है। लेकिन अगर आप देखें एरिया, तो एरिया, एरिया में जो है सेम ही है, पहले नंबर पे मध्य प्रदेश, दूसरे में गुजरात, तीसरे पे महाराष्ट्र। सेम है, मतलब लेंथ भी सेम है, एरिया भी सेम है, लेकिन हर बार ये जरूरी नहीं है, जैसा कि हम आगे देखेंगे दूसरी नदियों में। अब यहाँ पे इस पे कौन कौन से वाटरफॉल हैं, जलप्रपात है नर्मदा नदी पे। निनई फॉल है गुजरात में, निनई फॉल। फिर धुआंधार, धुआंधार वाटरफॉल है जबलपुर में, सुपर इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन बहुत बार आता है, धुआंधार वाटरफॉल, निनई भी काफी आ चुका है। और कपिल धारा है अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट, कपिल धारा। और अनूपपुर में ही तो अमरकंटक है, यानी अमरकंटक से निकलते ही सबसे पहला जो जलप्रपात नर्मदा पे आता है वो कौन सा है? वो है कपिल धारा। कोई डाउट? सबसे पहला वाटरफॉल अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट, क्योंकि अमरकंटक भी अनूपपुर में ही है, तो सबसे पहला वाटरफॉल जो नर्मदा बनाती है वो है कपिल धारा। आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद ये अपना पूरा पश्चिम की तरफ बहेगी और फिर ये गिर जाएगी गल्फ ऑफ खंबात में, यानी कि कैम्बे, गल्फ ऑफ खंबात, या इसको कई बार कैम्बे लिखा होता है, तो उसमें गिर जाएगी अरब सागर में। ठीक है, कोई डाउट? और ये भरूच के पास गिरती है, भरूच से लगभग 30 किलोमीटर दूर ये गिर जाती है कैम्बे में। तो भरूच शहर जो गुजरात में है वो कौन सी नदी के किनारे है? वो नर्मदा के किनारे है। अब ऐसे ही मैं पूछूं सूरत शहर और तापी डिस्ट्रिक्ट कौन सी नदी के किनारे है, तो वो तापी नदी के किनारे, तो नाम ही तापी रखा हुआ है। ऐसे ही गुजरात में एक और डिस्ट्रिक्ट है नर्मदा डिस्ट्रिक्ट, उसका नाम नर्मदा डिस्ट्रिक्ट क्यों रखा है? क्योंकि नर्मदा वहां बह रही है। ठीक है, तो भरूच भी नर्मदा के किनारे है और नर्मदा डिस्ट्रिक्ट भी नर्मदा के किनारे है। नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में ही है Statue of Unity, Statue of Unity जो है वो नर्मदा, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में। अच्छा, अगर मैं पूछूं कि भाई सबसे लंबी नदी भारत की कौन सी है जो पश्चिम की तरफ बहती है, पश्चिम की तरफ, तो वो कौन सी है? वो है नर्मदा। क्योंकि गंगा वंगा ये सब कहां बह रही थी? गंगा बंगाल की खाड़ी में गिर रही है, इसी से समझ जाइए कि भाई वो ईस्ट की तरफ बह रही है। ठीक है, ईस्ट की तरफ बह रही है। तो यहाँ पे, और यहाँ पे भारत की नदियों की बात हो रही है, हम यहाँ पे इंडस और ब्रह्मपुत्रा को कंसिडर नहीं करेंगे।
तो और महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी भी सब बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, तो वो भी ईस्ट फ्लोइंग है। तो वेस्ट फ्लोइंग सबसे लंबी हो गई नर्मदा, कोई डाउट? अच्छा, अब ये नदी, एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए और मैं इसको बड़े कंसेप्चुअली बताऊंगा आपको कि भाई ये एक गुत्थी कैसे सुलझाई जाए कि ढलान तो एक तरफ ही हो सकती है ना। ये नदियां जो हैं, देखो मैंने एक वीडियो नंबर वन में आपको ये बताया था कि जो हिमालय से निकलने वाली नदियां हैं वो ढलान उनमें बहुत इंपॉर्टेंट नहीं होती, क्योंकि ये नदियां हिमालय के बनने से पहले बनी थी, पहाड़ों के बनने से पहले बनी थी। तो ये नदियां पहले से थी, तो ये पहाड़ों में गॉर्ज बनाती हैं। हिमालय की जो नदियां होती हैं, हिमालय की जो नदियां हैं वो सारी की सारी पहाड़ों में छेद बना के निकल जाती हैं, क्योंकि हिमालय बाद में बने हैं और नदियां पहले बनी हैं, तो हिमालय उनके अराउंड बने हैं, राइट। लेकिन जो ये दक्षिण भारत की नदियां हैं, और यहाँ पे पेनिनसुलर नदी कहेंगे नर्मदा को, नर्मदा तापी वगैरह, तो ये कब बनी है? ये पहाड़ों के बनने के बाद बनी है। यानी कि पहाड़ पहले हैं, नदी बाद में बनी है। यानी जहां पहाड़ की ढलान होगी वहीं तो नदी बहेगी, क्योंकि पहाड़ पहले बन चुका है। यानी दक्षिण भारत की, चाहे वो नर्मदा और तापी हो, ठीक है, चाहे वो महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी हो, ये ढलान पे निर्भर करती हैं। अब ढलान तो एक ही तरफ होगी, या तो इस तरफ होगी ढलान या इस तरफ होगी। तो ऐसा कैसे कि ये चार नदियां तो गिर रही हैं बंगाल की खाड़ी में और ये गिर रही हैं अरब सागर में? ये एक गुत्थी है, राइट। ये चारों तो इस तरफ ढलान है, इसका मतलब, इसका मतलब ढलान तो इस तरफ है, ये चार नदियां इस तरफ आ रही हैं, लेकिन ये दो इस तरफ कैसे आ रही हैं फिर? तो ये गुत्थी मैं हमेशा के लिए सुलझा देता हूं आपको, एक डायग्राम दिखाऊंगा और वो है ये। देखो हमारा जो दक्षिण भारत है, मतलब पेनिनसुलर इंडिया, यानी ये वाला एरिया, इसकी जो ढलान है ना वो बंगाल की खाड़ी की तरफ है, यानी कि ये झुका हुआ है हल्का सा। जब हम इस भूभाग की बात करते हैं, इस पेनिनसुला की बात करते हैं, तो वो ढलान जो है इसकी वो बंगाल की खाड़ी की तरफ है। इसीलिए महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, ठीक है। अब आप ध्यान से देखना ये बात, ये कैसे प्रूव होता है, क्योंकि महानदी, गोदावरी, महानदी तो चलो थोड़ा पास से निकलती है रिलेटिवली, लेकिन बाकी जो हैं गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, ये, ये वेस्टर्न घाट, ये वेस्टर्न घाट के पहाड़ हैं, इनके यहां से ऊंचाइयों से निकलती हैं, राइट। तो ये यहां इनके अरब सागर तो बल्कि पास है, तो ये यहां क्यों नहीं गिर रही? अरब सागर तो एकदम साइड में है। नहीं, क्योंकि ढलान इस तरफ है। तो पेनिनसुलर जो रिवर्स हैं, पेनिनसुलर रिवर्स जो हैं वो पेनिनसुला के ढलान के हिसाब से गिरती हैं और बंगाल की खाड़ी जो है बे ऑफ बंगाल, वहां की तरफ ढलान है। इस डायग्राम को ध्यान से देखिए। आप ये तो जानते हैं कि वेस्टर्न हाइट की, वेस्टर्न घाट की, की जो वेस्टर्न घाट है उसकी हाइट ज़्यादा है और ये ईस्टर्न घाट है उसकी कम है, तो ढलान ग्रेडियंट जो बनता है वो ऐसे बनता है। इसलिए आप देखेंगे ये सारी नदियां वेस्टर्न घाट के यहाँ से निकलती हैं, लेकिन ये गिरती हैं इस तरफ, यानी कि ऐसे, ठीक है, ईस्टर्न, ईस्टर्न घाट की तरफ आती हैं और फिर ये जाके गिर जाती हैं ये जाके गिर जाती हैं बे ऑफ बंगाल में। तो फिर नर्मदा और तापी के साथ ऐसा क्यों नहीं है, वो बे ऑफ बंगाल में क्यों नहीं गिर रही? और ये समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा रिफ्ट वैली क्या होती है। देखिए, देखो ये एक एबरेशन है, ये एक अपवाद है। जैसे आप ये इमेजिन करो कि ये हमारा साउथ इंडिया है, पेनिनसुलर इंडिया है, और ये वो चार नदियां हैं, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। अब ये तो ढलान के हिसाब से गिर रही हैं, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहां पे नर्मदा और तापी जो हैं वो रिफ्ट वैली में बहती हैं। रिफ्ट वैली एक अलग ही चीज है और रिफ्ट वैली की जो ढलान होती है वो इस तरफ होती है, यानी कि अरब सागर की तरफ होती है। रिफ्ट वैली एक अपना ही रास्ता वो तय बनाती है और उसी में वो फ्लो करती हैं, तो वो ग्रेडियंट के हिसाब से फिर फ्लो नहीं करती, राइट। रिफ्ट वैली की डायरेक्शन जो है वो अरब सागर की तरफ है। मैं आपको बताता हूं रिफ्ट वैली क्या होती है। ये होती है रिफ्ट वैली। तो नर्मदा और तापी जो हैं ये रिफ्ट वैली में बहती हैं, ये इनके लेफ्ट में भी रिफ्ट है और इनके राइट में भी रिफ्ट है, तो ये नदियां इसीलिए फैल भी नहीं पाती। याद रखिए, इनकी एक अपनी ही अपनी ही इनकी एक ज्योग्राफी है नर्मदा और तापी की। तो और रिफ्ट वैली की डायरेक्शन ऑपोजिट है हमारी पेनिनसुलर स्लोप की डायरेक्शन के, तो इसीलिए नर्मदा और तापी जो हैं वो अरब सागर में बहती हैं। ठीक है, रिफ्ट वैली में बहने की वजह से जो है आ, और सतपुड़ा और विंध्या और सतपुड़ा के पहाड़ हैं वहां पे, तो वो पहाड़ उनकी एक अपनी ढलान है। विंध्या और सतपुड़ा के जो पहाड़ हैं वहां पे रिफ्ट वैलीज होती हैं और उनकी एक अपनी ढलान है, और वो ढलान अरब सागर की तरफ है, वो बे ऑफ बंगाल की तरफ नहीं है। इसलिए फिर ये विंध्या और सतपुड़ा की रिफ्ट वैलीज में बहते हुए ये जाके मिल जाती हैं अरब सागर में। अब एक बात बताइए, नर्मदा मान लीजिए बह रही है, नर्मदा बह रही है इस तरफ ऐसे, ये नर्मदा बह रही है। अब इसके इधर भी पहाड़ हैं और इधर भी पहाड़ हैं, बीच में घाटी है उसमें बह रही है। तो क्या ये नदी फैल पाएगी? क्या ये नदी फैल पाएगी? नहीं फैल पाएगी। और नदी जब फैलती है तो क्या बनाती है? डेल्टा। तो क्या नर्मदा नदी और तापी नदी, क्योंकि तापी भी रिफ्ट वैली में बहती है, तो क्या नर्मदा और तापी डेल्टा बना पाएंगी? नहीं, ये सीधी जाके समुद्र से मिल जाएंगी। तो इसको बोलते हैं एस्ट्यूरी। ये फर्क होता है डेल्टा में और एस्ट्यूरी में। एस्ट्यूरी में नदी सीधी जाके जो है फैलती नहीं है ज्यादा, वो सीधी जाके समुद्र से मिल जाती है, तो उसे एस्ट्यूरी कहा जाता है। नर्मदा और तापी एस्ट्यूरी बनाती हैं, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी डेल्टा बनाती हैं। और डेल्टा बनाने की वजह क्या है? क्योंकि महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी जो है वो जमीन पे बहती हैं, रिफ्ट वैली में नहीं बहती। और जमीन पे जब वो बहती हैं, और एक बात और याद रखिए, जो ईस्टर्न घाट है हमारे वो कंटिन्यूस नहीं है। जैसे ये हमारे वेस्टर्न घाट हैं, ये तो एकदम कंटिन्यूस हैं, लगातार हैं, ठीक है, बस इनमें थोड़े थोड़े गैप हैं, ताल घाट, भोर घाट, पाल घाट वगैरह थोड़े बहुत गैप हैं, लेकिन जो ईस्टर्न घाट है वो कंटिन्यूस नहीं है, उनमें बीच बीच में जगह काफ़ी है, तो नदी वहाँ पे काफ़ी स्कोप है उसके फैलने का, तो नदियाँ फैल जाती हैं और डेल्टा बनाती हैं। अब नदी फैलती कैसे है उसको समझाता हूँ। मान लो ये एक नदी है, ये ऐसे आ रही है, ठीक है, ये नौ, ये ऐसे आ रही है नॉर्थ से साउथ की तरफ, तो ये नदी आ रही है।
नदी में मिट्टी वगैरह होगी, वो सब होगी, तो नदी में वो मिट्टी वगैरह बैठती जाएगी नीचे, ठीक, धीरे धीरे बैठती जाएगी। और जब वो एक लेवल तक आ जाएगी ऊपर बैठ के, पानी का जो बहाव है वो कम होगा, तो नदी में जो मिट्टी वगैरह है वो यहाँ बैठती जाएगी। जैसे मान लो ये कोई नदी है तो उसमें जो मिट्टी वगैरह है वो डिपॉजिट होती जाती है नीचे, और जब मिट्टी भर जाती है और बिल्कुल ऊपर तक आ जाती है, ज़मीन मतलब नदी का जो तल है नीचे, वहाँ से आप इमेजिन करिए मिट्टी भरती जा रही है एक जगह पे नदी में, और वो बिल्कुल ऊपर तक आ गई। जब वो ऊपर तक आएगी तो नदी के ये दो धाराएं बन गई, ठीक है, एक धारा ये बन गई और दूसरी धारा ये बन गई। यहाँ कोई डाउट? मिट्टी जो है उसने इसको, वो मिट्टी भरती गई भरती गई साल दर साल, और ये प्रोसेस हजारों साल चलता है। ये ऐसा नहीं है कि कुछ ही सेकंड में डेल्टा बन गया, ये हजारों लाखों साल की मैं आपको वो बता रहा हूँ, नदियों की जो नदियाँ जिस तरह से इवॉल्व होती हैं। तो ये अब एक नदी जो थी तो वो यहाँ पे अब दो धाराओं में बट चुकी है, ठीक है। फिर ये जो नदी है ये आगे चार धाराओं में बट जाएगी, इसी तरह से सेम चीज़ होगी। फिर एक नदी जो ऐसे थी वो ये दो में बटी, फिर ये वाली जो है फिर यहाँ पे वो मिट्टी भरती जाएगी भरती जाएगी, फिर वो इसको दो में बांट देगी, इसको दो में, इसको ऐसे करके नदी जो है वो फैलती जाएगी, और जब नदी इतना ज़्यादा फैल जाएगी तो ये डेल्टा बन जाएगा। यानी कि यानी कि अगर मैं महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी की बात करूं तो वो ऐसा नहीं है सीधी आके समुद्र से मिल गई, वो पूरा फैल के पूरा एरिया बनाती हैं, डेल्टा बनाती हैं। Mahanadi delta, Krishna delta, Godavari delta और कावेरी डेल्टा। तो ये रीजन है कि नर्मदा और तापी एस्टुरी बनाती हैं, क्योंकि वो रिफ्ट वैली में बहती हैं तो वो फैल नहीं सकती। यहाँ पे देखिए नदी फैल पाएगी यहाँ पे नहीं, क्योंकि इधर भी पहाड़ है और इधर भी पहाड़ है, तो इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है आपका वो ये कि नर्मदा और तापी जो हैं वो वो वेस्ट में क्यों बहती हैं, जबकि बाकी जो पेनिनसुलर रिवर हैं वो वो ईस्ट में बहती हैं। इसका कारण ये है कि बाकी जो रिवर हैं जो ईस्ट में बंगाल की खाड़ी में बहती हैं वो पेनिनसुला की स्लोप के हिसाब से, ढलान के हिसाब से बहती हैं, लेकिन नर्मदा और तापी रिफ्ट वैली में बहने की वजह से वो उसकी डायरेक्शन ऑपोजिट है। दूसरा क्वेश्चन ये आता है एग्जाम में कि नर्मदा और तापी जो हैं वो एस्टुरी क्यों बनाती हैं, डेल्टा क्यों नहीं बनाती? डेल्टा क्यों नहीं बनाती, उसका आंसर भी यही है, रिफ्ट वैली में बहने की वजह से ये नदी फैल नहीं पाती, स्प्रेड आउट नहीं हो पाती। कोई डाउट यहाँ पे? और भारत में और भी नदियां हैं जो रिफ्ट वैली में बहती हैं, जैसे दामोदर नदी है, छोटा नागपुर के पठार में दामोदर नदी, और ताप्ती, ठीक है, ताप्ती और तापी एक ही बात है। तो ये इसका आंसर है। और आगे बढ़ते हैं अब, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है एग्जाम में कि why Narmada and Tapi do not form delta. एक एक रीजन और बताता हूं ये डेल्टा क्यों नहीं बनाती। चलो एक तो मैंने आपको बता दिया रिफ्ट वैली में बहती है, ठीक है। एक रीजन और है, वो रीजन ये है कि नर्मदा और तापी की जो सहायक नदियां हैं यानी ट्रिब्यूटरी हैं वो छोटी छोटी हैं। छोटी छोटी होने की वजह से वो उतना ज्यादा मिट्टी, सिल्ट वगैरह नर्मदा में नहीं ला पाती। इसका क्या मतलब है? ये नर्मदा बह रही है, तो नर्मदा में ये छोटी छोटी नदियाँ आके मिलती हैं। नर्मदा और तापी में जो सहायक नदियाँ ट्रिब्यूटरी मिलती हैं वो छोटी छोटी हैं, तो वो उतना ज़्यादा मिट्टी वगैरह नर्मदा में नहीं डालती। इस वजह से नर्मदा का जो पानी का बहाव है वो बहुत ज़्यादा है। नर्मदा और तापी नदियों में पानी का बहाव बहुत ज़्यादा है क्योंकि वो फैल नहीं रही। जब नदी फैलेगी तो वो स्लो हो जाएगी क्योंकि ज़्यादा बड़े एरिया पे फैल रही है। अगर मैं आपको कहूं कि कोई नदी है जो सिर्फ छोटे से एरिया में फैल रही है तो उसका पानी का बहाव बहुत तेज रहेगा। यही नर्मदा और तापी के साथ होता है, क्योंकि इनका पानी का बहाव इतना तेज है और क्योंकि इनमें उतनी ज़्यादा सिल्ट यानी मिट्टी वगैरह भी दूसरी नदियों से नहीं आ रही, इस वजह से वो बिल्कुल नहीं फैलती, इस वजह से भी वो डेल्टा नहीं बनाती। उनमें अलूवियम जो होता है, जलोढ़ मिट्टी, अलूवियल सॉइल, वो कम होती है। जो इनकी सहायक नदियां हैं वो इनके अंदर जो अलूवियम है वो कम डालती हैं, इस वजह से भी डेल्टा नहीं बन पाता। समझ गए? जब नदी धीरे बहती है तो वो फैलती है, धीरे धीरे बहती है, फैलती है। बहुत तेज और बहुत ही लिमिटेड एरिया में अगर फ्लो कर रही है तो इतनी तेज फ्लो करके निकल जाएगी, वो फैलेगी नहीं फिर। तो ये एक और रीजन है जो नर्मदा और तापी डेल्टा नहीं बनाती, वो एस्टुरी बनाती है। अच्छा, अब जो ये एस्टुरी होती है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। डेल्टा भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि यहाँ पे मछली पकड़ी जाती है, ठीक है। जो फिशिंग होती है वो एस्टुराइन जोन्स में होती है और एस्टुराइन जोन की अपनी इकोलॉजी होती है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि समुद्र का पानी है नमकीन यानी साल्ट वाटर, या इसे ब्रैकिश वाटर भी बोल सकते हो। लेकिन नदी का पानी कैसा है? नर्मदा और तापी का पानी कैसा है? उनका पानी तो नॉर्मल पानी है, ठीक है, यानी कि फ्रेश वाटर है। अब फ्रेश वाटर और सी वाटर जहां पे एस्टुरी बनेगी, यानी एस्टुरी जो है जहां पे नर्मदा समुद्र से मिलेगी वहां पे पानी की मिक्सिंग होगी, पानी मिक्स होगा, मिलेगा, नमकीन पानी और जो नॉर्मल पानी है वो मिलेगा। तो उस एरिया की अपनी अलग इकोलॉजी होती है, अपनी अलग उसकी जैविक विविधता होती है, अपनी डाइवर्सिटी होती है, अलग तरह के जंतु, अलग तरह की मछलियां वहां पे पाई जाती हैं। मछलियां, मछलियों के लिए काफ़ी ज़्यादा वो इंपॉर्टेंट जोन होता है। फिशिंग जोन, वहाँ पे मछलियां पकड़ना काफ़ी ज़्यादा होता है उस एरिया में। Estuarine zone is fisheries zone, और उस एरिया की अपनी कंप्लीट अलग इकोलॉजी होती है, ठीक है। अच्छा, अब एक बात और पूछता हूं, देखो ये हमारा साउथ इंडिया जो है, क्या इसमें सारी नदियां फिर ऐसी हैं नर्मदा तापी को छोड़ के जो इधर बहती हैं, जो, जो बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं? नहीं, कुछ छोटी छोटी नदियां हैं जिनके साथ ऐसा नहीं है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कर्नाटक है कहीं, ये केरल है, केरल के ऊपर कर्नाटक है, तो कर्नाटक में एक नदी है जिसको बोलते हैं शरावती नदी।
शरावती नदी, राइट, वो यहाँ निकलती है, यहीं गिर जाती है अरब सागर में। वो इस तरफ क्यों नहीं आ रही? क्या वो भी रिफ्ट वैली में बहती है? नहीं, वो रिफ्ट वैली में नहीं बहती, लेकिन फोर फिर वो यहाँ कैसे गिर जाती है? रिफ्ट वैली का तो समझ में आता है भाई, ठीक है, उसकी एक अपनी ढलान है जो विपरीत है पेनिनसुला के, लेकिन जो ये छोटी छोटी नदियां हैं, शरावती है, पेरियार है, ये छोटी छोटी नदियां हैं, ये अरब सागर में कैसे गिर जाती हैं फिर? क्योंकि ये वेस्टर्न घाट के इस तरफ से निकलती हैं, ठीक है। वेस्टर्न घाट जो है उनकी स्लोप के, जैसे ये है, ये हमारा कोस्ट है, ये हमारा वेस्टर्न घाट है, ये हमारा वेस्टर्न घाट है, ठीक है। तो इनमें कई नदियां ऐसी हैं जो इस एरिया से निकलती हैं, तो ये फिर इस तरफ फ्लो करती हैं। इनके लिए अरब सागर जो है पास है, ये वहां पे फ्लो करती हैं। इस डायग्राम को देखिए, इसमें ये बड़ा अच्छे से समझाया हुआ है। ये जो है ये वेस्टर्न घाट है, तो वेस्टर्न घाट के ये नदी इधर से निकली और इनका ग्रेडियंट काफ़ी ज़्यादा है। जैसे फॉर एग्जांपल कर्नाटका में एक नदी है काली नदी या शरावती नदी, ये वेस्टर्न घाट है, तो जो इधर से निकल रही हैं वो स्लोप उधर ले रही हैं, जो इधर से निकलेंगी वो सीधी यहाँ इस तरफ स्लोप लेंगी और तुरंत अरब सागर में गिर जाएंगी। और एक बात और है, ये नदियाँ भी जो हैं वो डेल्टा नहीं बनाती, यानी जो काली रिवर है या जो शरावती नदी है ये सब भी डेल्टा नहीं बनाती। क्यों क्यों नहीं बनाती, इसका रीज़न अलग है। ये नदी इधर से निकल रही है, ठीक है, अब ये नदी सीधी यहाँ गिर रही है और इनके पास ट्रैवल करने को डिस्टेंस भी ज़्यादा नहीं है, क्योंकि अरब सागर तो एकदम लगा हुआ है। हम इस एरिया की बात कर रहे हैं, हम ये वेस्टर्न घाट के पहाड़ हैं, ये मैं ब्लू कलर में बना रहा हूँ, ये वेस्टर्न घाट के पहाड़ हैं, तो उन्हें तो उतना ट्रैवल करना ही नहीं है, वो तो यहाँ से निकली यहीं की यहीं गिरना है। समुद्र बहुत नज़दीक है, समुद्र बहुत नज़दीक है, तो डिस्टेंस ट्रैवल बहुत ज़्यादा नहीं करना। और वेस्टर्न घाट की हाइट भी बहुत ज़्यादा है, तो वेस्टर्न घाट से वो बड़ी स्पीड से नीचे आएंगी और एकदम से डिस्टेंस भी ज़्यादा नहीं है, तो सीधा जाके समुद्र से मिल जाएंगी। फैलने का टाइम ही नहीं है, फैलने की जगह ही नहीं है, फैलने के लिए उतना डिस्टेंस ही नहीं है, ठीक है। तो बाकी नदियों का रीज़न क्या है कि वो एस्टुरी कि वो डेल्टा नहीं बनाती, वो रिफ्ट वैली में नहीं बहती, फिर भी नहीं बनाती डेल्टा, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो हाई ग्रेडियंट से गिरती हैं वेस्ट वेस्टर्न घाट के, और डिस्टेंस भी ट्रैवल करने को ज़्यादा नहीं होता, और वो सीधी अरब सागर में गिर जाती हैं। तो इनमें कुछ नदियां हैं ऐसी छोटी छोटी नदियां हैं जो जो वेस्टर्न घाट के वेस्टर्न घाट से निकलती हैं और फिर वो अरेबियन सी में फ्लो करती हैं। तो I hope ये सारे कंसेप्ट्स आपको क्लियर होंगे। अब हम आते हैं तापी रिवर के ऊपर। तापी रिवर का क्या सीन है? तापी रिवर को जुड़वा बहन बोलते हैं नर्मदा की। बिल्कुल ये इसका बेसिन है, लेकिन इससे पहले मैं अगर आपको एक डायग्राम में दिखाऊं, ये देखो जुड़वा बहन क्यों बोलते हैं।
आ, थोड़ा सा यहाँ पे ऐसे बनाना होगा मुझे, गुजरात वाला एरिया जो है, तो ये नर्मदा ऐसे बह रही थी, इसी के साथ साथ बस तापी चलती है। बस फर्क क्या है? फर्क ये है नर्मदा और तापी के बीच में पहाड़ आते हैं, इनको बोलते हैं सतपुरा के पहाड़, ठीक। और नर्मदा के ऊपर पहाड़ है विंध्या, तो नर्मदा तो बहती है विंध्या और सतपुरा के बीच में, और जो तापी है वो बहती है सतपुरा के साउथ में, सतपुरा के साउथ में जस्ट डेक्कन के ऊपर। तो तापी भी रिफ्ट वैली में बहती है और बिल्कुल एकदम नर्मदा जैसी है हर तरह से, मतलब जो डायरेक्शन है, जो, जो स्टेट्स कवर करती है, सब कुछ। तो तापी नदी जो है ये मध्य प्रदेश से निकलती है, ये मुल्तई रिजर्व फॉरेस्ट से निकलती है बैतूल डिस्ट्रिक्ट में। उसके बाद ये मध्य प्रदेश को फ्लो करती है पूरा, महाराष्ट्र को टच करती है, गुजरात को में चली जाती है, और फिर ये जाके जो है आ, ये सूरत के पास गिर जाती है गल्फ ऑफ खंबात में। ये भी गल्फ ऑफ खंबात में गिर जाती है। तापी नदी पे भी काफ़ी सारे डैम हैं, जैसे Kakrapar dam, Ukai dam, Girna dam या Prakash barrage. Prakash barrage, Girna dam, Ukai dam और काकड़ापार डैम। यहाँ पे आप देख सकते हैं बड़ा अच्छे से दिखाया हुआ है। देखो ये जो एरिया है ये महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश का बॉर्डर है, ये जो एरिया है। अब इसमें आप देख सकते हो ये बैतूल है, बैतूल से ये नदी निकली, ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के बॉर्डर पे फ्लो करती है पूरा, और ये फ्लो करके ये ऐसे पूरा महाराष्ट्र को क्रॉस करके मध्य प्रदेश में भी बह रही है, महाराष्ट्र में भी बह रही है, और फिर ये गुजरात चली जाती है। गुजरात फिर ये जाके सूरत के पास जाके ये अपने गिर जाती है अरेबियन सी में, ठीक है। यानी महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में इसका मेन वो है, और फिर ये गुजरात में जाके गिर जाती है अरब सागर में। तो तापी नदी के बारे में थोड़ा और जानेंगे हम। तापी नदी जो है ये हिल्स में भी बहती है और प्लेन्स में भी बहती है। हिली जो एरिया हैं जिनमें सतपुरा, सातमाला, महादेव, अजंता, गावलीगढ़ की पहाड़ियां हैं, वहां पे काफ़ी जंगल वाले इलाके हैं, वहां पे बहती है। और जो प्लेन्स वाला इलाका है उसे बोलते हैं खानदेश एरिया। खानदेश एरिया जो है यहाँ पे फर्टाइल एरिया है, ये यहाँ पे खेती होती है। यानी तापी नदी दो तरह के फिजिकल रीजन्स में बहती है, एक तो जंगलों वाला इलाका है जहाँ खेती नहीं होती, और एक जहाँ खेती होती है, कल्टीवेशन होती है, जिसे खानदेश का एरिया बोलते हैं। ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर नर्मदा के बाद दूसरी सबसे लंबी है, और ये भी रिफ्ट वैली में बहती है, और ये भी एस्टूरी बनाती है। तापी नदी की लंबाई कितनी है? 724 किलोमीटर, ठीक है। अच्छा, तापी नदी की सबसे ज्यादा लंबाई कहाँ है? मध्य प्रदेश में, 282 किलोमीटर। 724 में से 282 किलोमीटर जो है वो मध्य प्रदेश में है। तो नर्मदा की लंबाई भी सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में है और तापी की लंबाई भी सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में है। लेकिन अगर आप क्षेत्रफल की बात करें कि भाई ड्रेनेज एरिया, तो वो महाराष्ट्र में ज्यादा है। इनफैक्ट इसका ज्यादातर एरिया, मैं अगर 90% से भी ज्यादा कहूंगा तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, इसका लगभग 90% जो ड्रेनेज एरिया है वो महाराष्ट्र में है, दूसरे नंबर पे मध्य प्रदेश और फिर गुजरात। और यहाँ पे ये डायग्राम में भी बड़े आराम से आपको दिखाई दे रहा होगा।
ये देखो, ये जो बाउंड्री है ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र का बॉर्डर है, ठीक है। तो आप इस पे देख सकते हैं ज़्यादातर इसका जो पार्ट है महाराष्ट्र को फ्लो कर रही है, ये ज़्यादातर महाराष्ट्र में फ्लो कर रही है, मतलब जो ड्रेन कर रही है वो ये महाराष्ट्र को कर रही है, इसका बेसिन यहाँ है, बाकी मध्य प्रदेश में भी है लेकिन उतना नहीं है। तो हालांकि इसकी लंबाई मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा है, लेकिन इसका जो ड्रेनेज एरिया है वो, वो महाराष्ट्र में ज़्यादा है। उसके बाद तापी नदी जो है, तापी नदी जो है उसकी सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी कौन-कौन सी है? तो तापी नदी में पूर्णा, गिरना, पूर्णा, गिरना, बोरी, पंजरा, अनेर, अरुणावती, गोमई, यही सब नाम लिखे हैं यहाँ पे। जो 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 नदियां तापी में मिल रही हैं उनके नाम मैंने लिख दिए हैं यहाँ पे, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तापी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? लंबी, सबसे लंबी सहायक नदी है पूर्णा, दूसरे नंबर पे है गिरना। तो पूर्णा और गिरना सबसे इंपॉर्टेंट है तापी की ट्रिब्यूटरीज में। अब हम आते हैं माही नदी पे। तो हमने ब्रह्मपुत्रा पढ़ ली, नर्मदा पढ़ ली, तापी पढ़ ली और सारे कंसेप्ट पढ़ लिए। अब हम आते हैं माही रिवर पे। माही रिवर को हम माही सागर भी बोलते हैं। आपने गुजरात में एक डिस्ट्रिक्ट सुना होगा माही सागर, तो वो इसी के नाम पे है। तो माही सागर ये भी वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर है, वेस्टर्न इंडिया में फ्लो करती है, मध्य प्रदेश में शुरू होती है, फिर ये राजस्थान में जाती है, फिर ये लौट के गुजरात में आती है और फिर ये अरब सागर में गिर जाती है। माही सागर रिवर की जो एग्जैक्ट लोकेशन है, कहाँ से निकलती है, तो ये मिंडा विलेज है जो धार डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश में है। आइए मैं आपको मैप से समझाता हूं, बहुत ईजी हो जाएगा। देखिए ये इस एरिया पे फोकस करेंगे, यानी कि हम जो अब तीनों नदियां पढ़ेंगे तो हम एक तो पढ़ेंगे ये नदी जो है लूनी, अगेन ये पश्चिम की तरफ बह रही है इस तरफ, फिर हम पढ़ेंगे साबरमती और फिर हम पढ़ेंगे माही। लेकिन माही इनमें सबसे खास है, वो क्यों? देखो ये निकली यहां से मध्य प्रदेश से, ठीक है, मध्य प्रदेश से फिर ये ऊपर आई, अब ये घुस गई राजस्थान में, राजस्थान में फिर ये नीचे लौट के वापस आई, गुजरात में घुसी और फिर ये गल्फ ऑफ खंबात में गिर गई। यानी कि इस नदी का रास्ता बड़ा अलग तरह का है। और एक चीज और नोटिस करो यहां पे, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कर्क रेखा जिसे बोलते हैं। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को ये दो बार काट रही है। ये मध्य प्रदेश से निकली, फिर ये ऊपर गई, पहले ये नॉर्थ की तरफ फ्लो करती है राजस्थान की तरफ, तो ये ऊपर जा रही है, फिर ये लौट के आ रही है, तो यानी कि ये कर्क रेखा को दो बार काटती है, एक बार ऊपर जाते हुए राजस्थान की तरफ, मध्य प्रदेश से राजस्थान की तरफ जाते हुए, और एक बार राजस्थान से नीचे गुजरात की तरफ आते हुए ये दो बार क्रॉस करती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को। तो एग्जाम में बहुत कॉमन क्वेश्चन है ये कि कौन सी नदी है भारत में जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है, तो आंसर है वो नदी है माही। माही नदी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार क्रॉस करती है। और इसका रूट भी आपको अब एकदम क्लियर हो गया होगा। मध्य प्रदेश से निकली, ऊपर गई राजस्थान, राजस्थान से लौट के आई गुजरात और फिर गिर गई गल्फ ऑफ खंबत में। तो अब ये पढ़ना बड़ा आसान हो जाएगा आपके लिए।
तो ये मध्य प्रदेश से निकली और फिर ये थोड़े डिस्टेंस को ट्रेवल करने के बाद राजस्थान गई, फिर ये गुजरात गई और फिर गिर गई अरब सागर में। क्लियर? तो ऐसे ही पढ़ना चाहिए इन्हें। और इसके बाद ये वही लिखा है बस जो जो मैंने आपको रास्ता बताया था, तो उसमें वो कभी नॉर्थ वेस्ट में गई, कभी वो साउथ ईस्ट में गई, कभी वो वही सब लिखा है डायरेक्शंस, लेकिन बड़ा आसान है। और माही सागर डिस्ट्रिक्ट जो आता है गुजरात में, उसका नाम माही नदी के नाम पे ही है। अब इसमें कौन कौन से डैम हैं इसके ऊपर? माही सागर, माही बजाज सागर डैम और कडाना डैम, ये दो हैं इस नदी के ऊपर, माही बजाज सागर डैम और कडाना डैम। और ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है, एक बार मध्य प्रदेश से राजस्थान जाते समय और एक बार राजस्थान से फिर गुजरात आते समय। अब यहाँ पे आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज और बताता हूँ। अब ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये जब राजस्थान से गुजरात आ रही है तो ये ऐसे नीचे आ रही है। ये गुजरात के चार डिस्ट्रिक्ट को पानी देती है, पंचमहल डिस्ट्रिक्ट, वडोदरा, आनंद और खेड़ा, आनंद और खेड़ा, तो इनको ये पानी देती है। ये भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चार डिस्ट्रिक्ट जो हैं इनको ये पानी दे रही है। और एक इंटरेस्टिंग चीज जो मैं बताने वाला था वो ये है कि कई बार क्वेश्चन ये आता है कि कौन सी नदी है जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन को दो बार काटती है। अब देखो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ये आपको पता होना चाहिए सब चीजें क्या हैं। ये हमारी धरती है, ये इक्वेटर है यानी भूमध्य रेखा, ये है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो भारत से पास होता है, और ये है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, मकर रेखा इसे बोलते हैं हिंदी में। अब क्वेश्चन ये आता है कौन सी नदी है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है, तो आंसर है माही नदी, और हमने देख लिया कैसे वो दो बार काटती है, दो बार क्रॉस करती है। कौन सी नदी है जो इक्वेटर को दो बार क्रॉस करती है? अब इक्वेटर आप जानते हैं अफ्रीका से पास होता है, तो अफ्रीका में ये नदी है यहाँ पे जो कॉन्गो नदी है, ये इक्वेटर को दो बार क्रॉस करती है। तो अगर पूछें इक्वेटर को कौन सी नदी दो बार क्रॉस करती है, तो आंसर होगा कॉन्गो। और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, तो यहाँ पे ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जो है ये पास होता है, एक नदी है जिसका नाम है लिम्पोपो। लिम्पोपो नदी जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन को दो बार काटती है। तो लिम्पोपो नदी जो है वो कहाँ पे फ्लो करती है अगर ये पूछ लें, तो लिम्पोपो नदी जो है वो साउथ अफ्रीका में फ्लो करती है। साउथ अफ्रीका, मोजाम्बिक, मतलब ये भी अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की नदी है लिम्पोपो। तो लिम्पोपो नदी जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन यानी मकर रेखा को दो बार काटती है, उसको वो दो बार क्रॉस करती है। तो ये मैंने सोचा आपको बता दूं, आ सकता है। अब माही नदी में बस इतना ही है, कुछ ज़्यादा नहीं है। अब बात करते हैं साबरमती। साबरमती में भी कुछ ज़्यादा नहीं है, आपको मैं डायग्राम में एक बार साबरमती दिखा दूं, बहुत ही आसान। अब साबरमती देखो, ये साबरमती का उद्गम यहाँ से कहीं से हो रहा है और फिर ये ऐसे आ रही है। अहमदाबाद शहर साबरमती के किनारे है और ये सीधी यहाँ गल्फ ऑफ खंबत में गिर जाती है। वेरी वेरी सिंपल, यानी राजस्थान और गुजरात में फ्लो करती है, बिल्कुल सिंपल है, सीधी एकदम नदी है, कोई दिक्कत नहीं है। साबरमती नदी पे साबरमती आश्रम है जहाँ गांधी जी रहा करते थे और ये अहमदाबाद शहर इसके किनारे है। तो साबरमती नदी दो नदियों से मिलकर बनती है, एक का नाम है साबर और एक का नाम है हथमती। तो साबर और हथमती जब मिलती हैं तो बनती है साबरमती और ये राजस्थान और गुजरात में फ्लो करती है। ये राजस्थान से निकलती है उदयपुर से, राजस्थान के उदयपुर डिस्ट्रिक्ट से निकलती है और फिर ये साउथ की तरफ आती है, गुजरात की तरफ, और फिर ये अरब सागर में यानी कि गल्फ ऑफ खंबात में गिर जाती है। इसमें कुछ और छोटी-छोटी नदियां मिलती हैं जैसे वकाल, वत्रक, सी वगैरह, इनके नाम कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब बात करते हैं लूनी नदी। लूनी नदी आइए आपको मैप में दिखाते हैं कि लूनी नदी कहाँ है। लूनी नदी जो जालोर, बाड़मेर, जोधपुर, ये सारे जो राजस्थान के जो डिस्ट्रिक्ट हैं, तो लूनी नदी यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये राजस्थान से निकली अजमेर से, अरावली की पहाड़ियों से, फिर ये पश्चिम और दक्षिण की तरफ गई। वेस्टर्न फ्लोइंग है तो वेस्ट में तो जाएगी, तो वेस्ट में गई और फिर ये यहाँ पे कहीं खो गई। ये, ये कच्छ है तो ये कहीं रन ऑफ कच्छ में खो जाती है। यानी कि लूनी नदी जो है वो समुद्र में मिल ही नहीं रही। क्यों नहीं मिल रही उसका रीज़न बताता हूँ। क्योंकि लूनी नदी जो है वो उसमें उतना पानी नहीं है। कई बार इसमें फ्लैश फ्लड आते हैं या छोटे मोटे फ्लड आते हैं, लेकिन लूनी नदी में आ, लूनी नदी में पानी उतना ज़्यादा नहीं है और ये थार डेजर्ट से ग्रो कर, फ्लो करती है। ये जो डिस्ट्रिक्ट हैं बाड़मेर जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, जालौर वगैरह, ये थार डेजर्ट का पार्ट है। तो थार डेजर्ट से जब फ्लो करती है तो डेजर्ट वाले एरिया में वहाँ पे इस नदी में जो वाष्पीकरण है वो भी काफ़ी ज़्यादा होता है, पानी का लॉस काफ़ी ज़्यादा होता है। फिर वहाँ पे जो मिट्टी है, रेत है, वो है, उसी में वो ख़त्म हो जाती है, मतलब वो उतना वो ड्राई हो जाती है, नदी जो है ये ड्राई हो जाती है। इस वजह से लूनी नदी जो है वो यहाँ कच्छ में ही कहीं ख़त्म हो जाती है, वो वो यहाँ gulf of Kutch Arabian sea तक तो पहुँच ही नहीं पाती। तो लूनी नदी के बारे में जान लेते हैं। लूनी नदी जो है ये अजमेर से निकलती है, अरावली की पहाड़ियों से और पुष्कर वैली से निकलती है। उसके बाद ये ट्रैवल करती है साउथ ईस्ट पार्ट में, साउथ की तरफ जा रही है, ठीक है, और थोड़ा सा वेस्ट की तरफ जा रही है थार डेजर्ट में। फाइनली इसकी डायरेक्शन तो वेस्ट ही है, वो बीच बीच में कई बार साउथ ईस्ट हो जाता है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। उसके बाद फिर ये फाइनली रन ऑफ कच्छ जो है गुजरात, वहाँ पे खत्म हो जाती है। चार सौ पचानवे किलोमीटर ट्रेवल करती है टोटल। इस नदी को पहले सागरमती बोला जाता है, साबर नहीं सागरमती। फिर जब ये गोविंदगढ़ क्रॉस करती है तो फिर इसमें सरस्वती नदी आके मिलती है और फिर इसको जो है हम लूनी फाइनली बोलते हैं। यानी कि ये सरस्वती नदी जो है पुष्कर लेक से निकलती है और उसके बाद इसका नाम फिर लूनी होता है। ये एक्स्ट्रा डेटा, ये ज़रूरी नहीं है। इस पे डैम है, तीन डैम है, एक है दंतीवाड़ा, एक है सिपू और एक है जसवंत सागर। जसवंत सागर वहाँ के राजा थे जसवंत सिंह, उन्होंने बनवाया था।
तो ये आपको ध्यान रखना है। अब हम आते हैं अगली नदी पे जो है तावा नदी। तावा नदी में कुछ खास नहीं है, तावा नदी बस ये भी वेस्टर्न फ्लोइंग है, ये भी पश्चिम की तरफ फ्लो करती है, और शरावती नदी जो है कर्नाटक में वो भी वेस्टर्न फ्लोइंग है। तो तावा रिवर जो है ये सतपुरा में रेंज, सतपुरा के पहाड़ों से निकलती है, बैतूल में, मध्य प्रदेश में, और ये नर्मदा नदी की सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी है, यानी नर्मदा की सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी है तावा नदी, ठीक है। फिर शरावती नदी, शरावती जो नदी है ये कर्नाटक से निकलती है, ये भी वेस्ट की तरफ बहती है, और शरावती नदी जॉग फॉल बनाती है। भारत में जॉग फॉल जो बनते हैं तो शरावती नदी भी जो है वो जाके मिल जाती है अरेबियन सी में। तो यहीं पे हम खत्म करते हैं अपना वीडियो। आपको तीन क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवाता हूं, तीनों क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं। नर्मदा नदी जो है वो पश्चिम की तरफ बहती है, लेकिन जो बाकी पेनिनसुलर नदियां हैं वो पूर्व की तरफ बहती हैं, ऐसा क्यों? ये यूपीएससी में आया था 2013 में। तो इसमें तीन ऑप्शन दिए हैं, तीन वो दिए हैं रीजन, इनमें से कौन सा ठीक है। पहला, क्योंकि वो लीनियर रिफ्ट वैली में बहती है। दूसरा, वो विंध्या और सतपुरा के बीच में बहती है। तीसरा, कि जो स्लोप है वो पश्चिम की तरफ है। तो देखो इसमें तीसरा ऑप्शन तो पहले निकाल लेते हैं, बहुत ही गलत है। जो स्लोप है वो ईस्ट की तरफ है, पूर्व की तरफ है, बंगाल की खाड़ी की तरफ है, तो ये तो गलत हो गया। विंध्या और सतपुरा के बीच में बहती जरूर है, लेकिन क्या यही रीजन है कि वो आ, वो वेस्ट की तरफ बहती है? क्या सिर्फ यही रीजन है कि वो विंध्या और सतपुरा के बीच में बहती है? बिल्कुल नहीं। विंध्या और सतपुरा के बीच में तो वो बह सकती है, लेकिन उसका ये उसका ये ऑटोमेटिक मतलब नहीं होता कि इसलिए वो वेस्ट की तरफ बहती है। रीजन है ऑप्शन ए, यानी कि रिफ्ट वैली में बहती है, तो आंसर है वन ओनली। उसके बाद कौन सी नदी है इनमें से जो दक्षिण से पूर्व की, दक्षिण से नॉर्थ यानी उत्तर की तरफ बहती है, दक्षिण से उत्तर की तरफ, ठीक है। जैसे गंगा है वो नॉर्थ से साउथ की तरफ बहती है, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी सब ऐसे ही हैं। तो साउथ से नॉर्थ, दक्षिण से नॉर्थ की तरफ, तो कृष्णा, महानदी, गंगा, आंसर है सोन नदी। सोन नदी अमरकंटक से निकलती है और ऊपर जाके गंगा से मिलती है, तो साउथ से नॉर्थ की तरफ बहती है, तो आंसर है सोन। फिर ये क्वेश्चन है यूपीएससी 2014 में आया था, इनमें से कौन सी नदी है जो अरुणाचल प्रदेश में बहती है? बराक नदी, लोहित नदी और सुबानसिरी। तो बड़ा आसान है, इसका आंसर है लोहित और सुबानसिरी। इन दोनों को तो हम देख ही चुके हैं, लोहित नदी भी देख चुके हैं, सुबानसिरी भी देख चुके हैं, ब्रह्मपुत्रा में मिल जाती हैं। बराक नदी नहीं है, बराक भी हमने डायग्राम में देखा था, जो मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम और असम में बहती है, वो है बराक नदी, अरुणाचल में नहीं बहती, ठीक है। ब्रह्मपुत्रा की जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है वो उनमें से है बराक नदी, तो बराक नदी नहीं बहती, तो इसका आंसर है two and three only. So अब तक हमने क्या क्या किया, हमने इंडस कर ली, राइट, हमने इंडस की ट्रिब्यूटरी कर ली सारी, फिर हमने गंगा नदी कर ली, फिर हमने ब्रह्मपुत्रा नदी कर ली, फिर उसके बाद हमने ये सारी नदियाँ कर ली, लूनी, साबरमती, माही, नर्मदा, तापी वगैरह, ये सब हम कर चुके हैं। यानी इतना भारत जो है मैं शेड कर रहा हूँ, ये हम कवर कर चुके हैं।
तो हमारा क्या क्या बचा है अब? अब हमारी ये नदियाँ बची हैं, इनमें भी ईस्टर्न फ्लोइंग बची हैं, क्योंकि नर्मदा और तापी तो हम कवर कर चुके हैं, ठीक है, नर्मदा और तापी। तो अब हम जो है आ, हम कवर करेंगे इसमें, जैसे ब्राह्मणी कवर करेंगे, हम बैतारनी कवर करेंगे, फिर हम इसमें महानदी कवर करेंगे, फिर इसमें हम गोदावरी कवर करेंगे, कृष्णा कवर करेंगे, कावेरी कवर करेंगे, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, राइट। फिर हम इसमें और भी छोटी छोटी नदियां हैं, पेन्नार है, पालार है, पोनैयार है, फिर इसमें सुवर्ण रेखा है, कुछ आंध्रा की छोटी छोटी नदियां हैं, नागवल्ली वगैरह, वो सब भी हम कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसमें हम कवर करेंगे ईस्टर्न फ्लोइंग रिवर। अब ईस्टर्न फ्लोइंग का मतलब क्या होता है? बड़ा आसान है, ये नॉर्थ ईस्ट है, इसका मतलब साफ है, इस तरफ ईस्ट होता है और इस तरफ वेस्ट होता है। सो इसमें हम जो नदियां इस तरफ बह रही हैं, और अगर इस तरफ बह रही हैं तो वो कहाँ पे गिरेंगी? वो यहाँ पे गिरेंगी, यानी ये है बंगाल की खाड़ी। तो ये नदियाँ सारी की सारी ड्रेन करती हैं बे ऑफ बंगाल में। और बाकी जो कॉम्प्लेक्स कंसेप्ट हैं वो हमने सेकंड वीडियो में कवर कर लिए थे कि ये नदियाँ ईस्टर्न फ्लोइंग है तो ईस्टर्न क्यों हैं, क्योंकि जो हमारा पेनिनसुला है भारत का, उसका झुकाव इस तरफ होता है, इसलिए ये नदियाँ जो हैं इनका ग्रेडियंट इस तरफ है, तो इसलिए इस तरफ फ्लो करती हैं। तो कौन कौन सी नदियाँ हम पढ़ेंगे इस आखिरी वीडियो में रिवर्स के? महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, पेन्नार, सुवर्णरेखा, ब्राह्मणी, बैतारनी भी है साथ में, शारदा, पोनैयार और वैगई। इनमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाली हैं, ये बड़ी नदियां हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इन पे तो असंख्य क्वेश्चन बन सकते हैं, सारे बताऊंगा, एक एक क्वेश्चन आपको बताऊंगा, ठीक है। और ये जो हैं ये हम शॉर्ट में पढ़ेंगे। सो चलिए शुरू करते हैं पहली नदी के साथ जो है महानदी। अब अगर इस डायग्राम को आप ध्यान से देखो, ठीक है, दक्षिण भारत की बात हो रही है, पेनिनसुलर इंडिया की बात हो रही है। अब इसमें आप इस तरफ आ जाओ, अब हमारा मतलब सिर्फ इन्हीं राज्यों से रहेगा, यानी कि ओडिशा से रहेगा या आंध्र प्रदेश से रहेगा, तेलंगाना से रहेगा, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु, इन्हीं से हमारा मेनली मतलब रहेगा। सो, अब इसमें अगर आप ध्यान से देखें कि महानदी, तो मैप से ही आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ये राज्य कौन सा है? ये ये छत्तीसगढ़ है, ये जो मैंने बना रहा हूँ ये छत्तीसगढ़ है, और ये वाला जो है ये ओडिशा है। यानी कि अगर आप ध्यान से देखें तो ये नदी छत्तीसगढ़ से निकल रही है, ठीक है, उसके बाद ये फ्लो करके घुस जाती है उड़ीसा में और फिर ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। इतना सिंपल है, ठीक है। लेकिन याद रखिए नदी कभी भी इतनी सिंपल नहीं होती कि नदी ऐसी बह रही है सीधी एकदम बस यहाँ से यहाँ, उसमें ऑब्वियसली और भी नदियाँ जुड़ती हैं काफ़ी सारी। और जैसे मान लो ये कोई नदी है, अब इसमें ये बहुत सारी नदियाँ जुड़ रही हैं, इसकी सहायक नदियाँ हैं, ये हैं, यानी नदी सिर्फ इतना एरिया कवर थोड़ी कर रही है। नदी नदी की मुख्य धारा तो ये है, लेकिन ये सब भी तो एरिया नदी का ही है, तो इन सबको मिला के हम बोल देते हैं नदी का बेसिन।
नदी का ये बेसिन है। वो बेसिन मतलब उतना एरिया जो नदी और उसकी ट्रिब्यूटरीज मिलके जिसको ड्रेन कर रही हैं, उसको बोलते हैं नदी का बेसिन। तो अगर मैं ध्यान से देखूं महानदी, तो क्या ये सिर्फ छत्तीसगढ़ और ओडिशा को ड्रेन करती है या कहीं और भी करती है? हाँ, मुख्य धारा तो यही है, लेकिन अगर इसका बेसिन है तो वो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। ठीक है, तो बेसिन में कौन-कौन से स्टेट आ जाएंगे? बेसिन में इसमें थोड़ा सा हिस्सा, अब ये महाराष्ट्र है इतना बड़ा ये, ठीक है, तो ये जो नदी है इसका जो थोड़ा सा बेसिन है महाराष्ट्र को भी छूता है, थोड़ा सा ये ऊपर मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग हुआ था तो ये मध्य प्रदेश को भी छूता है, राइट। थोड़ा सा ये उड़ीसा के ऊपर ये क्या है, झारखंड है, तो थोड़ा सा झारखंड को भी टच करता है। तो नदी का जो अपवाह तंत्र होता है, जो बेसिन होता है, वो काफ़ी बड़ा होता है। क्लियर? तो अब इसमें शुरू करते हैं महानदी। तो महानदी जो है ये मेनली छत्तीसगढ़ और ओडिशा को ड्रेन करती है, परंतु थोड़ा सा इसका हिस्सा झारखंड, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश को भी ड्रेन करता है। तो टोटल लगभग डेढ़ लाख स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है उसको ये ड्रेन करती है। ड्रेन करना मतलब वहाँ पे पानी देती है, वहाँ पे इसकी पहुँच है, ठीक है, तो उसको ड्रेन करती है। 900 किलोमीटर लंबी ये नदी है महानदी, 900 किलोमीटर। अब ये सबसे ज़्यादा इसका जो ड्रेनेज एरिया है वो कौन से राज्य में है, यानी महानदी सबसे ज़्यादा जो इसका एरिया है, क्षेत्रफल है जिसको ये ड्रेन करती है, वो है छत्तीसगढ़ में। ठीक है, उड़ीसा से भी ज़्यादा छत्तीसगढ़ में है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और महानदी के पानी को लेकर छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में अक्सर विवाद रहता है। सो छत्तीसगढ़ में बावन पॉइंट नौ और उड़ीसा में 46.3, और बस बाकियों में तो फिर ना के बराबर, छूती है सिर्फ झारखंड, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश को तो सिर्फ छूती है, क्योंकि यहाँ पे हम डायग्राम में देख सकते हैं मेजरली ये छत्तीसगढ़ में और उड़ीसा में फ्लो करती है। ठीक है, कोई डाउट यहाँ पे? तो अगर पहला क्वेश्चन मैं दे दूं कि भाई महानदी का सबसे बड़ा बेसिन, सबसे बड़ा बेसिन कौन से राज्य में है, तो आंसर हो गया छत्तीसगढ़। एक बात और याद रखना, बेसिन को आप लंबाई से कंफ्यूज मत करना। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई महानदी की लंबाई सबसे ज्यादा किस राज्य में है, तो ये क्वेश्चन तो अलग है, क्षेत्रफल अलग होता है, लंबाई अलग होती है। समझ गए बात को? तो कहीं पे नदी की लंबाई छोटी हो सकती है, लेकिन हो सकता है एरिया काफी ज्यादा हो उसका वहां पे। समझ में आया? क्योंकि एरिया जो होता है वो लेंथ ही नहीं, इंटू ब्रेड्थ भी होता है। तो नदी कहीं पे बहुत ज्यादा फैली हुई है मान लो, लेकिन लंबाई कम है तो भी वहां एरिया ज्यादा हो सकता है। तो लेंथ अलग चीज होती है बिल्कुल। ठीक है, अब आते हैं दूसरे सवाल पे। दूसरा सवाल ये कि महानदी जो है उसका, उसका जो लेंथ है वो भारत के सबसे ज़्यादा किस राज्य में है। देखो महानदी की जो लेंथ है वो लगभग 851 किलोमीटर है। यहाँ पे मैंने आपको 900 राउंड अप करके बताई थी, ठीक है, 851 किलोमीटर है, जिसमें से 357 है छत्तीसगढ़ में और चार सौ चौरानवे है उड़ीसा में, यानी कहानी बदल गई है। अगर मैं लंबाई की बात करूं तो उड़ीसा में महानदी काफ़ी ज़्यादा है, चार सौ चौरानवे किलोमीटर यहाँ पे है और छत्तीसगढ़ ये। एग्जाम में ज़्यादातर लेंथ आता है, अगर आता है तो, ठीक है, एग्जाम में लेंथ ज़्यादा पूछते हैं, बेसिन पूछते कम है।
तो महानदी की लंबाई ओडिशा में ज़्यादा है, लेकिन बेसिन छत्तीसगढ़ में ज़्यादा है। कोई डाउट यहाँ तक? फिर महानदी निकलती कहाँ से है? देखिए, नदी का जो उद्गम है या नदी का जो स्रोत है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नदी निकलती है ये सिहावा माउंटेन, धमतारी डिस्ट्रिक्ट, छत्तीसगढ़। एक बात और आपको बता दूं, इंटरनेट से मैंने आपको हज़ार बार कहा है आप मत पढ़ो, आप सिर्फ मेरे static gk के वीडियोस देखो। इंटरनेट पे इतनी चीज़ें गलत हैं, मैं static gk की तो कह सकता हूँ कम से कम कि इंटरनेट पे 90% से ज़्यादा वेबसाइट्स गलत डेटा देती हैं। मेरा जो डेटा है वो सेंट्रल वाटर कमीशन की वेबसाइट से है और मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति की वेबसाइट से है, ऑफिशियल सरकारी डेटा है, तो इस पर आप पूरी तरह से आंख बंद करके रिलाई कर सकते हैं और, और एग्जाम में कभी दिक्कत हो तो चैलेंज भी कर सकते हैं। ठीक है, तो महानदी निकलती कहाँ से है? सिहावा माउंटेन, धमतारी डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। फिर ये जो नदी है काफ़ी ज़्यादा कृषि को सपोर्ट करती है। वैसे महानदी में फ्लड्स भी बहुत आते हैं। वैसे भारत में जो बड़ी नदियां हैं जो बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, महानदी हो गई या महानदी, गोदावरी, कृष्णा या कावेरी, तो ये सारी की सारी फ्लड्स काफ़ी लेकर आती हैं, ये बात ध्यान रखनी है। और ये सारी नदियां डेल्टा बनाती हैं, महानदी भी, गोदावरी भी, कृष्णा भी। कृष्णा और गोदावरी का तो डेटा मिल भी जाता है बल्कि, और कावेरी भी। Mahanadi delta, Godavari delta, Krishna delta और और कावेरी डेल्टा। कावेरी, ये सारी नदियाँ डेल्टा क्यों बनाती हैं? क्योंकि यहाँ पे ये आसानी से फैल जाती हैं। ठीक है, दूसरी बात, डेल्टा बनाने के लिए एक चीज़ है, नदी का बहाव स्लो होना चाहिए। तो नदियाँ स्लो हो जाती हैं, ये सारी नदियाँ अपने साथ काफ़ी ज़्यादा सिल्ट, मिट्टी वगैरह लेकर आती हैं, इस वजह से नदी का बहाव स्लो हो जाता है। और जो ईस्टर्न घाट्स हैं वो भी कोई कंटिन्यूस तो है नहीं, राइट। तो ये आसानी से नदियाँ फैलती हैं। जब नदी में मिट्टी नीचे बैठ जाती है तो हमने देखा था डेल्टा कैसे बनता है, तो वो उसको स्प्लिट कर देता है बहाव को दो हिस्सों में, फिर दो चार में, फिर ऐसे नदी धीरे धीरे फैलती जाती है और डेल्टा बनता जाता है। तो अब इसमें ये नदी कृषि काफ़ी होता है, लगभग ये नदी जहाँ भी ड्रेन करती है उसका 50% से ज़्यादा जो एरिया है वो एग्रीकल्चर लैंड है, वहाँ पे खेती करी जाती है और नदी जो है बंगाल की खाड़ी में जाके मिल जाती है। अच्छा, अब इस नदी के कोर्स के बारे में बात करते हैं। तो ये नदी जो है सबसे पहले इसमें मिलती है सेवनाथ नदी। इसको शिवनाथ बोलते हैं कई लोग, लिखते हैं सेवनाथ, कई जगह आप बुक्स में शिवनाथ भी देखोगे लिखा हुआ, ठीक है। जो एडवांस किताबें हैं थोड़ी सी, मैंने उनमें देखा कि शिवनाथ वर्ड यूज़ करा है रादर देन सेवनाथ, बात एक ही है, उच्चारण शिवनाथ ही है। तो शिवनाथ नदी इसमें मिलती है सबसे पहले और फिर ये जो है ओडिशा में एंटर कर जाती है।
शिवनाथ नदी जो है ये सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी है महानदी की, इसकी लेंथ है 290 किलोमीटर, ये भी आपको ध्यान रखना है। देखो एक नदी में जो सहायक नदियां होती हैं, सहायक नदियां जिन्हें उपनदियां भी बोल सकते हो आप, तो ये, अ, जो सहायक नदियां हैं इनमें सबसे लंबी कौन सी है और सबसे लार्जेस्ट यानी सबसे बड़ी कौन सी है, इन दोनों में भी फर्क होता है। सबसे बड़ी सहायक नदी उसे बोलते हैं जो सबसे ज़्यादा पानी कंट्रीब्यूट करती है, ठीक है, लेकिन सबसे लंबी उसे बोलते हैं जिसकी लंबाई सबसे ज़्यादा है। अब अगर मैं बोल रहा हूं कि शिवनाथ नदी सबसे लंबी है, मतलब महानदी में जितनी भी नदियां मिलती हैं उनमें सबसे लंबी शिवनाथ है। शिवनाथ की लंबाई 290 किलोमीटर है, ठीक है, तो लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है महानदी की शिवनाथ। उसके बाद संबलपुर जो एरिया है उड़ीसा का, वहां पे हीराकुद डैम बनाती है महानदी, जो कि भारत का सबसे लंबा डैम है, ठीक है, सबसे लंबा डैम भारत का कौन सा है? हीराकुद। उसके बाद ये कटक में भी फ्लो करती है, राइट, कटक में भी फ्लो करती है। और मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ये इसका बेसिन है नदी का। तो आप देख सकते हैं कि जो महानदी है, राइट, जो महानदी है ये है हमारी महानदी, ये महानदी है, ये बंगाल की खाड़ी में गिर गई, कोई डाउट। अब इसको ध्यान से देखो, ये नदी, ये हमारा दक्षिण भारत है, तो ये नदी ऐसे फ्लो कर रही है रफली, ठीक है, रूट इसका थोड़ा अलग है लेकिन रफली ये ईस्टर्न फ्लोइंग है। तो जब नदी इस तरफ फ्लो कर रही है तो आप इमेजिन करो कि आप इस नदी में नाव में बैठे हो, तो आप आपकी नाव भी तो इस तरफ ही जाएगी, यानी आपके लेफ्ट में क्या होगा ये एरिया, और आपके राइट में क्या होगा ये, यानी ऊपर लेफ्ट हो गया नीचे राइट हो गया, कोई डाउट इसमें? तो अब इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी में पूछूं कौन सी हो गई, जो ऊपर से गिर रही है, यानी हसदेव, ठीक है, हसदेव, मांड, इब, ये सब जो इसमें मिल रही हैं ये नदियां हैं लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी। लेकिन जो टेल है, ओंग है, ये सारी हैं राइट बैंक ट्रिब्यूटरी। तो इसमें आपको कोई डाउट नहीं होगा, एक बार आपको डायग्राम क्लियर हो गया तो कौन-कौन सी इसकी सहायक नदियां हैं, यानी इतनी सारी नदियां इसमें मिल रही हैं, शिवनाथ मिल रही है, हसदेव, मांड, इब, ओंग, जोंक और टेल। सुपर इजी, ठीक है, सुपर इजी, ठीक है। कौन कौन सी नदियां मिल रही हैं एक बार फिर देखते हैं। शिवनाथ मिल रही है, फिर जोंक मिल रही है, फिर हसदेव, मांड, इब, टेल, ओंग और जोंक, ये सारी नदियां इसमें मिल जाती हैं, ये सारी इसकी ट्रिब्यूटरी हैं। अब आपके लिए चीज़ें आसान हो जाए इसके लिए मैंने एक फ्लो चार्ट बनाया है आपके लिए। ये आपको कहीं नहीं मिलेगा, ये मेरा अपना फ्लो चार्ट है <laughs> जो मैंने अपनी पेंट ब्रश में बनाया है, अपनी लिमिटेड स्किल यूज़ करके। मेरे पास डिजिटल मुझे स्किल ज़्यादा नहीं है, लेकिन ये मैंने एक समझाने के लिए बना दिया तो आपको आसान हो जाएगा। देखो ये नदी निकली पहले धमतारी डिस्ट्रिक्ट से, ये इसका उद्गम है यानी सोर्स है। सबसे पहले इसमें कौन सी नदी मिली? शिवनाथ, फिर इसमें मिली हसदो, फिर इसमें मिली जोंक, ठीक है, जोंक, सेवनाथ, हसदो और जोंक। और डायग्राम के साथ आप कोरिलेट करो, ऐसा नहीं है कि आपको कोरिलेट नहीं करना। सेवनाथ, हसदेव और जोंक, ये जोंक, और ये जो नदी हैं ये अब यहाँ ध्यान से देखो, ये है जोंग, ये तो ये हमारी जो है ये महानदी है। सेवनाथ और हसदेव कहाँ से मिल रही हैं? ऊपर, ऊपर मतलब क्या था? लेफ्ट। तो ये लेफ्ट, ये लेफ्ट है और ये राइट है। और वैसे भी बड़ा आसान है, आप यहाँ से बैठो नाव लेके, आप नाव लेके यहाँ से जाओ, ये सी है यानी बंगाल की खाड़ी है, तो आपके लेफ्ट में क्या आएगा? लेफ्ट में ये आएगा, राइट में ये आएगा, आपकी नाव यहाँ से यहाँ चल रही है। तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हो गई सेवनाथ और हसदो, और राइट बैंक हो गई जोंग। ठीक है, तो सबसे पहले इसमें मिलती है सेवनाथ, फिर मिलती है हसदो, और फिर इस तरफ से मिलती है जोंग। फिर ये सरनगढ़, सरनगढ़ ये जगह जो रायगढ़ में है छत्तीसगढ़ में, फिर ये क्रॉस कर गई सरनगढ़ को, फिर मांड और इब नदी इसमें मिलती हैं, अगेन लेफ्ट बैंक से मिलती हैं। तो डायग्राम फिर देखते हैं, तो मांड और इब लेफ्ट बैंक से मिल रही हैं ऊपर से, ठीक है। उसके बाद आगे आ जाओ, फिर ये संबलपुर को क्रॉस करती है, फिर इसमें राइट बैंक से ओंग और टेल मिलती हैं। तो ये देखिए नीचे से ओंग और टेल मिल रही हैं, और उसके बाद ये सोनपुर क्रॉस कर जाती है और फिर ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। इस डायग्राम से भी आप एक कहते हैं ना स्कीमा, स्कीमा ऑफ थिंग्स कि भाई कैसे हो रहा है, तो इसमें आपको एक ईजिली पता चल जाएगा, वरना ये डायग्राम भी अपने आप में बहुत अच्छा है। को, कोई डाउट इसमें? महानदी में एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जानी चाहिए मेरे हिसाब से अब। तो ये महानदी है, सुपर इजी। अच्छा, महानदी के ऊपर कौन-कौन से डैम बने हुए हैं? हीराकुड बना हुआ है, फिर दुधवा डैम है, दुधवा डैम जो है धमतारी में है, ये छत्तीसगढ़ में, जहाँ से नदी निकलती है धमतारी डिस्ट्रिक्ट छत्तीसगढ़। फिर गैंगरेल डैम है, बहुत बड़ा डैम है गैंगरेल, और भिलाई स्टील प्लांट को पानी देता है गैंगरेल डैम, इसको रविशंकर सागर भी बोलते हैं, ये भी धमतारी डिस्ट्रिक्ट में। फिर सोंदूर डैम है, सोंदूर डैम जो है ये सोंदूर नदी पे है जो महानदी की ट्रिब्यूटरी है, तो डायरेक्टली महानदी पे नहीं है सोंदूर, लेकिन उसके बेसिन में आता है क्योंकि उसकी ट्रिब्यूटरी है एक सोंदूर, छोटी सी ट्रिब्यूटरी है, उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम के लिए, लेकिन बस याद रख लो सोंदूर। फिर हसदेव बांगो डैम है जो हसदेव नदी पे है, और हसदेव आप जानते हैं ये, आ, ये महानदी की ट्रिब्यूटरी है हसदेव। और तंदुला डैम है जो तंदुला नदी पे, अगेन ये शिवनाथ नदी की ट्रिब्यूटरी है तंदुला, और शिवनाथ या सेवनाथ, और शिवनाथ जो है फिर वो जाके महानदी में मिल जाती है। तो ये सारे डैम या तो महानदी पे हैं या महानदी की ट्रिब्यूटरीज में हैं, कोई डाउट इसमें? तो ये सारे डैम बने हुए हैं। फिर महानदी जो है Satkosia tiger reserve, Satkosia tiger reserve कहाँ है? सिमलीपाल और सतकोसिया कहाँ पे है? उड़ीसा में। तो सतकोसिया टाइगर रिजर्व जो है इसमें सतकोसिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है और बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है, ठीक है। सतकोसिया टाइगर रिजर्व के अंदर Satkosia wildlife sanctuary, Satkosia gorge wildlife sanctuary. Gorge मतलब क्या? जब नदी पहाड़ में से छेद बना के निकल जाती है तो उसे गॉर्ज बोलते हैं। तो यहाँ पे जो पहाड़ हैं उनमें से ये नदी छेद बनाती है और वहां से निकलती है, तो सतकोसिया टाइगर रिजर्व में से निकलती है, ठीक है। तो ये गॉर्ज महानदी के द्वारा बनता है सतकोसिया टाइगर रिजर्व में, यानी महानदी सपोर्ट करती है सतकोसिया टाइगर रिजर्व में। और महानदी बेसिन जो है वो खनिज में भी काफ़ी उच्च क्वालिटी का है, यानी मिनरल रिसोर्सेज काफ़ी हैं।
तो इंडस्ट्रीज़ काफ़ी हैं महानदी बेसिन में। कुछ इंडस्ट्रीज़ आपको बता देता हूँ, जैसे भिलाई स्टील प्लांट है, आयरन स्टील प्लांट भिलाई, या एल्यूमिनियम फैक्ट्री है हीराकुड और कोरबा में, पेपर मिल है कटक में, और सीमेंट फैक्ट्री सुंदरगढ़ वगैरह में। तो ये जो आ, सारी इंडस्ट्रीज़ वगैरह हैं काफ़ी हैं महानदी बेसिन में, और एग्रीकल्चर भी काफ़ी होता है महानदी बेसिन में। कोई डाउट? महानदी यहाँ पे ख़त्म होती है हमारी। अब आप महानदी से रिलेटेड कोई भी ऐसा सवाल नहीं है जो ना कर पाएँ। चलिए अब हम आते हैं दूसरी नदी पे, और वो है गोदावरी, दक्षिण गंगा गोदावरी। अब ध्यान से देखो यहाँ पे कितना आसान है। अभी तो मैं फैला नहीं रहा नदी को, अभी मैं बेसिन नहीं दिखा रहा, अभी तो सिर्फ मुख्य धारा दिखा रहा हूँ। तो ये नासिक है, नासिक से निकली गोदावरी नदी, ठीक है। यहाँ पे एक भगवान शिव का मंदिर है बहुत बड़ा, त्र्यंबकेश्वर, ठीक, नासिक में त्र्यंबकेश्वर, जो बारह ज्योतिर्लिंग है ना, उनमें से एक त्र्यंबकेश्वर भी है। भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंग हैं, जैसे दूसरे भी हैं, महाकालेश्वर है, ओमकारेश्वर है और बहुत सारे हैं, तो उनमें एक त्र्यंबकेश्वर भी है। तो नासिक में त्र्यंबकेश्वर जो मंदिर है वहाँ से निकलती है गोदावरी, यानी ये महाराष्ट्र को क्रॉस करी, पूरा महाराष्ट्र, नांदेड़ वगैरह। अब ये कौन सा स्टेट आ गया? ट्रायंगल। ट्रायंगल मतलब टी, टी मतलब तेलंगाना। कोई डाउट? तो ये वाला जो स्टेट है ये तेलंगाना है, ये है तेलंगाना। तेलंगाना में घुसी तो ये तेलंगाना से निकली। अब तेलंगाना किससे अलग हुआ था? ये कौन सा स्टेट है? ये जो एक हनुमान जी की गदा जैसा दिखता है, तो ये है आंध्र प्रदेश, राइट। तो अब ध्यान से देखिए, ये नदी महाराष्ट्र से निकली, फिर ये तेलंगाना में गई और फिर आंध्र प्रदेश में गई और फिर डेल्टा बना के गिर गई बंगाल की खाड़ी में। आसान है, ठीक है। लेकिन ये तो मुख्य धारा है। लेकिन अगर मैं बेसिन की बात करूं तो इसका बेसिन तो ऑफकोर्स काफी बड़ा होगा। तो बेसिन में इसके क्या क्या आ गया, मैं आपको डायग्राम में दिखाता हूं। बेसिन में मतलब महाराष्ट्र, ठीक है, आंध्रा और तेलंगाना, ये तो मेन है। तो यहाँ पे आंध्रा तेलंगाना एक ही कर, रख के दिखाया हुआ है। और आ, ये मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और कर्नाटक भी इसमें आ जाते हैं। यानी छुएगी किस किस को ये, अगर आप देखें यहाँ पे तो ये उड़ीसा है, तो ये उड़ीसा में भी छू रही है, राइट। फिर ये छत्तीसगढ़ में भी छू रही है ऊपर, फिर ये ऊपर देखिए यहाँ मध्य प्रदेश को भी छू रही है, राइट। तो और ये यहाँ पे कर्नाटक को भी छू रही है, ये जो है ये कर्नाटक है, ये कर्नाटक है, तो कर्नाटक को भी छू रही है। तो बेसिन बाकी उनको भी छूती है, लेकिन मेन ये नदी किस में है? मेन ये नदी है महाराष्ट्र में, आ, आ, तेलंगाना में और ये आंध्रा में, ठीक है। एक रफ मैं आपको आउटलाइन बता रहा हूँ। तो गोदावरी नदी के बारे में बात करते हैं। गोदावरी नदी जो है इसे दक्षिण गंगा बोलते हैं। गोदावरी नदी जो है ये भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है गंगा नदी के बाद, ठीक है। और दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है गोदावरी, और गंगा के बाद भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है Godavari. This is very important. Ganga की जो लंबाई है 2525 किलोमीटर है, गोदावरी की अभी आपको बताऊंगा। और गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है? ये सह्याद्री ब्रह्मगिरी के जो पहाड़ हैं त्र्यंबकेश्वर, वहां से निकलती है। बस आप इतना याद रखो, त्र्यंबकेश्वर से निकलती है, नासिक से, इतना काफी है।
ये नदी अगेन बहुत बड़ी है, तीन लाख किलोमीटर स्क्वायर का एरिया ड्रेन करती है ये, जो भारत के सबसे बड़े रिवर बेसिन्स में से एक है। फिर ये नदी जो है, इसका अगर मैं फ्लो की बात करूं तो सबसे ज़्यादा एरिया के हिसाब से, यानी कैचमेंट एरिया जो इसका है वो कहाँ है, तो वो है महाराष्ट्र में। ठीक है, महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा है, फिर आंध्रा तेलंगाना में है और बाकियों में तो बस छूती है तो उतना ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है महाराष्ट्र और फिर आंध्रा और तेलंगाना। कोई डाउट? पहले तेलंगाना आता है तो तेलंगाना प्लस आंध्रा लिखें तो ज़्यादा अच्छा है। इसकी लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर, यानी गंगा से तो काफ़ी छोटी है, गंगा पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है, पर हाँ काफ़ी मतलब इसकी भी लंबाई है। और इसमें महाराष्ट्र में इसकी लंबाई है छः सौ चौरानवे किलोमीटर, यानी इसका जो आ, इसका जो एरिया है वो भी सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है और इसकी जो लंबाई है वो भी सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है। तो दोनों में इस बार महाराष्ट्र हो गया आंसर, क्लियर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एरिया वाइज तो महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा है, इस नदी का लगभग पचास परसेंट ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कि वो महाराष्ट्र में है। अब इसमें कौन कौन सी नदियां मिलती हैं, तो यहाँ पे देखिए ये टेबल बहुत खूबसूरत है, सेंट्रल वाटर कमीशन की वेबसाइट से ली गई है ये टेबल। सो यहाँ देखिए ट्रिब्यूटरीज, ठीक है, और गोदावरी तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी नदियां इसमें मिलती हैं। तो कौन कौन सी नदियां मिलती हैं, तो गोदावरी जो है एक अपर गोदावरी होती है, एक मिडल गोदावरी और एक लोअर गोदावरी। तो ये मैं आपको डायग्राम में दिखा के बताऊंगा कि गोदावरी के तीन हिस्से कौन से हैं। तो नदियां इसमें मिलती हैं प्रवरा, पूर्णा, मंजीरा, मनेर, पैनगंगा, वारदा, प्राणहिता, इंद्रावती और शबरी। ठीक है, ये सारी नदियां जो हैं गोदावरी में मिलती हैं। तो इसमें अगर आप देखें यहाँ पे, पहले देखते हैं कि कौन सी नदी सबसे लंबी है और कौन सी नदी सबसे ज़्यादा पानी जोड़ती है, यानी कैचमेंट एरिया जिसका ज़्यादा है। अब यहाँ पे आप देखें कि अगर मैं पूछूं इस नदी की लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी कौन सी है, लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी वही होती है जो सबसे ज़्यादा जिसका एरिया होता है, यानी सबसे ज़्यादा एक तरह से पानी जोड़ेगी, कैचमेंट एरिया उसका ज़्यादा है। तो यहाँ पे एक एरिया दिखा दिया। तो लार्जेस्ट अगर आप देखें तो लार्जेस्ट है इसकी प्राणहिता, लार्जेस्ट है इसकी प्राणहिता। लेकिन लंबाई किसकी ज्यादा है, लॉन्गेस्ट है इसमें मंजीरा। मंजीरा और प्राणहिता में थोड़ा ही फर्क है, लेकिन मंजीरा है। ठीक है, तो इसकी सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी कौन सी है, लॉन्गेस्ट मंजीरा। लार्जेस्ट कौन सी है, प्राणहिता। कोई डाउट यहां पे? तो ये भी आपको ध्यान रखनी है ये चीज। अब ये नदी है, इट्स वेरी वेरी इजी, आप देख के डरना मत कि इतनी सारी नदियां मिल रही हैं, इतना आसान बना दूंगा आपके लिए कि आप कहेंगे कोई चीज है। अब इस डायग्राम को ध्यान से देखो, ये त्र्यंबकेश्वर से निकली गोदावरी, अब ये आ रही है, ये आ रही है महाराष्ट्र में आ रही है, क्रॉस कर रही है, राइट।
फिर ये तेलंगाना और फाइनली आंध्रा, राजमुंद्री के पास ये जो है स्प्लिट हो जाती है। ईस्ट गोदावरी और वेस्ट गोदावरी डेल्टा बनाया, फैल गई और गिर गई बंगाल की खाड़ी में। इजी, यानी पहले महाराष्ट्र, फिर तेलंगाना, फिर आंध्रा। अब इसमें आप नदी में बैठे हो तो आपकी लेफ्ट बैंक कौन सा होगा? ऊपर। ऊपर जो होगा वो लेफ्ट बैंक होगा, नीचे जो होगा वो राइट बैंक होगा। ठीक है, तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी है इसकी? मोटा मोटी इस डायग्राम में आपको क्या नजर आ रहा है, डिटेल में तो बाद में जाएंगे। ये देखिए पूर्णा, पूर्णा नदी इसमें मिल रही है लेफ्ट बैंक से। फिर ये देखिए, ये नदी देख रहे हैं वारधा, वारधा मिल रही है इसमें। ये नदी देख रहे हैं वैन गंगा, वैन गंगा। अच्छा, आपने एक चीज़ नोट करी, वारधा और वैन गंगा ये मिलके एक नदी बना रही है कॉमन, तो ये प्राणहिता है। ठीक है, ये मैं ब्लू कलर में दिखा देता हूँ, प्राणहिता। वारधा नदी ये रही लाल रंग में, वारधा नदी ये रही, ठीक है, ये वारधा है, ये है वैनगंगा। वारधा और वैनगंगा सीधी नहीं मिल रही इसमें, पहले ये दोनों कहीं बीच में खुद मिल रही हैं, तो मिलके ये बना रही हैं प्राणहिता। तो ये नदी बन गई प्राणहिता और फिर ये प्राणहिता भी गोदावरी में मिल गई। और ये एक और नदी है जो वारधा में मिल रही है, ये है पैनगंगा। तो पैनगंगा वारधा में मिलती है, फिर वारधा और वैनगंगा एक साथ मिलकर प्राणहिता बनाती हैं और प्राणहिता यहाँ पे। फिर ऊपर से और कौन सी नदी मिल रही है गोदावरी में, ये देखिए, ये इंद्रावती, इंद्रावती, फिर ये शबरी, यानी ये सारी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। राइट बैंक ट्रिब्यूटरी देखते हैं तो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी सबसे इंपॉर्टेंट है मंजीरा, फिर मनियार, तो ये हो गई राइट बैंक ट्रिब्यूटरी। इजी। अब मैंने यहाँ पे क्या करा है, मैंने यहाँ पे आपके लिए एक फ्लो चार्ट बना दिया जिससे आपको काफ़ी आसान हो जाए। अब ये नदी का सोर्स है यानी त्र्यंबकेश्वर है, और ये समुद्र है यानी बंगाल की खाड़ी है। तो आप नाव लेके यहाँ से नीचे जा रहे हैं, सोर्स से सी तक जा रहे हैं, तो आपके लेफ्ट में क्या पड़ेगा, ये पड़ेगा आपके लेफ्ट में और ये पड़ेगा आपके राइट में। तो सबसे पहले इसमें मिली प्रवारा मूला, प्रवारा और मूला। इस डायग्राम में प्रवारा और मूला नहीं दिख रही, लेकिन आपको बता देता हूं, यहां से ऐसे प्रवारा और यहां से मूला इसमें मिलती हैं, यानी नीचे मतलब राइट बैंक, तो राइट बैंक से मिल रही प्रवारा और मूला। फिर इसमें मिली लेफ्ट बैंक से पूर्णा। तो डायग्राम देखिए यहाँ पे, ये देखिए, ये पूर्णा मिली लेफ्ट बैंक से, ये राइट बैंक के नीचे ऊपर लेफ्ट बैंक है, तो लेफ्ट बैंक से मिली पूर्णा। फिर उसके बाद मंजीरा, मनेर और किन्नर सनी। मंजीरा इसमें है, मनेर भी है इसमें, और एक छोटी सी नदी और है किन्नर सनी, वो भी यहीं नीचे से मिल जाती है इसमें। उसके बाद प्राणहिता, प्राणहिता सबसे इंपॉर्टेंट है। प्राणहिता मिली, कोरिलेट करिए डायग्राम के साथ, ये देखिए ये नदी जो है ये प्राणहिता है, लेकिन प्राणहिता बनी कैसे है, ये वारधा और वैन गंगा से मिलके बनी है। ठीक है, तो प्राणहिता जो है वैन गंगा और वारधा से मिलकर बनी है, और वारधा में एक नदी आके मिलती है पैन गंगा। तो ये जो नदी देख रहे हैं अब, ये पैन गंगा है। पैन गंगा वारधा में मिली, वारधा और वैन गंगा ने मिलकर प्राणहिता बनाई और ये गोदावरी में मिल गई, ठीक है। फिर इंद्रावती और शबरी, डायग्राम में कोरिलेट करिए, ये इंद्रावती और फिर ये शबरी। कितना आसान है, अगर आपने ये फ्लो चार्ट याद कर लिया तो कुछ करना ही नहीं है, आपको पहले ही पता हो जाएगा भाई लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी। देखिए अगर क्वेश्चन डिफिकल्ट आएगा तो कैसे आएगा, अगर क्वेश्चन डिफिकल्ट आएगा तो ऐसे आएगा, इनमें से कौन सी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी नहीं है, तो इधर से तीन नाम दे देंगे, एक इधर का दे देंगे, जो इधर वाला देंगे वो आंसर हो जाएगा। अच्छा, अगर थोड़ा सा मीडियम लेवल का क्वेश्चन आएगा तो कैसे आएगा, इनमें से कौन सी गोदावरी नदी की ट्रिब्यूटरी नहीं है, तो इनमें कोई भी नाम दे देंगे तीन, और चौथा जो देंगे वो आंसर हो जाएगा। और टफ बनाना हो तो उसको भी डिवाइड कर दो ट्रिब्यूटरी को भी लेफ्ट और राइट में, बड़ा आसान है, ठीक है। तो क्वेश्चन तो जैसे मर्जी बना लो। और इजी लेवल या मान लो कोई कांस्टेबल लेवल का exam है तो ये पूछ लेंगे भाई कौन सी नदी को दक्षिण गंगा बोलते हैं, तो आंसर हो जाएगा गोदावरी, तो डायरेक्ट भी आ जाएगा। या गोदावरी नदी इनमें से कौन से राज्य में नहीं बहती, ये भी आ जाएगा, ये भी पूछ सकते हैं। अब अगर पूछ रहे हैं गोदावरी नदी कौन से राज्य में नहीं बहती, तो मतलब वो मुख्य धारा पूछ रहे हैं, तो उसमें तीन ऑप्शन आपके रहेंगे, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्रा, चौथा जो भी होगा वो आंसर हो जाएगा। तो सवाल तो किसी भी तरह से आ सकता है, अगर आपने ढंग से टॉपिक पढ़ा है तो मजाल है क्वेश्चन आप ना कर पाओ, एक एक क्वेश्चन कर सकते हो, इनफैक्ट आप दूसरों को भी पढ़ा सकते हो। कोई डाउट गोदावरी नदी में? यहाँ पे ये फ्लो चार्ट मेरा अपना है, ये मैंने खुद बनाया है, ये आपको इंटरनेट पे नहीं मिलेगा कहीं पे भी। और ये जो डायग्राम है ये वाला, ये सेंट्रल वाटर कमीशन की वेबसाइट से लिया गया है, केंद्रीय जल आयोग बोलते हैं उसे। तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी जो है वो हमने देख ली, उनमें भी जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है हम वो देखेंगे, पूर्णा, प्राणहिता, इंद्रावती और शबरी। और प्राणहिता की पूरी कहानी आपको पता है, वारधा और वैन गंगा मिलती है डब्ल्यू डब्ल्यू, लेकिन वारधा में पेन गंगा भी मिलती है। फिर राइट बैंक ट्रिब्यूटरी जो नीचे से मिलती है, यानी प्रवरा, मूला, मंजीरा, मनेर, किन्नर, सनी इत्यादि। फिर सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी, बड़ी, लंबी नहीं बड़ी, सबसे बड़ी है प्राणहिता, लेकिन सबसे लंबी कौन सी है? मंजीरा, ठीक है, वो हमने देख लिया था, सबसे लंबी मंजीरा है, सबसे बड़ी प्राणहिता है। और प्राणहिता जो है लगभग 34% इस नदी का जो ड्रेनेज बेसिन है वो प्राणहिता कंट्रीब्यूट करती है। फिर इंद्रावती जो है वो दूसरी सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है, सबसे बड़ी, बड़ी अगेन लंबी नहीं बड़ी, ठीक है। तो इंद्रावती, यहां पे मैं आपको डायग्राम दिखाता हूं जो मैंने आपको सबसे पहले दिखाया था। यहां पे देखिए, ये जो प्राणहिता है इकसठ हजार स्क्वायर किलोमीटर, मंजीरा तीस हजार, परंतु इंद्रावती देखिए इकतालीस हजार। तो चाहे मंजीरा सबसे लंबी है, लॉन्गेस्ट है, लेकिन बड़े के मामले में वो तीसरे नंबर पे आती है, उससे ज्यादा तो इंद्रावती है इकतालीस हजार स्क्वायर किलोमीटर। तो इंद्रावती जो है वो दूसरी सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है। और इंद्रावती नदी जो है लाइफलाइन बोलते हैं इसे, कालाहांडी, नबरंगपुर और बस्तर डिस्ट्रिक्ट ऑफ छत्तीसगढ़। कालाहांडी और नबरंगपुर उड़ीसा में है, वेस्टर्न उड़ीसा, और बस्तर जो है वो छत्तीसगढ़ में है।
आपने एक वो सुना है इंद्रावती नेशनल पार्क छत्तीसगढ़ में, तो वो इंद्रावती नदी तो बनाती है। आपने एक वो सुना है चित्रकूट वाटरफॉल, बहुत खूबसूरत वाटरफॉल है चित्रकूट, तो चित्रकूट वाटरफॉल कौन सी नदी बनाती है? इंद्रावती तो बनाती है छत्तीसगढ़ में। कोई डाउट? तो बस्तर को भी ड्रेन करती है इंद्रावती, जो कि दूसरी सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है गोदावरी की। तो गोदावरी कितनी इंपॉर्टेंट है इससे आपको अंदाजा हो जाएगा। फिर मंजीरा सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी है जैसा मैंने बताया, और निजाम सागर डैम जो है मंजीरा पे बना है, निजाम सागर। इनफैक्ट मंजीरा पे सिंगूर डैम भी बना है, सिंगूर डैम प्रोजेक्ट तेलंगाना में जो है वो भी मंजीरा नदी पे बना है, और हैदराबाद को जो पानी मिलता है सिंगूर डैम से मिलता है, सिंगूर डैम प्रोजेक्ट। फिर पूर्णा नदी जो मैंने आपको बताई थी, पूर्णा नदी जो है मराठवाड़ा महाराष्ट्र को ड्रेन करती है। गोदावरी नदी के किनारे कौन कौन से शहर हैं? नासिक हो गया जहां से निकलती है, नांदेड़, राजमुंद्री, राजमुंद्री वहां है जहां पे ये एकदम बंगाल की खाड़ी से मिलती है, बस वहीं पे। फिर गोदावरी नदी दो हिस्सों में बढ़ जाती है, बंगाल की खाड़ी में जाने से पहले दो हिस्सों में बढ़ जाती है, वेस्ट गोदावरी और ईस्ट गोदावरी। तो इसलिए आंध्र प्रदेश में दो डिस्ट्रिक्ट हैं, west Godavari district, east Godavari district. In fact आप हैरान हो जाएंगे जान के कि भारत में कितने सारे डिस्ट्रिक्ट हैं राज्यों के जिनके नाम नदियों के नाम पे हैं, अनइमेजिनेबल। अब वारधा है, जैसे आगे आएगी वारधा, कृष्णा में आएगी वारधा, तो वारधा डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र में, वारधा नदी का नाम है। तो नदियों के नाम पे भारत में बहुत सारे जिलों के नाम है। तो आंध्रा में अब देख सकते हैं आप कि कृष्णा डिस्ट्रिक्ट हो गया, ईस्ट गोदावरी, वेस्ट, ये सब नदियों के नाम पे रखे हुए हैं। तो नासिक, नांदेड़, राजमुंद्री, रामागुंडम और भद्राचलम, ये रामागुंडम और भद्राचलम तेलंगाना में है, ठीक है। गोदावरी नदी पे कौन कौन से प्रोजेक्ट बने हुए हैं? Kaleshwaram lift irrigation project Telangana, ये वहां पे है जहां पे गोदावरी प्राणहिता के साथ मिलती है, तो वहां पे है कालेश्वरम प्रोजेक्ट। फिर पोलावरम प्रोजेक्ट है गोदावरी नदी पे आंध्र प्रदेश में, और जयकवाड़ी बांध बहुत इंपॉर्टेंट है महाराष्ट्र में, जयकवाड़ी बांध। वैसे छोटे छोटे हैं लेकिन मैंने बड़े कवर करे हैं सिर्फ, क्योंकि डैम पे हमने अलग वीडियो बनाया हुआ है। फिर गोदावरी नदी वाइल्ड लाइफ को भी बहुत सपोर्ट करती है। अब मंजीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है? मंजीरा नदी बहती है वहां, Manjira wildlife sanctuary. Pranahita बहती है वहां, Pranahita wildlife sanctuary. Kinnerasani नदी बहती है वहां, किन्नरसनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और ये तीनों की तीनों तेलंगाना में है। Manjira wildlife sanctuary, Pranahita wildlife sanctuary और किन्नरसनी तीनों की तीनों तेलंगाना में है। फिर जो वेनगंगा नदी थी, याद है, जो वारधा से मिलकर बनाती है प्राणहिता, डब्ल्यू प्लस डब्ल्यू, याद आया? तो वेनगंगा नदी जहां बहती है वहां पे तड़ोबा अंधारी टाइगर रिजर्व है, और महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के द्वारा शेयर किया हुआ पेंच टाइगर रिजर्व भी वहां पे है। फिर कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये गोदावरी डेल्टा में आती है। को, कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये आंध्र प्रदेश में है। कोई डाउट? तो यहां पे हम खत्म करते हैं हमारी दूसरी नदी, और जो है गोदावरी नदी। अब कोई भी आपको प्रॉब्लम गोदावरी में नहीं होगी, कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आप नहीं कर पाएंगे। अब हम आते हैं तीसरी नदी पे। तो गोदावरी हमने कर ली, गोदावरी आपको दिखाऊं बना के, ये देखो ये गोदावरी है, ये गोदावरी है, ये गोदावरी है। महानदी कैसे थी? ये छत्तीसगढ़ से निकली, ये घूम घाम के गई ओडिशा में और गिर गई। ये है महानदी, ये है गोदावरी। अब इसके नीचे आ जाओ तो ये है कृष्णा, और ये तो कावेरी है सिंपल, क्योंकि ये सिर्फ दो ही राज्यों में बहती है। ये कर्नाटक से निकली और नीचे तमिलनाडु में आ गई। कावेरी जल विवाद आपको याद होगा, पचास साल से ज्यादा हो गए। चलो कृष्णा नदी पे आते हैं। कृष्णा ध्यान से देखो, पहले मुख्य धारा देखते हैं। महाराष्ट्र से निकली, महाराष्ट्र से निकली, अब कर्नाटक में घुसी। ये कर्नाटक है, ये पूरा, ठीक है, ये पूरा कर्नाटक है। तो दोबारा देखते हैं, महाराष्ट्र से निकली, ये गोवा है छोटा सा, गोवा में नहीं जा रही है, ठीक है, ये महाराष्ट्र है, ये कर्नाटक में आई, कर्नाटक से फिर ये तेलंगाना को छूते हुए बस टच कराए और ये जो है आंध्रा में आई और ये गिर गई, ठीक है। आंध्रा याद रखना, भगवान हनुमान जी की गदा जो होती है ना, उसकी शेप है इसकी, ये गदा भगवान हनुमान जी की गदा की शेप है आंध्र प्रदेश की, और तेलंगाना है ट्रायंगल, ये क्लियर। तो ये क्लियर है अब। तो कृष्णा नदी की मुख्य धारा कहां फ्लो करती है? पहले महाराष्ट्र, फिर कर्नाटका और फिर आंध्रा, ये मुख्य धारा है। बाकी ऑब्वियसली बेसिन की बात करूंगा तो बेसिन फिर तेलंगाना में भी जाएगा, राइट, फिर ये ऊपर थोड़ा बहुत इनको भी टच करेगा, दूसरे राज्यों को भी टच करेगा, वो हम देखेंगे। ये ये थोड़ा सा मैंने वो दिखा दिया, दूसरी नदी भी जो मिल रही है उनको आके दिखा दिया, इसको हम डिटेल में स्टडी करेंगे। तो let's start Krishna river. So Krishna नदी दूसरी सबसे बड़ी ईस्टवर्ड ड्रेनिंग इंटरस्टेट रिवर है। इंटरस्टेट मतलब जो एक राज्य से ज़्यादा में बहती है, तो ऑब्वियसली कई सारे राज्यों में बहती है, तो इंटरस्टेट रिवर हो गई। और ईस्टर्न फ्लोइंग में सबसे बड़ी नदी तो हमने देख लिया था, गोदावरी है, दूसरी सबसे बड़ी है कृष्णा। फिर ये निकलती कहाँ से है? ये महादेव के पहाड़ों से निकलती है, महाबलेश्वर के पास से वेस्टर्न घाट्स में, और महाराष्ट्र से निकलती है महादेव के पहाड़ों से। ये 305 किलोमीटर फ्लो करती है महाराष्ट्र में, चार सौ तिरासी करती है कर्नाटक में, और 612 किलोमीटर करती है आंध्र प्रदेश में। यानी अगर, अगर यहाँ पे देखें, ये कृष्णा नदी अगर हम देखें यहाँ पे, सो ये लगभग 300 किलोमीटर महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में उतना बड़ा फ्लो नहीं है, 400 किलोमीटर कर्नाटक में लगभग, लेकिन 600 से ज़्यादा किलोमीटर आंध्र में। तो ये नदी, इसकी लंबाई सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश में है, महाराष्ट्र के डबल। ये नदी 1400 किलोमीटर है, तो गोदावरी से थोड़ी ही छोटी है, गोदावरी 1465 किलोमीटर थी। कृष्णा नदी का जो ड्रेनेज है वो सबसे ज़्यादा किस राज्य में है? लेकिन क्या ड्रेनेज भी लेंथ के जरूरी होता है? नहीं, ऐसा नहीं है। तो महाराष्ट्र में लगभग सत्तर हजार स्क्वायर किलोमीटर, कर्नाटक में एक लाख तेरह हजार स्क्वायर किलोमीटर और आंध्रा में छिहत्तर हजार स्क्वायर किलोमीटर। यानी अगर मैं बेसिन की बात करूं तो इस नदी का बेसिन सबसे ज्यादा कर्नाटक में है, फिर आंध्रा में है, फिर महाराष्ट्र में। तो लंबाई सबसे ज्यादा आंध्रा में है, लेकिन बेसिन सबसे ज्यादा कर्नाटक में है।
ये है इस नदी की सहायक नदियां। तो एक बार मैं नाम पढ़ देता हूं पहले। ट्रिब्यूटरी हैं कोयना, कोयना, कोयना जिसपे कोयना डैम बना हुआ है महाराष्ट्र में, बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है। पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, माल प्रभा, भीमा, तुंगभद्रा, डिंडल, पेड़ावग्गू, हालिया और मूसी, हालिया और मूसी। तो इनमें जो सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है वो कौन सी है? यहाँ पे देखिए ड्रेनेज एरिया से पता चल जाएगा आपको। तो ये दो स्टैंड आउट करती हैं, बाकी तो छोटी छोटी हैं, इन्हीं दो का खेल है सारा। कौन कौन सी हैं? भीमा और तुंगभद्रा। भीमा और तुंगभद्रा। तो सबसे बड़ी कौन सी है इन दोनों में भी? तुंगभद्रा। तुंगभद्रा इकहत्तर हजार स्क्वायर किलोमीटर और भीमा सत्तर हजार, थोड़ा ही फर्क है, उन्नीस बीस का फर्क है, परंतु सबसे बड़ी है, सबसे बड़ी है तुंगभद्रा। क्लियर? और दो सबसे बड़ी पूछ लें ट्रिब्यूटरी तो भीमा और तुंगभद्रा। क्लियर? अब लंबाई देखते हैं, लंबाई सबसे ज्यादा किसकी है? मैंने आपको बताया सबसे बड़ी लार्जेस्ट कौन सी है? तुंगभद्रा। पर क्या लंबाई भी सबसे ज्यादा तुंगभद्रा की है? जी नहीं, लंबाई भीमा की ज्यादा है और भीमा की बहुत ज्यादा है। तो यहां पे लंबाई की टेबल देखते हैं, यही सारी नदियां हैं, वही ड्रेनेज एरिया है। मैंने आपको बताया था उन्नीस बीस का फर्क है ड्रेनेज में, तो वो तो यहां पे भी सेम है, लेकिन लंबाई में फर्क बहुत है। तो भीमा की लंबाई आठ सौ इकसठ किलोमीटर है और तुंगभद्रा की लंबाई पाँच सौ इकतीस किलोमीटर है। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आ जाएगा भाई, which is the longest tributary of Krishna river? तो आंसर है भीमा। उसमें ऑप्शन देखो तुंगभद्रा, तो कंफ्यूज मत होना, लार्जेस्ट है लॉन्गेस्ट नहीं है। तो कौन कौन से बांध बने हुए हैं कृष्णा नदी पे? बहुत सारे हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो यहाँ लिख दिए हैं। बसावा सागर, बसावा सागर कृष्णा नदी पे है कर्नाटक में, बसावा सागर। श्री सैलाम डैम, श्री सैलाम डैम बहुत बड़ा डैम है ये श्री सैलाम, भारत के जो पांच सबसे बड़े हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हैं उनमें से एक है ये। सो कृष्णा नदी पे है ये, कुरनूल डिस्ट्रिक्ट आंध्रा। फिर नागार्जुन सागर, अगेन बहुत बड़ा है ये नागार्जुन सागर, तो नागार्जुन सागर डैम भी कृष्णा नदी पे है, ये आंध्रा तेलंगाना बॉर्डर पे है। गुंटूर आंध्रा और नालगोंडा तेलंगाना का जो बॉर्डर है वहां पे है। तुंगभद्रा डैम, ये, ये तुंगभद्रा नदी को पहले पंपा नदी बोलते थे एक जमाने में, तो तुंगभद्रा डैम को पंपा सागर भी बोलते हैं। ये भी, ये तुंगभद्रा पे है, तुंगभद्रा कृष्णा की ही ट्रिब्यूटरी है, तो तुंगभद्रा डैम भी इसी के उसमें आता है। ये तुंगभद्रा डैम बल्लारी कर्नाटक में है ये। प्रकाशम बैरेज, ये प्रकाशम विजयवाड़ा डिस्ट्रिक्ट जो है, विजयवाड़ा है जो कृष्णा डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक वहां पे है। और अलमाटी बांध, ये डायरेक्ट कृष्णा नदी पे कर्नाटक में है, अलमाटी बांध। क्लियर? तो ये सारे सबसे इंपॉर्टेंट डैम है कृष्णा पे या कृष्णा की ट्रिब्यूटरीज पे। ये फोटो पहचानी, ये प्रकाशम बैरेज है, ये प्रकाशम बैरेज है। बैरेज क्या होता है? बैरेज जो है नदी का बहाव और दिशा कंट्रोल करने के लिए लगाते हैं। अगर मान लो कोई नदी सीधी आ रही है लेकिन आप चाहते हो वो यहां मुड़ जाए, तो हम यहां पे आर्टिफिशियल बैरेज लगा देंगे, नदी का पानी वहां से फिर मोड़ देंगे।
ठीक है, प्रकाशम बैरेज, तो बैरेज कोई भी अगर होता है तो वो जो है नदी का बहाव और दिशा हम कंट्रोल कर पाते हैं बैरेज बनाकर। तो ये बैरेज है, हम इसमें कितना पानी कब छोड़ना है, एक तरह का टेम्परेरी डैम ही आप इसे बोल सकते हो। और ऊपर ये ट्रांसपोर्ट के लिए भी यूज़ होता है, एक ब्रिज का काम भी करता है। आपने एक फरक्का बैरेज सुना होगा जहां गंगा नदी का पानी मोड़ देते हैं हम हुगली की तरफ। चलिए अब इस डायग्राम को ध्यान से देखिए, ये एक जैसे कहते हैं ना कि मैक्रो डायग्राम है, अभी माइक्रो भी दिखाऊंगा, अभी और ज़्यादा डिटेल में जाएंगे, परंतु सबसे पहले ज़रूरी है कंसेप्ट क्लियर करना। तो ये महाराष्ट्र है, ठीक है, ये अब कृष्णा नदी जो है ये आ रही है, आ रही है, आ रही है, ये कृष्णा नदी आ रही है, आ रही है, आ रही है, आ रही है। अब सबसे बड़ी नदी कौन सी थी? मैंने बताया भीमा और तुंगभद्रा, ठीक है। अब आप अगेन नाव में बैठे हो तो ऊपर लेफ्ट हो गया और नीचे राइट हो गया, तो लेफ्ट बैंक से आ रही है भीमा और राइट बैंक से आ रही है तुंगभद्रा। ये डिफरेंस है एक बहुत बड़ा। भीमा ज्यादा लंबी है कि तुंगभद्रा? भीमा नदी बहुत लंबी है, 831 किलोमीटर, तुंगभद्रा 500 के आसपास। तो फर्क यह है, भीमा नदी लेफ्ट बैंक से आती है और तुंगभद्रा नीचे यानी राइट बैंक से आती है, ठीक है। मूसी नदी के किनारे हैदराबाद शहर है, ये भी लेफ्ट बैंक से आती है। तो ये एक हो गया मैक्रो। अब आते हैं माइक्रो में, और यहां सारा गेम स्टार्ट होता है। तो <laughs> सबसे पहले मैं आपको इसमें आ, कृष्णा नदी बना के दिखाता हूं, वरना आपको कृष्णा नदी नजर ही नहीं आएगी इसमें। तो ये कृष्णा डेल्टा बन रहा है, कृष्णा डेल्टा। अब ये कृष्णा नदी मैं बना रहा हूं, ये कृष्णा नदी है, ये कृष्णा नदी है, ठीक है, लाल रंग में कृष्णा नदी है। अब इसमें अगर मैं ट्रिब्यूटरीज पे नजर डालूं तो ट्रिब्यूटरीज क्या मुझे नजर आ रही हैं? बिल्कुल। तो ये देखिए, ये जो नदी है ये डिंडल है। अच्छा, ऊपर से आ रही है, पहले लेफ्ट बैंक की बात करते हैं। चलो ऊपर से कौन कौन सी मिल रही है आके? ये है डिंडल, ये है मूसी जिसके किनारे आ, वो है हैदराबाद, ये है पलेरू, ये है हल्ला, राइट, हल्ला, और ये इतनी बड़ी नदी ये है भीमा, भीमा, ठीक है। तो लेफ्ट बैंक से कौन कौन सी आ रही हैं? भीमा, मूसी, हल्ला, राइट, और पलेरू। तो ये सारी जो हैं ये लेफ्ट बैंक से आ रही हैं। अब आते हैं राइट बैंक, और राइट बैंक से बहुत सारी हैं इसमें। तो ऊपर से स्टार्ट हो जाओ, देखो ये नीचे से आ रही है क्योंकि मैं अलग रंग दूंगा इसे, तो मेरा रंग है नीला, ठीक है। तो ये सबसे पहले कोयना, ये कोयना मिल गई, ये कोयना, ठीक है, कोयना नदी जो है ये कोयना। फिर ये जो है ये है पंचगंगा, ये है पंचगंगा। फिर ये है दूध गंगा, ये है घाट प्रभा, ये है माल प्रभा, ये है तुंगभद्रा, ठीक है, तो ये सारी की सारी राइट बैंक से मिल रही है। तो यहाँ पे मैंने उसी हिसाब से लिख दिया है, राइट बैंक से घाट प्रभा, माल प्रभा, तुंगा भद्रा, दूध गंगा, पंचगंगा और कोयना, और सारी की सारी मैंने आपको मैप पे दिखा दी है। लेफ्ट बैंक से कौन आ रही है? भीमा, मूसी, डिंडी, पलेरू और मुन्नेरू। इजी। अब कोयना नदी जो है उस पर कोयना डैम है, इसलिए बहुत फेमस है ये। छोटी सी नदी है लेकिन कोयना डैम की वजह से बहुत फेमस है। कोयना डैम महाराष्ट्र में है। भीमा नदी जो निकलती है भीम शंकर की पहाड़ियों से निकलती है, मथेरन। मथेरन याद आया, हिल स्टेशन है महाराष्ट्र में। मैंने एक वीडियो बनाया था हिल स्टेशन ऑफ महाराष्ट्र, उसमें जाके देखो सारे हिल स्टेशन बताए हैं, तो उसमें मथेरन भी एक है। तो महाराष्ट्र में हिल स्टेशन है मथेरन, वहां पे भीमा शंकर की पहाड़ियां हैं। और ये भीमा शंकर भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है। भीमा शंकर महादेव, भीम शंकर महादेव, ये भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है। भीमा शंकर की पहाड़ियों में भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग भी है। तो वहां से भीमा नदी निकली और फिर ये कृष्णा में जाके मिल गई रायचूर में। रायचूर कहाँ है? रायचूर कर्नाटक में। फिर पंधारपुर का जो शहर है वो भीमा नदी के किनारे है और भीमा शंकर बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है। फिर जब ये समुद्र में जाती है उससे पहले इसमें एक मूसी नदी भी मिलती है और मूसी नदी जो है वो उसके किनारे हैदराबाद शहर है। तो कृष्णा नदी के किनारे कौन कौन से शहर हैं? अमरावती, विजयवाड़ा, श्रीशैलम, महाबलेश्वर इत्यादि। महाबलेश्वर से तो निकलती है ही, तो ठीक है, ये सारे शहर हैं। अगर पूछे भाई हैदराबाद कौन सी नदी के किनारे है तो मूसी मार्क करेंगे आप, आप कृष्णा मार्क नहीं करेंगे क्योंकि कृष्णा की ट्रिब्यूटरी है मूसी, मूसी के किनारे है, डायरेक्ट कृष्णा पे नहीं है। और तुंगाभद्रा जो नदी है ये दो नदियों से मिलकर बनती है, एक तुंगा और एक भद्रा, ठीक है। और तुंगा और भद्रा जो निकलती हैं गंगमूल से निकलती हैं, ठीक है। उसके बाद तुंगाभद्रा 531 किलोमीटर है और तुंगाभद्रा शहर के किनारे है हम्पी। तुंगाभद्रा को पहले पंपा बोलते थे, पंपा से शब्द बना हम्पी। तो हम्पी जो विजयनगर एम्पायर की कैपिटल होती थी, विजयनगर एम्पायर था ना कर्नाटक में, हिस्ट्री पढ़ी होगी, तो उसमें उसकी कैपिटल हम्पी होती थी। तो Hampi UNESCO world heritage site भी है और ये तुंगाभद्रा नदी के किनारे है। तो यहां पे हमारी खत्म होती है डिटेल में कृष्णा नदी। कृष्णा नदी यहां पे खत्म हो जाती है और अब हम आते हैं अगली पे, और वो है हमारी कावेरी नदी, ठीक है। कावेरी, कई बार लोग पूछते हैं सर गोदावरी या कावेरी, दक्षिण गंगा किसे बोलते हैं? कई बार बच्चे पूछते हैं। देखो एग्जाम में अगर क्वेश्चन आ जाए तो आप मार्क करोगे भाई गोदावरी, सिंपल, बस खत्म बात यहीं पे। लेकिन बात इतनी सिंपल नहीं है, क्योंकि ये जो चार नदियां मैंने आपको बताई, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, इन चारों में एक ही नदी ऐसी है जो पूरे साल बहती है, यानी जिसमें पानी हमेशा भर के रहता है, और वो है कावेरी। कावेरी नदी इनफैक्ट पूरे दक्षिण भारत की एक ही नदी है जो पेरेनियल है। पेरेनियल का मतलब होता है जो पूरे साल जिसमें आ, पानी फ्लो करता है। इसीलिए इसे हम दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं कावेरी को, क्योंकि गंगा नदी भी पूरे साल बहती है, उसमें पानी कभी कम नहीं होता। वैसे भी हिमालय से निकलने वाली जितनी भी नदियां हैं उनमें पानी कभी कम नहीं होता, वो हमेशा पेरेनियल है, चाहे यमुना हो, चाहे वो गंगा हो, चाहे वो ब्रह्मपुत्रा हो जो ट्रांस हिमालय से निकलती है, उनमें पानी कभी कम नहीं होगा। ठीक है, पानी तो इनमें कम होता है, ये जो दक्षिण भारत की नदियां हैं ये सूख जाती हैं कई बार। ठीक है, गोदावरी चाहे सबसे बड़ी नदी है पर गोदावरी कई बार सूख जाती है, कई बार उसमें पानी स्टैग्नेंट हो जाता है, पानी नहीं होता उतना उसमें। लेकिन कावेरी एकमात्र नदी है पूरे दक्षिण भारत की जिसे, जिसमें पानी पूरे साल रहता है, इसीलिए इसे दक्षिण भारत की गंगा कई बार कह देते हैं। लेकिन दक्षिण गंगा पूछें तो आंसर हो जाएगा गोदावरी। ठीक है, चलो अब ये कावेरी नदी है। अब कावेरी नदी तो बहुत ही आसान है, मैं कहूंगा सबसे आसान है क्योंकि ये तो दो ही राज्यों में है। अब इसकी मुख्य धारा देखिए, ये निकली कर्नाटक से, मैं लाल रंग का इस्तेमाल करूंगा, ये निकली कर्नाटक से, ये कर्नाटक को ट्रेवल करके आई, फिर ये गिर गई यहाँ पे, शिव समुद्र फॉल आता है, चलो, चलो बाद में बताऊंगा। फिर ये यहाँ पे ये, ये, ये देखो, ये बाउंड्री, मैं बाउंड्री नीले रंग में बना रहा हूँ, ये बाउंड्री है, ये तमिलनाडु की बाउंड्री बना देता हूँ, तो आपको समझ में आ जाएगा कर्नाटक खत्म कहाँ पे हो रहा है और तमिलनाडु शुरू कहाँ से हो रहा है। तो ये जो है ये यहाँ पे क्रॉस करी, तमिलनाडु में आ गई, अब ये तमिलनाडु को क्रॉस कर रही है। अब अगर आप ध्यान से देखो तो इसने ये तमिलनाडु को नॉर्थ तमिलनाडु और साउथ तमिलनाडु में बांट दिया, उत्तरी तमिलनाडु और दक्षिण तमिलनाडु। कौन सी नदी ने? कावेरी ने। तो कावेरी नदी जो है कर्नाटक से निकली और तमिलनाडु में आ गई। ये तो मुख्य धारा सिर्फ दो राज्यों में इसकी आती है। अच्छा, कहां से निकली ये जो निकली, कहां से निकली? ये निकली ताल कावेरी, जहां से एग्जैक्ट निकलती है, ताल कावेरी बोलते हैं उसे। काफी ऊंचा, काफी ऊंचाई पे है ये ताल कावेरी। तो ताल कावेरी जो है ब्रह्मगिरी हिल्स, वेस्टर्न घाट्स, कर्नाटक, वहां से निकलती है। फिर ये साउथ और ईस्ट में जाती है, बिल्कुल नीचे की तरफ आ रही है साउथ में और ईस्ट की तरफ आ रही है। ईस्ट फ्लोइंग तो है ही, हम पढ़ी इस वीडियो में ईस्ट फ्लोइंग रिवर रहे हैं। तो ये 765 किलोमीटर जो है फ्लो करती है, कर्नाटक और तमिलनाडु में फ्लो करती है, बंगाल की खाड़ी में चुपचाप गिर जाती है। अब ये तो हो गई मुख्य धारा, लेकिन ये दूसरे राज्यों को भी छूती है। तो तमिलनाडु और कर्नाटक में तो इसका हो गया मैक्सिमम एरिया, लेकिन केरल और पौंडीचेरी में भी टच करती है। जैसे अब ये केरल है एकदम, तो यहाँ पे जो इसकी ट्रिब्यूटरीज वगैरह हैं वो केरल में भी टच करेंगी। और पौंडीचेरी आप जानते हैं जो तमिलनाडु के तट पे है पौंडीचेरी, तो वहां पे बस टच करती है। लेकिन तमिलनाडु और कर्नाटक, अच्छा तमिलनाडु और कर्नाटक में इसका बेसिन जो है वो ज़्यादा कहाँ पे है? तो आंसर है तमिलनाडु। वो तमिलनाडु में एरिया ज़्यादा है। और लेंथ कहाँ पे ज़्यादा है, कर्नाटक में कि तमिलनाडु? तो लेंथ भी तमिलनाडु में ज़्यादा है। ठीक है, 320 किलोमीटर इसकी लेंथ है कर्नाटक में और 416 किलोमीटर है तमिलनाडु में, और 64 किलोमीटर जो है वो कॉमन है तमिलनाडु और उसकी बाउंड्री पे फ्लो करती है। उतना हम डिटेल में नहीं जाएंगे, बस आप याद रख लो तमिलनाडु में ज़्यादा है 416 किलोमीटर। अब देखते हैं कावेरी नदी का मैप। अगेन डरो मत, बहुत ही सिंपल है, सबसे सिंपल है तो इसमें कुछ है ही नहीं। जब आपने गोदावरी का मैप पढ़ लिया तो कावेरी का तो कुछ है ही नहीं। चलो कावेरी नदी पहले बना दूं, ये लो जी, ये कावेरी नदी बना रहा हूं, बना रहा हूं, बना रहा हूं। ये देखिए कावेरी नदी मैंने बना दी। ठीक है, कावेरी नदी मैंने बना दी। कावेरी नदी थोड़ा सा यहां से डायरेक्ट है ये, ये तो ये कावेरी नदी मैंने बना दी। और ये जो ऊपर देख रहे हो येलो वाला एरिया, ये कर्नाटक वाला है और ये ग्रीन वाला जो है ये तमिलनाडु वाला है। तो क्या क्या दिख रहा है आपको? अभी आप भूल जाओ, नदियां भूल जाओ एक बार, पहले क्या क्या दिख रहा है? क्या आपको यहाँ पे कृष्ण राज सागर बांध दिख रहा है? कृष्ण राज सागर जो एम विश्वेश्वरैया ने बनाया था, जिसका बर्थडे आप इंजीनियर डे के रूप में मनाते हो, तो कृष्ण राज सागर ये रहा। फिर आपको क्या यहाँ पे मैतूर डैम, मैतूर डैम दिख रहा है? ये मैतूर डैम, कावेरी नदी पे मैतूर डैम। क्या आपको भारत का सबसे पुराना डैम दिख रहा है यहाँ पे? ग्रैंड एनिकट, जिसे कलानई डैम भी बोलते हैं, भारत का सबसे पुराना डैम है ये ग्रैंड एनिकट। तो तीन तीन कितने इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट तो आपको यहीं दिख रहे हैं डायग्राम में। कृष्ण राज सागर, ये है मैतूर और ये है ग्रैंड एनिकट, ठीक है। अब इसमें कौन कौन सी नदियां हैं, अब नदियों पे आ जाओ। ये देखो ये कितनी लंबी नदी है, ये शिमशा, शिमशा। अच्छा, इसमें ऊपर से जो आ रही है वो लेफ्ट है और नीचे से जो आ रही है वो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। तो ये हो गई शिमशा, शिमशा। ये हो गई अरकवती, अरकवती, अरकवती। ये हो गई हेमवती, हेमवती। तो हेमवती, अरकवती, शिमशा, ये ऊपर से आ रही है। फिर और कोई नदी तो अभी तो यही है यहाँ पे। नीचे से देख लो, ये इतनी लंबी नदी है काबिनी, तो ये काबिनी नदी आ रही है, काबिनी। मैं रिपीट करता हूं, काबिनी। ये नीचे से आ रही है भवानी, काबिनी, भवानी। ये नदी देख रहे हो नोइल, नोइल। ये अमरावती, अमरावती, ठीक है। तो मेन तो यही है, मेन तो यही है। ये यहाँ पे और भी हैं वैसे, ये सुवर्णावती है नीचे से आ रही है, और ये गुंडाल है, ये गुंडजाल, ये भी नीचे से आ रही है। तो लेकिन मेन मेन जो है वो, तो एक बार दोबारा देख लेते हैं। ये जो है दोबारा दिखाता हूँ आपको। मेन नदी आपको दिख ही रही होगी, मेन नदी जो है कावेरी, ये मेन नदी है कावेरी। तो इसमें हेमवती, अरकवती, शिमशा ये ऊपर से आ रही हैं, और काबिनी, भवानी, सुवर्णावती, अमरावती, नोइल ये नीचे से यानी राइट बैंक से आ रही है, ठीक है। तो कावेरी नदी में जो इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी ज्वाइन करती हैं, निकलती कहाँ से है कावेरी नदी? ताल कावेरी, ठीक है, कुर्ग डिस्ट्रिक्ट में आता है ये, कुर्ग डिस्ट्रिक्ट जो है वहां से। तो उसमें कुछ नदियां कुर्ग में निकलते ही मिल जाती हैं, जैसे कक्काबे, कडानूर, कुम्मा, होले, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर ये मैसूर डिस्ट्रिक्ट में भी जाती है। तो इसमें लेफ्ट बैंक से जो है वो है हरांगी, हेमवती, शिमशा और अरकवती। इनमें मैंने आपको हेमवती दिखा दी, ठीक है, शिमशा दिखा दी, अरकवती दिखा दी, एक नहीं दिखाई, कौन सी? हरांगी। हरांगी, हरांगी इस डायग्राम में शायद नहीं है, पर ठीक है, यहीं ऊपर से ही कहीं से हरांगी भी इसमें आके मिल जाएगी, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी। चलो राइट बैंक, राइट बैंक से नीचे से कौन आ रहा है इसमें? लक्ष्मण तीर्थ, काबानी, काबानी और सुवर्णावती, भवानी, नोइल, अमरावती, ये भी राइट बैंक से आती हैं। मैंने अमरावती, नोइल, भवानी पहले ये दिखाता हूं। तो ये अमरावती, ये नोइल और ये भवानी, ये तमिलनाडु में मिल रही हैं इसमें। कर्नाटक में मिल रही हैं लक्ष्मण तीर्थ, कबानी और सुवर्णावती। तो ये सुवर्णावती है, ये काबिनी है, और एक बच गई लक्ष्मण तीर्थ। लक्ष्मण तीर्थ इसमें नहीं है, लेकिन कोई नहीं, वो भी यहीं कहीं कर्नाटक में मिल जाएगा लक्ष्मण तीर्थ। तो बस ये इतना, इतना याद रख लो, ये आपकी हो गई सारी कावेरी की ट्रिब्यूटरी। अब कर्नाटक में कावेरी नदी दो बार बाइफर्केट करती है। बाइफर्केट मतलब ये होता है, ये देखो ये नदी आ रही है, ये दो हिस्सों में बटी और फिर वापस आके मिल गई, फिर सीधा। अब इसमें होगा क्या, ये नदी आई, कोई नदी ऐसे फ्लो कर रही है इस दिशा में, ये दो हिस्सों में बटी, ये और ये, फिर ये वापस मिल गई, तो बीच में क्या हो गया, बीच में बन गया आइलैंड, द्वीप बन गया, रिवर आइलैंड। अब ये दो बार होते हैं ये काम कर्नाटक में, जब ये नदी फ्लो कर रही होती है तो एक बार स्प्लिट होती है, फिर मिल जाती है, फिर आगे, फिर दोबारा स्प्लिट होती है, फिर मिल जाती है, फिर सीधा। तो ये दो आइलैंड बन गए। तो ये दो आइलैंड कौन से हैं? एक का नाम है श्रीरंगपट्टनम। श्रीरंगपट्टनम सुना है कहीं पे? टीपू सुल्तान की राजधानी थी। चीजों को कनेक्ट करना सीखो। टीपू सुल्तान की राजधानी कौन सी थी? श्रीरंगपट्टनम। और दूसरा शिव समुद्रम। तो श्रीरंगपट्टनम और शिव समुद्रम, शिव समुद्रम एकदम कर, जो कर्नाटक और तमिलनाडु का बॉर्डर है वहां पे। तो श्रीरंगपट्टनम और शिव समुद्रम ये 50 मील यानी 80 किलोमीटर दूर हैं एक दूसरे से, और ये दो रिवर आइलैंड बनाती है कावेरी नदी। तो कावेरी नदी पे कौन कौन से डैम है, तीनों दिखा चुका हूं डायग्राम में, कृष्णराज सागर, मैतूर और ग्रैंड अनिकट। ठीक है, एक बार दोबारा दिखा देता हूं, कृष्णराज सागर, मैतूर और ग्रैंड अनिकट। अब ट्रिब्यूटरीज में सबसे लंबी चौड़ी वो देख लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं लंबाई। लंबाई किसकी सबसे ज्यादा है? ये देखो, ये 245 किलोमीटर, 50 किलोमीटर, 161, 230, 131, 221 और 88, यानी कि हेमवती। तो इसकी सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी कौन सी है? लॉन्गेस्ट, आंसर है हेमवती। ठीक है, हेमवती, हेमवती यानी कि ये वाली जो ऊपर से मिल रही है, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। अच्छा, सबसे चौड़ी, तो चौड़ी के लिए यहां देख लो, मतलब लार्जेस्ट के लिए देख लो, चौड़ी मन नहीं, लंबाई इंटू चौड़ाई इज इक्वल टू एरिया। तो एरिया सबसे ज्यादा किसका है? शिमशा। शिमशा भी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, दिखाई थी मैंने आपको डायग्राम में। ये देखो, ये जो आ रही है ये शिमशा है। तो शिमशा लार्जेस्ट है और हेमवती लॉन्गेस्ट है।
तो यहाँ पे हमारी महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी चारों नदियां खत्म। अब कुछ छोटी छोटी नदियां हैं, उनको फटाफट निपटाते हैं, ठीक है। पेन्नार नदी, पेन्नार नदी, पेन्नार नदी कहाँ है? देखो डायग्राम देखो, अब ये डायग्राम देखो, इसमें सारी दिखा देता हूं आपको छोटी छोटी। ये बेसिकली क्या है ना, ये हमारा दक्षिण भारत है और हम इसमें ईस्ट फ्लोइंग पढ़ रहे हैं। ये छोटी नदियां बस यहीं निकली, यहीं गिर गई, यहां निकली, यहां गिर गई, यहां निकली, बस छोटी छोटी, बस इनको पढ़ रहे हैं। अब कौन सी नदी मैं आपको दिखा रहा हूं पहले? पेन्नार। पेन्नार जिसको उत्तर पिनाकिनी बोलते हैं, एक साउथ पेन्नार भी आएगी आगे जिसको पोनैयार बोलते हैं, उसको बाद में देखते हैं। तो ये जो नदी है ये कर्नाटक से निकलती है। ये देखो पेन्नार नदी, देखो यहाँ पे, ये आपका कर्नाटक है, कोई डाउट? तो ये नदी जो है कर्नाटक से निकली, फिर ये कर्नाटक से निकल के कहाँ जाएगी? कर्नाटक से सीधा बंगाल थोड़ी गिर जाएगी बे ऑफ बंगाल में, पहले बीच में क्या आएगा? ये क्या है? हनुमान जी, याद आया? ये हनुमान जी, तो ये है आंध्र प्रदेश। कर्नाटक से निकली, आंध्रा गई और गिर गई बंगाल की खाड़ी में, सुपर सिंपल, ठीक है। और तो ये नदी जो है पेन्नार नदी, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे, इस पे एक डैम है बहुत इंपॉर्टेंट, सोमासिला डैम। सोमासिला डैम, लेकिन सोमासिला डैम कहाँ है? कर्नाटक में है या आंध्रा में है? तो ये आंध्रा में है, ठीक है। और ये बंगाल की खाड़ी में गिर गई। वेरी इजी, पेन्नार नदी। तो पेन्नार नदी निकलती कहाँ से है? कर्नाटक में चन्ना केशवा हिल से निकलती है, नंदी दुर्ग के पहाड़ हैं, चिक्काबल्लापुर डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। फिर ये जाती है ईस्ट की तरफ और आंध्र प्रदेश को क्रॉस करके बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। छोटी नदी है, पांच सौ सत्तानवे किलोमीटर। तो इस नदी, ये तो कर्नाटक, लेकिन अगर आप डायग्राम देखें इसी में आपको पता चल जाएगा। ये देखिए डायग्राम, कर्नाटक से तो बस निकल रही है, मेन तो ये आंध्रा में ही फ्लो कर रही है। तो इसका जो एरिया है आंध्रा में अड़तालीस हजार किलोमीटर स्क्वायर और कर्नाटक में सिर्फ छह हजार। तो आंध्र प्रदेश में ही मेजोरिटी है, बस निकलती कर्नाटक से है पर ड्रेन ये उसको करती है। फिर इसमें कुछ नदियां मिलती हैं जैसे जयामंगली, कुंडेरू, चित्रावती, पपाग्नी, ये सब आपको याद नहीं रखना। अब आते हैं ब्राह्मणी और बैतरणी। पहले डायग्राम में देखो, बहुत इजीली दिखा देता हूं। हम इस पे फोकस करेंगे ओडिशा पे। ये जो आप देख रहे हो राज्य, ये ओडिशा है, ओडिशा पे फोकस करेंगे। तो पहले बात करता हूं ब्राह्मणी नदी की। देखो ब्राह्मणी कैसे है, ये झारखंड है ऊपर, झारखंड से आई, ठीक है, ब्राह्मणी। झारखंड में आपने एक कोयल नदी सुनी होगी, नॉर्थ कोयल, साउथ कोयल, तो बस वही खेल है पूरा। कोयल नदी जो है नीचे आती है और कोयल नदी शंख नदी के साथ मिलके ब्राह्मणी नदी बनाती है, और वो ये यानी झारखंड से निकली ब्राह्मणी नदी, ओडिशा में आई और गिर गई। मैं रिपीट करता हूं, झारखंड से आई, फिर ये ओडिशा में राउरकेला के पास बनती है ब्राह्मणी नदी, क्योंकि ऊपर से झारखंड से सीधी ब्राह्मणी नहीं आती, झारखंड से दो नदियां आती हैं, एक कोयल नदी और एक शंख नदी। तो कोयल नदी और शंख नदी दो झारखंड से आई दोनों, ये उड़ीसा में मिल गई राउरकेला में और इन्होंने बना दी ब्राह्मणी, और उड़ीसा में ट्रैवल करके चुपचाप गिर गई बंगाल की खाड़ी में। ये छोटी सी नदी हो गई ब्राह्मणी। अब आते हैं दूसरी नदी पे जो है बैतारनी। बैतारनी क्या करती है? बैतारनी जो है उड़ीसा से निकली, फिर ये ऊपर की तरफ गई, ऊपर की तरफ यानी झारखंड की तरफ जा रही है, पर झारखंड में घुसेगी नहीं। मैं रिपीट करता हूं, ओडिशा में निकली, ऊपर की तरफ गई, और फिर ये अचानक मुड़ गई और गिर गई बंगाल की खाड़ी में। ये भी बहुत सिंपल है, ईस्ट फ्लोइंग है, लेकिन पहले ये नॉर्थ में जाती है थोड़ा सा और फिर ये चंपुआ के पास, ओडिशा में चंपुआ जगह आती है, वहां से घूम जाती है और फिर ये गिर जाती है। तो ये दो छोटी छोटी नदियां हैं, ब्राह्मणी और बैतारनी। तो आइए इनको पढ़ते हैं। ये तो महानदी है, जो बड़ी नदी है महानदी, इसकी बात नहीं कर रहे। महानदी के ऊपर ये जो नदी देख रहे हो ये है ब्राह्मणी नदी, और इसके ऊपर यहां पे ऐसे देखोगे ये निकली, ये ऊपर गई, फिर ये ऐसे मुड़ गई, ये है बैतारनी। ठीक है, तो ब्राह्मणी और बैतारनी देखते हैं अब। ब्राह्मणी और बैतारनी का कंबाइंड बेसिन है, दोनों मिलके ओवरलैप भी करता है इनका बेसिन। तो ओडिशा, झारखंड और छत्तीसगढ़ को छूता है ये, मेनली तो ओडिशा झारखंड है, लेकिन और ओडिशा झारखंड में भी मेन ओडिशा है। तो पहले ब्राह्मणी देखते हैं। ब्राह्मणी का मैंने एक आपको डायग्राम दिखाता हूं, बड़ा ईजी। देखो, शंख नदी आई और कोयल नदी आई, इन्होंने मिलकर बना दी राउरकेला के पास ब्राह्मणी। फिर ब्राह्मणी में दो नदियां मिलती हैं, लेफ्ट बैंक से मिलती है कारो और राइट बैंक से मिलती है टिकरा, और फिर ये बंगाल की खाड़ी में गिर गई। सुपर ईजी। तो ब्राह्मणी नदी शंख और कोयल नदी ने मिलकर बना दी ब्राह्मणी नदी, और ब्राह्मणी नदी महानदी के बाद ओडिशा की दूसरे सबसे बड़ी नदी है। ओडिशा की सबसे बड़ी नदी तो महानदी है, लेकिन उसके बाद दूसरी सबसे बड़ी है ब्राह्मणी। और ब्राह्मणी नदी जो है ये छोटा नागपुर के पठार से दो नदियां निकली, शंख और कोयल। फिर ये नीचे आई राउरकेला में, राउरकेला में मिलकर ब्राह्मणी बन गई, और फिर ये ओडिशा में फ्लो करके सुंदरगढ़, केओंझार, धनकनाल और ये सब फ्लो करके सीधी फिर ये बंगाल की खाड़ी में चुपचाप गिर गई। तो ब्राह्मणी नदी जो है लगभग 800 किलोमीटर की है, एग्जैक्ट है 799 किलोमीटर। अब आते हैं बैतारनी पे। बैतारनी मैंने क्या बताया था, उड़ीसा से निकली, पहले ऊपर जाएगी फिर मुड़ के गिर जाएगी। तो ये नदी निकलती है गुप्त गंगा के पहाड़ों से, केओंझार डिस्ट्रिक्ट से उड़ीसा, फिर ये 80 किलोमीटर ऊपर जाती है, फिर ये अचानक मुड़ जाती है चंपुआ के पास से, और फिर ये चुपचाप बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। ये 360 किलोमीटर लंबी नदी है, ब्राह्मणी और बैतारनी। इजी। इस डायग्राम में देखिए, ये है महानदी, ठीक है, ये है ब्राह्मणी और ये ऐसे आएगी बैतारनी। फिर ऋषिकुल्या नदी, ये देखो ये ऋषिकुल्या नदी है महानदी के नीचे, महानदी के नीचे मतलब महानदी के साउथ में। अच्छा, महानदी के नीचे दूसरी बड़ी नदी कौन सी आती है? महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। तो महानदी और गोदावरी के बीच में है ऋषिकुल्या नदी, मैं बोल सकता हूं यस। तो महानदी और गोदावरी के बीच में आती है ऋषिकुल्या नदी। ऋषिकुल्या नदी जो है ये दरिंगाबाड़ी की पहाड़ियों से निकलती है, और फिर ये दरिंगाबाड़ी जो है इसको ओडिशा का कश्मीर बोलते हैं, दरिंगाबाड़ी को, दरिंगाबाड़ी को ओडिशा का कश्मीर बोलते हैं। ऋषिकुल्या नदी जो है, अच्छा ऋषिकुल्या नदी जो है वहां पे ओलिव रिडली टर्टल होते हैं। ओलिव रिडली टर्टल ऋषिकुल्या नदी जहां पे मिलती है समुद्र में, उसके मुंह जहां पे है बंगाल की खाड़ी में मिलती है, वहां पे ओलिव रिडली कछुए अंडे देते हैं, इसलिए ऋषिकुल्या बीच बहुत फेमस है। और एक गहिरमठ बीच है वो भी बहुत फेमस है, वहां पे भी ओलिव रिडली कछुए जो होते हैं वो अंडे देते हैं। क्या ओलिव रिडली टर्टल जो होते हैं, ओलिव रिडली कछुए, क्या वो ओडिशा का स्टेट एनिमल है? जी नहीं, ओडिशा का स्टेट एनिमल है सांबार।
तो ऋषिकुल्या नदी भी क्लियर है, ये बस ये भी एक नदी है, ईस्ट में फ्लो कर रही है। अब बात करते हैं सुवर्ण रेखा, सुपर सिंपल। देखो ये कैसे है, इंडिया के मैप देखो, इंडिया के मैप में हम फोकस करेंगे ईस्ट इंडिया, ठीक है। ईस्ट इंडिया पे आ जाओ तो ये झारखंड है, ये जो है ये झारखंड है, और ये नीचे उड़ीसा है, और इनका जो ये नेबर है ये बंगाल है। अब देखो स्वर्ण रेखा नदी कैसे है, झारखंड से निकली, झारखंड से निकली, नीचे गई बंगाल और बंगाल की खाड़ी में गिर गई, इतनी आसान है। झारखंड से निकली, नीचे गई बंगाल और बंगाल से निकल के सीधी ये जो है बंगाल की खाड़ी में गिर गई। ये है स्वर्ण रेखा। तो स्वर्ण रेखा नदी जो है ये झारखंड और वेस्ट बंगाल और थोड़ा उड़ीसा को भी टच करेगी। देखो ये नीचे उड़ीसा है, इसको भी टच करती है। और स्वर्ण रेखा नदी निकलती कहाँ से है? नगरी गांव से निकलती है, रांची डिस्ट्रिक्ट से, तीन सौ पचानवे किलोमीटर फ्लो करती है, हुंड्रू फॉल्स बनाती है सुवर्ण रेखा नदी, हुंड्रू फॉल्स। अब बात करते हैं वंशधारा, जिसे बनसधारा भी बोलते हैं, वंशधारा या बनसधारा, और नागावल्ली और शारदा। सुपर सिंपल, देखो तीनों दिखा देता हूं कहां पे है। ईस्ट इंडिया पे आ जाऊं, ये देखो यहां पे ये जो नदी है छोटी सी, ये है वंशधारा। तो वंशधारा उड़ीसा से निकली, नीचे आंध्र प्रदेश में आई, फिर गिर गई बंगाल की खाड़ी में। अब इसके नीचे एक और नदी है बिल्कुल ऐसी सेम, वो है नागवल्ली, और उसके नीचे है शारदा, उसके नीचे है शारदा। ये भी सारी ईस्ट फ्लोइंग है, तो इनमें कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं। आ, तो ऋषिकुल्या और गोदावरी के बीच में फ्लो करती है वामसधारा, ऋषिकुल्या और गोदावरी के बीच में। ये महानदी है, मैंने आपको बताया था महानदी और गोदावरी के बीच में ऋषिकुल्या है, और ऋषिकुल्या और गोदावरी के बीच में एक और आ गई वामसधारा, और वामसधारा के नीचे आ गई नागवल्ली, ठीक है, और नागवल्ली के नीचे एक और आ गई, वो है शारदा। शारदा नदी पूरी तरह से विशाखापट्टनम में फ्लो करती है, तो ये बस आपको नाम याद रखने हैं। फिर अब और नीचे आ जाओ, अब तो मैंने आपको पेन्नार नदी बताई थी, पेन्नार नदी बताई थी कर्नाटक में निकली और फिर आंध्रा को वो करके ट्रैवल करके बंगाल की खाड़ी में गिर गई। तो अब मैंने आप बताया था उसको बोलते हैं उत्तर पिनाकिनी, तो ये दक्षिण पिनाकिनी हो गई पोन्नैयार। तो ये जो नदी देख रहे हो, अब देखो पोन्नैयार नदी ये है, पोन्नैयार भी कर्नाटक से निकली, लेकिन फिर ये नीचे तमिलनाडु में फ्लो करके बंगाल की खाड़ी में गिर गई। तो ये जो नदी है पोन्नैयार, इसको दक्षिण पिनाकिनी बोलते हैं या साउथ पेनार बोलते हैं। ये नंदी की पहाड़ियों से निकली, again Chikkaballapura district of Karnataka, और फिर ये तमिलनाडु में गिर, फ्लो करके सीधी इसमें गिर गई। तो ये कौन सी नदी है? पोन्नैयार। पोन्नैयार कर्नाटक से निकली, तमिलनाडु को क्रॉस करी और इसमें गिर गई। और पेन्नार तमिल कर्नाटक से निकली लेकिन आंध्रा में फ्लो करी और इसमें गिर गई। फर्क कितना है, क्योंकि वो नीचे जा रही है तो नीचे तमिलनाडु है, वो ऊपर जा रही है तो ऊपर आंध्रा है, गिरना दोनों को यहीं है बंगाल की खाड़ी में। अब वैगई नदी, वैगई नदी यहाँ पे देखो, वैगई नदी कुछ नहीं है, ये थेनी डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। थेनी डिस्ट्रिक्ट जो यहाँ पे है, केरला तमिलनाडु बॉर्डर पे थेनी डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, वहां पे वरुसुनाडु की पहाड़ियों से निकलती है थेनी डिस्ट्रिक्ट से। ये वैगई नदी निकली तमिलनाडु में, तमिलनाडु को ही क्रॉस करके गिर गई बंगाल की खाड़ी में। तो ये थेनी, डिंडीगुल और मदुरई को क्रॉस करती है और फिर ये पाल्क स्ट्रेट में गिर जाती है, पाल्क स्ट्रेट।
क्लियर। फिर एक नदी बच गई यहाँ पे छोटी सी, पलार, ये देखो, यानी मैंने पेन्नार पढ़ा दी, मैंने पोनैयार पढ़ा दी, मैंने वैगई पढ़ा दी, ठीक है, ऊपर वाली तो खैर पढ़ाई दी मैंने सारी, नागवल्ली और वो ऋषिकुल्या और स-, सबरी और वो सब पढ़ाई दी। ये बीच में एक छोटी सी बच गई पलार, पलार भी देख लो, ये पलार अगेन कर्नाटक से निकली, ये देखो वही नंदी हिल्स, वही चिक्काबल्लापुर डिस्ट्रिक्ट सेम, तो ये नंद ये निकली, फिर ये तमिलनाडु को क्रॉस करके गिर गई, तो ये भी वही है, और तमिलनाडु में जाके फिर ये फाइनली बंगाल की खाड़ी में गिर गई।
सो ये था हमारा लेक्चर rivers of india का। मैं उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर आपको काफ़ी पसंद आया होगा। जब साढ़े तीन घंटे पहले आपने ये लेक्चर देखना शुरू किया था और अब उसमें बहुत परिवर्तन होगा, अब आपको बहुत क्लियर अंडरस्टैंडिंग होगी, काफ़ी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग होगी कि भारत में नदियाँ जो हैं वो कौन-कौन सी हैं, कहाँ फ्लो करती हैं, कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं उनके, क्या-क्या चीज़ें हमें याद रखनी है, क्या-क्या स्किप करनी है। तो वो अब आप काफ़ी एम्पावर्ड फील कर रहे होंगे। ये वीडियो इस तरह से डिज़ाइन किया गया था कि एक बार देखने के बाद ही आप 60% डेटा याद कर पाएंगे, रिटेन कर पाएंगे। रिटेनमेंट तभी पॉसिबल है जब कंसेप्चुअल लर्निंग होती है, और यही कंसेप्चुअल लर्निंग हम फोकस करते हैं हमारे StudyIQ के UPSC LIVE course में। इसमें हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो आपको लाइव पढ़ाते हैं, पूरा जीएस Prelims और मेंस का इसमें फिनिश किया जाता है, साथ ही साथ answer writing, one to one mentorship, current affairs programme और भी बहुत सारे मॉड्यूल्स आपको मिलते हैं। अगर आप इस कोर्स में Enrol करना चाहते हैं तो मैंने नीचे लिंक डाल दिया है। हमारे हर महीने 2 से 3 बैच नए स्टार्ट होते हैं, किसी भी बैच में आप Enrol कर सकते हैं। इनफैक्ट एक बार जब बैच स्टार्ट हो जाता है उसके बाद भी आप Enrol कर सकते हैं, और Live Classes आप कितनी भी बार देख सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है। आप बाद में उसको प्री रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी देख सकते हैं। सो, आपको ये कोड यूज़ करना है जी जी लाइव। अगर आप इस कोड को यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिलेगा। वैसे ही हमारा कोर्स काफ़ी रीजनेबली प्राइस्ड है। अगर आप कहीं पर दिल्ली या किसी भी शहर में कोचिंग लेते हैं तो लाखों रुपए खर्चा होता है वहाँ पर रहने में भी, और कोर्स की जो फीस होती है वो भी 1 लाख 2 लाख रुपए होती है। हमारा कोर्स बहुत ही रीजनेबली प्राइस्ड है, सिर्फ 20,000 से कम में। और आप अगर ये कोड यूज़ करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा और बहुत सारे दूसरे बेनिफिट्स भी साथ में अपेंड कर दिए गए हैं। सो कोड आपको ध्यान रखना है जी जी लाइव, पूरा कैपिटल में है, इसमें कोई स्पेस नहीं है बीच में। जब आप चेकआउट करेंगे हमारे ऐप के ऊपर तब आप इस कोड को यूज़ कर सकते हैं। आप क्लासेस मोबाइल फ़ोन पर भी देख सकते हैं और बड़ी स्क्रीन पर यानी अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पर भी देख सकते हैं। सो StudyIQ में हम UPSC और स्टेट PCS की कवरेज जारी रखेंगे। Thank you for watching rivers of india.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।